Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, हम लोग वापस आ चुके हैं आप सभी लोगों की सबसे ज्यादा डिमांड करने वाली सीरीज की, जो कि हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई है और ये उन लवर्स के लिए है जो कि ज़ॉम्बी को अपना लव मानते हैं। यानी कि गाइस, ये एक साउथ कोरियन सीरीज है जो कि zombie apocalypse horror streaming television series है। इस सीरीज के अंदर ज़ॉम्बी लवर्स की जितनी भी क्रेविंग है वो सब कुछ आपकी फुलफिल हो जाएगी। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं आप सभी को ले चलती हूँ all of us are dead में। गाइस, ये एक साउथ कोरियन सीरीज है जिस सीरीज के स्टार्ट होने से पहले मैं आपको थोड़ा बहुत ब्रीफ दे देती हूँ। एक ऐसा वायरस बनाया जाने वाला था जो कि लोगों को नुकसान के लिए नहीं था, लेकिन एक गलती के कारण वो वायरस इतना ज्यादा भयानक बनता गया कि इंसान ज़ॉम्बी में बदल गए। देखते ही देखते हर जगह ज़ॉम्बी बढ़ते ही गए। हाई स्कूल के ये बच्चे अपने आप को कैसे सर्वाइव करते हैं इस एनवायरनमेंट में, ये सब कुछ आपको इसी सीरीज में देखने के लिए मिलेगा। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग एक ग्रुप देखते हैं जहाँ पे जिंजू नाम का स्टूडेंट जो कि कुछ और स्टूडेंट के सामने विक्टिम बना हुआ था, उसे मारा जा रहा था, बुली किया जा रहा था और उसे कहा जा रहा था कि तू हमारी कंप्लेन करता है। जिंजू बुरी तरीके से पिट चुका था, लेकिन नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जिंजू के जेस्चर कुछ बदलने लगते हैं, आईज रेड होने लगती है और हरकतें ऐसी होने लगती है कि मानो जिंजू अब एक ज़ॉम्बी में बदल चुका है जो कि बाकी दूसरे स्टूडेंट से लड़ने लगता है और उसे आसपास कुछ नहीं दिखता, इसी कारण वो सीधा बिल्डिंग से जा गिरता है। सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि शायद वो मर चुका है, लेकिन उन्हीं में से एक स्टूडेंट को लगता है कि शायद उसे हॉस्पिटल पहुंचा देना चाहिए, नहीं तो सारा इल्जाम इन्हीं लोगों पे आ जाएगा। सीन शिफ्ट होता है हॉस्पिटल में, जहां हम जिंसू की बहुत बुरी हालत देखते हैं। जिंसू से उसके फादर मिलने के लिए आते हैं जिनका नाम मिस्टर ली था। ये दोनों आपस में बात करते हैं कि जिंसू को इसलिए गुस्सा आया था क्योंकि ये लड़के उसे बहुत परेशान कर रहे थे। मिस्टर ली कहते हैं कि तुमने जो भी किया बहुत सही काम किया। देखते ही देखते जिंसू को इतना ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि वो फिर से ज़ॉम्बी में बदलने लगता है। मिस्टर ली अपने पॉकेट से एक इंजेक्शन निकालने लगते हैं, लेकिन उनके पॉकेट में कुछ भी नहीं था। मिस्टर ली को ना चाहते हुए भी अपने हाथ में एक बुक उठानी पड़ती है, जिसके बाद मिस्टर ली अपने ही बेटे जिंजू को उसी बुक से बहुत बुरी तरीके से मारते हैं जब तक कि वो मर ना जाए। मिस्टर ली अपने ही बेटे को एक सूटकेस में पैक करते हैं और उसके बाद अपने साथ ले जाने लगते हैं, लेकिन बीच रास्ते में ही जिंजू का हाथ बाहर निकल आता है और वो मिस्टर ली यानी अपने फादर का हाथ पकड़ लेता है। हम देखते हैं कि जिंजू के हाथ पे खूब सारे इंजेक्शन लगे हुए थे, मानो कि मिस्टर ली अपने ही बेटे के ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हों। इतने ज्यादा मार खाने के बाद में भी जिंजू अभी तक मरा नहीं था, यानी कि ज़ॉम्बी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। सीरीज आगे बढ़ती है जहां हमें हाई स्कूल दिखाया जाता है। साउथ कोरिया में स्कूल के बच्चों को यही सिखाया जाता है कि उन्हें अपने स्कूल को खुद ही साफ करना होता है, हर चीज के जिम्मेदार वो बच्चे खुद ही हैं। हाई स्कूल के अंदर सारे बच्चे वापस से कलेक्ट हो चुके थे, एक्टिविटीज करते जा रहे थे, स्कूल को साफ कर रहे थे और अपने हंसी मजाक में लगे हुए थे। यहाँ हम एक लड़की को देखते हैं जो कि साइंस लैब में सो के उठी थी।
उसे साइंस लैब से कुछ आवाजें आ रही थी, इसी कारण आगे बढ़ने पे वो एक डब्बे को देखती है जिसके अंदर से जोर जोर से आवाज आ रही थी। डब्बा उठाने पे उसे पता चलता है कि इसके अंदर तो एक व्हाइट कलर का बहुत ही प्यारा सा माउस है, लेकिन ये प्यारा सा माउस कौन सा मॉन्स्टर हो सकता था ये इस लड़की को नहीं पता था। यही व्हाइट माउस इस लड़की को बाइट कर देता है, जिस कारण इस लड़की के फिंगर से ब्लड निकलने लगता है। लड़की वहाँ से खड़ी होती है जाने के लिए, तभी उसके सामने आ जाते हैं मिस्टर ली। अब हमें यहाँ पता चलता है कि इस स्कूल के अंदर मिस्टर ली एक साइंस टीचर है, जहाँ पे जिंजू भी पढ़ा करता था। मिस्टर ली जब ब्लड की ड्रॉप्स नीचे देखते हैं तो उस लड़की को आगे बाहर नहीं जाने देते और उसी कमरे के अंदर वापस ले आते हैं। अब इंट्रोड्यूस होते हैं इस सीरीज के मेन लीड कैरेक्टर, जहाँ लड़की का नाम सान था और उसी के सामने वाली लड़की का नाम ओंजो था। ओंजो और सान बचपन के दोस्त थे, इसी कारण ओंजो यहाँ सान को उसकी मॉम के रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए बोलती है। यहाँ सान के साथ ओंजो और बाकी दो दोस्त भी इसी की मॉम के रेस्टोरेंट में पहुंच जाते हैं, जहाँ सभी अच्छी तरीके से खाना खाने लगते हैं, लेकिन साथ ही साथ में मिस्टर ली की भी बात करते हैं। कहते हैं कि आजकल साइंस टीचर को न जाने क्या हो गया है, जब से उनका बेटा गायब हुआ है तब से वो अलग अलग सी हरकतें करने लगे हैं। एक दिन तो वो क्लासरूम को छोड़ के चले गए थे और उनमें से बहुत ही गंदी स्मेल भी आती है। सभी ये बात यहीं पे खत्म कर देते हैं। उनका कहना था कि हमें इस बात से क्या लेना देना। ओंजो यहाँ सान से पूछती है कि मैं कैसे अच्छी लगती हूँ, बालों को एक तरफ रख के या दूसरी तरफ रख के। हमें पता चलता है कि सान ओंजो को बहुत पसंद करता है। यहाँ हमें एक सीन दिखाया जाता है जहाँ रात होने पे स्कूल को चेक किया जा रहा था, तभी उसी लड़की के हाथ बंधे हुए थे, लेकिन आखिर इस लड़की को क्यों बांध के रखा है ये हमें आगे पता चलेगा। यहाँ हम ओंजो और उसके फादर को देखते हैं। यहाँ ओंजो के फादर ओंजो को कहते हैं कि तुम अच्छे मार्क्स नहीं लेके आती हो तो तुम्हें शायद स्टडी और ज्यादा करनी चाहिए। हम देखते हैं कि सान और ओंजो दोनों एक ही बिल्डिंग में रहते हैं, जो कि स्कूल के टाइम होने पे साथ साथ निकलते हैं और एक गेम प्ले करते हैं। जो भी गेम जीतता है इसका मतलब था कि आज पूरे दिन के लिए वही बैग उठाएगा। सारे बच्चे एक जगह इकट्ठा हो चुके थे जो कि स्कूल के बाहर थे। इनकी स्कूल का एक ही रूल था कि सभी को टाइम से एंटर करना है, थोड़ा से भी टाइम से अगर ये लोग लेट हुए तो इन्हें बाहर ही रोक दिया जाएगा। इसी के साथ हम एक बिल्डिंग को देखते हैं जहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम अभी भी चल ही रहा था। ये वही गैंग था जो कि सीरीज के स्टार्टिंग में दिखाया गया था। इन सभी ने मिलकर जिंसो को भी बहुत परेशान किया था और अब इनके सामने दो और स्टूडेंट थे, एक लड़की और एक लड़का। लड़की के कपड़े फाड़ दिए गए थे और उसे न्यूड सामने बिठा दिया गया था। इसी के साथ एक लड़के को भी खड़ा किया गया था और कहा जा रहा था कि तू ही वो लड़का है जिसने टीचर से हमारी शिकायत की है, तो तू ही अब इस लड़की की वीडियो बनाएगा। हमें यहाँ पे एक स्टूडेंट और दिखाया जाता है जिसका नाम सुयोग था। वो इसी गैंग के पास आता है और मना करता है कि इस लड़की के साथ कुछ मत करो। सुयोग अपने साथ इस लड़की और लड़के को साथ ले जाता है, लेकिन लड़की कहती है कि मैं अगर आज यहाँ से चली गई तो ये लोग हमेशा मुझे परेशान करेंगे। सुयोग के बात करने से पता चलता है कि सुयोग भी इसी गैंग का मेंबर था, लेकिन अब वो काफी ज्यादा सुधर चुका है। इधर ओंजो जब सुयोग को अपने सामने देखती है तो हमें पता चलता है कि ओंजो सान को नहीं बल्कि सुयोग को पसंद करती है। अब यहाँ क्लासरूम स्टार्ट हो चुकी थी, जहाँ पे पिंक स्वेटर वाली लड़की काफी गुस्से में आती है क्योंकि सान के फ्रेंड ने स्कूल के स्टार्टिंग में उसे धक्का दे दिया था। टीचर आके सभी बच्चों की फोन कलेक्ट करती है और उसके बाद में क्लास स्टार्ट होती है, जहाँ पे क्लास टीचर उसी लड़की के बारे में पूछती है जिसे मिस्टर ली ने पकड़ के रखा था, लेकिन सारे बच्चे यही बोलते हैं कि हमने उसे साइंस लैब में देखा था।
उसके बाद किसी ने नहीं देखा। इसी कारण क्लास टीचर मिस्टर ली से मिलने के लिए जाती है और उस लड़की के बारे में पूछती है। तो मिस्टर ली बोलते हैं कि मैं तो कल स्कूल ही नहीं आया था, तो इस बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता। लेकिन कमरे से आवाज आने पे मिस्टर ली बोलते हैं कि मैंने एक चूहे को रख रखा है एक्सपेरिमेंट करने के लिए। यहाँ क्लास टीचर के जाते ही मिस्टर ली अपने लैब में आते हैं, जहाँ पे वो एक वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं और इसी के साथ में खूब सारी चीजें भी लिखते जाते हैं। मिस्टर ली कहते हैं कि मैंने एक लड़की को पकड़ा है क्योंकि इसे चूहे ने काट लिया है, धीरे धीरे इसकी हालत खराब होती जा रही है और आगे क्या होगा ये मुझे कुछ भी नहीं पता। ऐसा लग रहा है मानो कि मिस्टर ली कोई डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं और मिस्टर ली का एक्सपेरिमेंट अब इंसानों पे भी होने लगा है। इस लड़की की हालत खराब होती जा रही थी, इसे कंट्रोल में लाने के लिए मिस्टर ली एक इंजेक्शन लगाते हैं, जिसके कारण ये लड़की वापस ठीक तो होती है, लेकिन वो मिस्टर ली से रिक्वेस्ट करती है कि मुझे मत मारो। मिस्टर ली कहते हैं कि मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है तुम्हें बचाने का। यहाँ वही क्लासरूम हम वापस देखते हैं जहाँ पे अब साइंस टीचर स्टडी कराने के लिए आए थे। हम वही गैंग को देखते हैं जिसमें से एक लड़का उस लड़की को तंग कर रहा था। लड़की अभी भी रोए जा रही थी और मिस्टर ली अभी भी पढ़ाए जा रहे थे, जो कि पूरी स्टडी वायरस पे थी। मिस्टर ली ने अपने ही एक्सपेरिमेंट किए थे, इसी कारण मिस्टर ली को वायरस से रिलेटेड अच्छी खासी नॉलेज थी। यहाँ जिस लड़की को मिस्टर ली ने बांध के रखा था वो लड़की अब पूरी तरीके से ज़ॉम्बी में बदल चुकी थी। इसी कारण पावरफुल होने से उस लड़की ने अपने हाथ खोल लिए थे। यहाँ हम एक कैरेक्टर को और देखते हैं जिसकी क्लासरूम में तबीयत खराब होने से वो क्लास टीचर से पूछ के बाहर चली जाती है। यहाँ क्लास टीचर अभी बच्चों को पढ़ा ही रही थी कि तभी वही लड़की क्लास में आ जाती है जिसकी बहुत ज्यादा बुरी हालत हो रखी थी। क्लास टीचर सारे बच्चों को शांत करती है और कहती है कि कोई भी इस बारे में बाहर बात नहीं करेगा। यहाँ ये लड़की सब कुछ बता देती है कि मिस्टर ली ने मुझे पकड़ के रखा था, मुझे उन्होंने इंजेक्शन भी दिए थे, वो मेरे ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे और मुझे मारने की भी कोशिश कर रहे थे। क्लास टीचर कहती है कि पहले अभी हमें इसे हॉस्पिटल लेके जाना चाहिए, बाकी सारी बातें हम कंफर्म होने के बाद ही किसी को बोलेंगे। यहाँ सुयो क्लास टीचर की मदद करता है, इसी कारण पीछे पीछे ऑन्सो भी चली जाती है। यहाँ क्लास टीचर और स्कूल की डॉक्टर बोलती है कि ये लड़की हालत से बाहर है, हमें शायद हॉस्पिटल फोन करके इसे इमरजेंसी में ले जाना पड़ेगा। लेकिन अब तक ये लड़की धीरे धीरे ज़ॉम्बी बनती जा रही थी, जो कि किसी के कंट्रोल में भी नहीं आ रही थी। यहाँ क्लास के अंदर सभी बात कर रहे थे कि उस लड़की ने मिस्टर ली का नाम आखिर क्यों लिया। जब से उनका बेटा जिंसू गायब हुआ है तब से मिस्टर ली की हरकतें कुछ अजीब ही तरीके की है और वो लड़की उसी गैंग के अंदर थी जिस गैंग ने जिंसू को परेशान किया था। तो हो सकता है कि मिस्टर ली अपना बदला ले रहे हैं। यहाँ पे हमें क्लास की प्रेसिडेंट भी दिखाई जाती है, जो कि खुद की स्टडी के अंदर इतनी ज्यादा मशगूल थी कि उसे किसी से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। इधर अब एम्बुलेंस आ चुकी थी और उस लड़की को अब एम्बुलेंस में बिठा दिया गया था। वही हम ऑन्जो और उसके फादर को देखते हैं, यानी कि ऑन्जो के फादर हॉस्पिटल में ही काम किया करते थे। यहाँ क्लास टीचर अपनी स्कूल के डॉक्टर से पूछती है कि क्या आप बिल्कुल ठीक तो है ना। दूसरी तरफ अब ऑन्जो और सुयोग क्लासरूम में जाने वाले थे, लेकिन तभी ऑन्जो अपनी सारी फीलिंग सुयोग के सामने एक्सप्रेस कर देती है, यानी कि वो अपना बैच देती है जिसके ऊपर उसका नाम लिखा था। इसका मतलब था कि वो सुयोग के साथ डेटिंग करना चाहती है। सुयोग कहता है कि तुम तो सान के साथ रहती हो, तो ऑन्जो कहती है कि सान मेरा अच्छा दोस्त है, लेकिन मैं उसे पसंद नहीं करती हूँ। इतनी ही देर में यहाँ सान आ जाता है, जिसके कारण ऑन्जो को गुस्सा आता है और वो वहाँ से चली जाती है। सुयोग यहाँ सान से पूछता है कि क्या तुम्हारे और ऑन्जो के बीच में कुछ चल रहा है। दूसरी तरफ मिस्टर ली जब अपने लैब में जाते हैं तो वो देखते हैं कि लड़की भाग चुकी है, लेकिन कुछ बुरा ना हो जाए इसी कारण वो भागने लगते हैं उसे बचाने के लिए। तभी पीछे से क्लास टीचर और बाकी दूसरे टीचर्स आ जाते हैं, जो कि मिस्टर ली को पकड़ के सीधा प्रिंसिपल के पास लाते हैं। यहाँ मिस्टर ली समझाने की कोशिश करते हैं कि उस लड़की को हॉस्पिटल ले जाना खतरे से खाली नहीं है, उसे वापस यहाँ बुलाइए जितना जल्दी हो सके। लेकिन प्रिंसिपल कोई बात नहीं सुनता और वो कहता है कि तुम्हें पहले स्कूल में बात करनी चाहिए थी, पुलिस तक बात पहुंचनी ही नहीं चाहिए थी। मिस्टर ली कहते हैं कि आपने देर की थी, मेरे बेटे के ऊपर कितना टॉर्चर हो रहा था, इस बात को आपने कितना नजरअंदाज किया था, जिंसू के टाइम आपने कुछ नहीं बोला। लेकिन तब तक प्रिंसिपल ने यहाँ पुलिस वालों को बुला लिया था। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि स्कूल की जो डॉक्टर थी उनके हाथ पे बाइट किया गया था। वो खुद को स्टेबल करने की कोशिश करती है, लेकिन देखते ही देखते अब वो भी ज़ॉम्बी में बदल चुकी थी। यहाँ हाई स्कूल के लंच का टाइम था, सारे बच्चे कैंटीन की तरफ आने लगते हैं। यहाँ ओंजो अपनी फ्रेंड से बात करती है कि क्या मैं तुम्हें सब कुछ बता दूं, तो इसकी फ्रेंड कहती है कि बताओ आखिर तुम क्या कहना चाहती हो। तो यहाँ ओंजो अपनी फ्रेंड को कहती है कि मैंने सुयो को बता दिया है कि मैं उसे पसंद करती हूँ। यहाँ इन दोनों की गॉसिप चल ही रही थी कि तभी हम देखते हैं कि सुयोग यहाँ पे क्लास की प्रेसिडेंट को पसंद करता है और वो क्लास की प्रेसिडेंट से जाके बात करता है कि क्या तुम मेरे साथ चलना पसंद करोगी। तो यहाँ क्लास प्रेसिडेंट कहती है कि तुम्हें पता है कि मैं क्लास प्रेसिडेंट आखिर क्यों बनी हूँ, क्योंकि मेरी मॉम ने डोनेशन दिया था, इसी कारण कोई भी स्टूडेंट मेरी रेस्पेक्ट नहीं करता है। अच्छा यही होगा कि मैं खुद की स्टडीज में ध्यान दूं। जिसके बाद में स्टोरी शुरू होती है। वही गैंग जो कि हमें स्टार्टिंग से दिखाई जा रही थी, जो कि स्टूडेंट्स को परेशान कर रही है, वो आगे जाते हुए डॉक्टर को देखते हैं, लेकिन डॉक्टर यहाँ कुछ अलग ही तरीके की हरकतें कर रही थी, जो कि सीधा भागते हुए आती है और एक स्टूडेंट को सीधा फेस से नोच लेती है। सभी को लगता है कि ये मजाक चल रहा है, लेकिन जैसे ही वो टीचर पलट के देखती है तब तो सारे स्टूडेंट बुरी तरीके से डर चुके थे और भागने लगते हैं। जिस स्टूडेंट को फेस पे बाइट किया गया था वो अब ज़ॉम्बी में बदल चुका था, जो कि आगे जाके भागने लगता है और दूसरे स्टूडेंट को बाइट करने लगता है। यहाँ हम उस लड़की को देखते हैं जिसका वीडियो बनाया गया था, लेकिन उसे रोकने के लिए वही लड़का आता है जो कि उस टाइम उसके सामने खड़ा था। यहाँ ये लड़का बोलता है कि तुम प्लीज सुसाइड मत करो। लड़की बोलती है कि अगर मैंने सुसाइड नहीं किया तो तुम और मैं दोनों मिलकर लूजर ही कहलाएंगे, इससे अच्छा होगा कि मैं मर ही जाऊं। दूसरी तरफ यहाँ सुयोग और क्लास प्रेसिडेंट भागने लगते हैं। यहाँ हम अभी कैंटीन देखते हैं जहाँ तक अभी कोई बात नहीं पहुंची थी। ओंजो की फ्रेंड ओंजो को कहती है कि तुम्हें शायद सान से मदद लेनी चाहिए क्योंकि सान और सुयोग अच्छे दोस्त हैं। यहाँ ओंजो जब सान के पास जाती है और सब कुछ बता देती है कि वो सुयोग को पसंद करती है तो सान को काफी बुरा लगता है और वो ओंजो की मदद करने के लिए मना कर देता है। इधर ओंजो जाने लगती है कि तभी देखते ही देखते एक साथ बहुत सारे बच्चे कैंटीन की तरफ भागते हुए आते हैं, जैसे कि वो बचना चाहते हो। देखते ही देखते मिरर टूट जाता है, बच्चे अंदर घुसने लगते हैं, लेकिन उनके पीछे थी पूरी की पूरी ज़ॉम्बी की टीम। जो बच्चे ज़ॉम्बी बन चुके थे वो बाकी बच्चों को बाइट करना चाहते थे। सभी अपनी जान बचा के भाग रहे थे, किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर चल क्या रहा है। जिसके बाद वही स्टूडेंट जो सबसे पहले ज़ॉम्बी बना था वो खड़ा था ओंजो के बिल्कुल सामने। और इसी के साथ गाइस ये फर्स्ट एपिसोड यहीं पे खत्म होता है।
All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हम सभी ने देखा था कि कैसे इस हाई स्कूल के अंदर ज़ॉम्बी वायरस अटैक कर चुका है। देखते ही देखते सारे स्टूडेंट्स ज़ॉम्बी में बदल चुके हैं, जो कि सभी एक दूसरे को इन्फेक्टेड करना चाहते हैं। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेकंड की शुरुआत होती है, जहां कुछ बच्चे अभी गेम खेल रहे थे, लेकिन इन्हें ये नहीं पता था कि इनके गेम खेलने के साथ में ही ज़ॉम्बी भी इनके साथ खेलने के लिए आ जाएंगे। दूसरी तरफ प्रिंसिपल ऑफिस में ये मीटिंग चल रही थी कि ये सारी चीजें स्कूल में रहनी चाहिए थी, ये चीजें बाहर जानी ही नहीं चाहिए थी। वहीं क्लास टीचर बोलना चाहती है कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बच्चों को बाहर भेजना चाहिए, हालत बद से बदतर होते जा रहे हैं। लेकिन प्रिंसिपल ये बात सुनने में इंटरेस्टेड नहीं था, नहीं तो स्कूल का नाम खराब हो जाएगा कि स्कूल में ज़ॉम्बी घूम रहे हैं। क्लास टीचर बिना किसी की परवाह किए सीधा बाहर निकल जाती है। क्लास टीचर को अभी भी नहीं पता था कि ज़ॉम्बी कितने खतरनाक हो सकते हैं, जो कि उन्हीं पे आके अटैक करने वाले हैं। दूसरी तरफ कैंटीन में अभी भी ज़ॉम्बी फाइट चल रही थी, जहाँ पे हम ऑन्जो को देखते हैं। ऑन्जो को सान ने बचा लिया था, लेकिन हर कोई अपनी जान बचा के इधर उधर भाग रहा था। जो कोई जिंदा बच भी रहे थे तो ज़ॉम्बी उन्हें भी आके इन्फेक्टेड कर रहे थे। धीरे धीरे कुछ स्टूडेंट्स अब फाइट भी करने लगे थे, साथ ही साथ इन्हें एक ओपन विंडो भी दिखाई दिया। कुछ स्टूडेंट धीरे धीरे उससे भागने लगे, जहां सान ऑन्जो को लेके उसी विंडो से बाहर जाने लगा। लेकिन बाहर जाने के बाद भी माहौल उतना ही खराब था। एंट्रेंस पे दूसरी तरफ से पार्क के अंदर से हर जगह ज़ॉम्बी थे, जहां ऑन्जो और सान एक ट्रक के ऊपर चढ़ जाते हैं और उसकी मदद से एक बिल्डिंग के क्लासरूम में, लेकिन वहाँ स्टेयर्स पे भी इन्हें बहुत सारे ज़ॉम्बी मिलते हैं। इसी ग्राउंड के अंदर क्लास प्रेसिडेंट और सुयोग को एक लाइटर दिखता है। यहाँ सान और ऑन्जो अपनी जान बचा के अपनी क्लासरूम की तरफ भागते हैं। ऑलरेडी क्लासरूम में कुछ जिंदा बच्चे बचे थे जो कि इन्फेक्टेड नहीं थे। सान और ऑन्जो के रिक्वेस्ट करने पे बाकी अंदर के स्टूडेंट्स इन्हें क्लासरूम में ले लेते हैं। दूसरी तरफ से सुयोग और क्लास प्रेसिडेंट भी अंदर आ जाते हैं। यहाँ हम उस इन्फेक्टेड लड़की को देखते हैं जिसे अब हॉस्पिटल लेके आया गया था और साथ ही साथ मिस्टर ली का इंटरोगेशन भी चल रहा था। अब यहाँ डिटेक्टिव मिस्टर ली से उसकी सारी इन्फॉर्मेशन ले रहे थे, जिससे हमें पता चलता है कि मिस्टर ली सबसे पहले एक साइंटिस्ट हुआ करते थे, जहाँ वो पहले लैब में काम किया करते थे, लेकिन देखते ही देखते उन्होंने ये काम छोड़ दिया, जिसके बाद वो सिर्फ एक मामूली सी क्लास टीचर बन के रह गए। डिटेक्टिव पूछता है कि आप किसी कॉलेज के अंदर लेक्चरर क्यों नहीं है, लेकिन तब मिस्टर ली अपनी पूरी स्टोरी बताते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये वीडियोस रिकॉर्ड किया करते थे, तो मिस्टर ली की बायोग्राफी यहाँ पे हमें दिखाई जा रही थी। मिस्टर ली का इस वायरस को बनाने के पीछे का रीजन हमें बताया जाता है कि मिस्टर ली का जो बेटा था वो काफी ज्यादा डरपोक किस्म का लड़का था। इसी कारण मिस्टर ली ने एक एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने चूहे और बिल्ली को साथ में रखा। काफी टाइम हो गया था जब चूहा बिल्ली से डरता था, लेकिन एक टाइम के बाद चूहे में बिल्ली का डर खत्म हो गया। उसी टाइम पे मिस्टर ली ने उसी बिना डरे हुए चूहे के जीन्स लिए और उन सबको ट्रांसफर कर दिया अपने बेटे में, क्योंकि चूहे के अंदर इस टाइम पे फीलिंग थी कि वो बिल्ली को मार दे। मिस्टर ली सोचते रहे कि उनका बेटा भी ऐसा ही हो जाएगा, यानी कि वो स्ट्रांग हो जाएगा, लेकिन ये सारा एक्सपेरिमेंट गलत हो गया। मिस्टर ली का बेटा एक ज़ॉम्बी में बदल गया, जिसने सबसे पहले अपनी ही माँ को काटा और अब इन दोनों को बांध के रखना पड़ रहा है। दूसरी तरफ इस लड़की को चेक किया जा रहा था कि आखिर इसकी ऐसी हालत क्यों हुई है, लेकिन देखते ही देखते ये लड़की भी पूरी तरीके से ज़ॉम्बी में बदल चुकी थी, जो कि हॉस्पिटल के स्टाफ को इन्फेक्टेड करती जा रही थी।
यहाँ हम उस लड़की को देखते हैं जो कि स्कूल से सही टाइम पे निकल चुकी थी और साथ ही साथ स्कूल का एक ऐसा ग्रुप जो कि एक एथलीट ग्रुप है, वो वापस से अपने स्कूल की तरफ आ रहे थे। लेकिन जब ये बस आके स्कूल के बाहर रुकती है तो इन्हें कुछ समझ नहीं आता कि आखिर स्कूल में चल क्या रहा है। यहाँ क्लासरूम में बाकी सारे बच्चे बैग के अंदर फोन ढूंढने की कोशिश करते हैं कि अगर इन्हें एक भी फोन मिल जाए तो वो इमरजेंसी कॉल कर सके। और इसी के साथ में यहाँ एक बहुत ही फनी सीन होता है, यानी कि फोन लेके ये एक ज़ॉम्बी के फेस के ऊपर लाते हैं ताकि ज़ॉम्बी के फेस से फोन का लॉक ओपन हो सके। तभी पीछे से ऑन्जो बोलती है कि इमरजेंसी कॉल करने के लिए फोन को अनलॉक करने की जरूरत नहीं है। ये लोग इमरजेंसी डिपार्टमेंट में कॉल भी लगाते हैं, लेकिन ज़ॉम्बी का नाम सुनते ही वहाँ पुलिस वाले हंसने लगते हैं कि बच्चे कुछ भी मजाक करते हैं। देखते ही देखते उसे इमरजेंसी डिपार्टमेंट में और भी कॉल्स आने लगते हैं। सबसे पहला कॉल इन्हें हॉस्पिटल से आया कि हॉस्पिटल के अंदर लोग आपस में एक दूसरे को काट रहे हैं। तभी दूसरा कॉल आता है इसी स्कूल से और वो बच्चे भी रो रहे थे ज़ॉम्बी का नाम लेके। बात धीरे धीरे सीरियस होती जाती है। यहाँ ऑन्जो अपने हाथ से फोन लेती है और फायर स्टेशन पे कॉल करती है, लेकिन वहाँ पे ज़ॉम्बी की बात सुन के कोई बात नहीं मानता। तो ऑन्जो बोलती है कि हमारे स्कूल में आग लगी है, इसी कारण वह फायर डिपार्टमेंट वाले आना शुरू कर देते हैं। इधर यहाँ ये पिंक गर्ल जो कि अभी तक किसी की हेल्प नहीं कर रही थी, वो सभी के ऊपर जोर जोर से चिल्लाती है। यहाँ क्लास प्रेसिडेंट को वो उल्टा सीधा बोलने लगती है कि तुम अपनी मॉम को कॉल क्यों नहीं लगाती। तो क्लास प्रेसिडेंट बोलती है कि आज तुम्हें मैं याद आ गई, इतने टाइम तक तो तुम मुझे कोई क्लास प्रेसिडेंट नहीं मानता था और आज मुसीबत आई तो तुम सब लोग मेरे पास आए हो। पिंक गर्ल सभी को उल्टा सीधा बोलने लगती है, जिसके कारण सान की फ्रेंड को इतना गुस्सा आता है कि वो उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि इनके स्कूल का एक टीचर इन्हीं के रूम में एंटर कर जाता है। सभी को लगता है कि वो नॉर्मल है। टीचर सभी को कहता है कि हमें रूम को ब्लॉक करना पड़ेगा। बच्चे वैसा ही करने लगते हैं। तभी ऑन्जो और उसकी फ्रेंड इसाक को दिख जाता है कि टीचर के हाथ पे किसी ने बाइट किया है। टीचर उसी हाथ को छुपाने की कोशिश करता है, लेकिन अब इसाक और ऑन्जो बिल्कुल स्ट्रिक्ट हो जाते हैं कि आप अपना हाथ दिखाइए। टीचर गुस्से में बोलने लगता है कि तू मेरे ऊपर ऐसे जोर से चिल्लाई क्यों। और फाइनली इन लोगों का शक ठीक था, यानी कि ये टीचर भी इन्फेक्टेड था जो कि ज़ॉम्बी में बदल चुका था और सीधा अटैक कर देता है एक लड़की के ऊपर, और वो लड़की भी इन्फेक्टेड हो चुकी थी। अब या तो इन सभी को रूम से बाहर निकलना था या फिर इन दोनों को रूम से बाहर निकालना था। यहाँ पे सभी ये डिसाइड करते हैं कि इन्हें ही इस रूम को छोड़ देना चाहिए, लेकिन बाहर निकलने के बाद में भी पूरी ज़ॉम्बी आर्मी इनके आसपास थी। इस ग्रुप के बॉयज क्लासरूम के डोर को और विंडो को शील्ड बना लिया था, जिससे कि कुछ टाइम के लिए तो ये ज़ॉम्बी से बच रहे थे, लेकिन ज्यादा टाइम तक ये नहीं बच पाते क्योंकि स्टेयर्स, लॉबी हर जगह ज़ॉम्बी थे। आखिरकार ऑन्जो और इसाक ने मिलकर एक रूम को ओपन किया और बाकी सारे बॉयज और जिन लड़कियों ने ज़ॉम्बी को रोक रखा था डोर की मदद से, उन्हें पीछे धक्का देके ये सभी रूम के अंदर एंटर कर जाते हैं। ये साइंस लैब था, लेकिन अभी भी ज़ॉम्बी आना बंद नहीं हो रहे थे। इतनी ही देर के अंदर ऑन्जो को याद आता है कि हमारे साथ में सुयोग नहीं है। आखिर सुयोग कहाँ पे गया है? क्योंकि सुयोग ने पहले भी सबकी बहुत मदद की थी। हर जगह सुयोग का फाइट सीक्वेंस हमें देखने के लिए मिला है। सुयोग अच्छे एथलीट के साथ में अच्छा फाइटर भी था, लेकिन अब वो टीम के साथ में नहीं है। ऑन्जो यहाँ सान से पूछती है कि सुयोग कहाँ पर है, लेकिन सान को पता था कि सुयोग ने उसे आगे भेज दिया था सभी के साथ में। ऑन्जो ये बात समझ चुकी थी कि अब सुयोग नहीं बचा है, यानी कि वो भी ज़ॉम्बी में बदल चुका होगा। दूसरी तरफ हम टेरेस को देखते हैं जहाँ पे वही लड़की और लड़का साथ में थे। यहाँ पे अभी भी इनका इमोशनल ड्रामा चल रहा है कि हम अभी भी अलग रह गए। अगर हम नीचे जाते तो ये हेल से कम नहीं था और अगर हम ऊपर हैं तो भी हम अकेले ही हैं। इसी के साथ हम फिर से कैंटीन को देखते हैं, जहाँ पे बुली गैंग में से एक लड़का अपनी जान बचाए हुए था, लेकिन एक लड़की की आवाज करने के कारण वो उसे जोर से धक्का दे देता है ताकि ज़ॉम्बी आके उसे पकड़ ले और इस लड़की की जान बच जाए। यहाँ गर्ल्स वॉशरूम में हम तीन लोगों को देखते हैं, जिसमें से एक लड़की का नाम पार्क मिजिन था। इस लड़की को देख के लग रहा था कि ये बाकी लोगों से ज्यादा कांटेक्ट नहीं रखती होगी। दूसरे वॉशरूम के अंदर एक लड़का और लड़की थी, जहाँ बैठी हुई लड़की बोल रही थी कि मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। तभी पार्क मिजिन बाहर आती है और लड़के को उस वॉशरूम से बाहर निकालती है और साथ ही साथ लड़की को भी देखती है कि वो इन्फेक्टेड है, जिसके बाद मिजिन उस वॉशरूम को बंद कर देती है। दूसरी तरफ हम यहाँ क्लास टीचर को देखते हैं, जो कि फाइनली उस जगह पे पहुंच चुकी थी जहाँ से वो अनाउंसमेंट कर सके। इधर वॉशरूम के अंदर मिजिन को समझ आ चुका था कि अगर उसने इस लड़की को नहीं मारा तो वो लड़की इन दोनों को मार डालेगी। इसी कारण मिजिन इस लड़के को हेल्प करने के लिए बोलती है और साथ ही साथ जैसे ही वो लड़की बाहर निकल के आती है तो उसे स्टिक की मदद से वही मार डालती है। लेकिन ज़ॉम्बी कहाँ इतनी जल्दी मरने वाले थे। तभी हम उस एथलीट क्लब के दो मेंबर को देखते हैं। आर्चरी वाली ये लड़की जिसके हाथ में एरो था वो सीधा ज़ॉम्बी को मार देती है, लेकिन इस लड़की ने अभी भी एरो तान रखा था। पीछे से आया हुआ इसका फ्रेंड बोलता है कि सामने वाले दो स्टूडेंट्स इफेक्टेड नहीं हैं। यहाँ क्लास टीचर अब अनाउंसमेंट करने लगती है, जहाँ सभी का सेम हाल था। क्लास टीचर बोलती है कि मुझे कुछ नहीं पता कि आखिर ये सब क्या चल रहा है, लेकिन तुम में से जो भी मेरी आवाज सुन रहा है वो बस सेफली रहे। अगर किसी को बाहर जाने का रास्ता मिल रहा है तो वो बस घर की तरफ भाग जाए, नहीं तो फिर कहीं ना कहीं ऐसी जगह छुपे जहाँ से कोई तुम्हें ढूंढ नहीं सके। इस बात से पता चल रहा था कि जितने लोग इन्फेक्टेड नहीं थे वो सभी क्लास टीचर से रिलेट कर पा रहे थे। अब हमें सीन दिखाया जाता है कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन लोग सेफ हैं। यहाँ हमें ऑन्जो के फादर भी दिखाए जाते हैं, जो कि अपनी टीम के साथ में अब स्कूल के अंदर पहुंच चुके थे। इसाक यहाँ पे सान के पास आके बैठती है। अब इस माहौल के अंदर भी ये दोनों बात कर रहे थे कि आखिर ऑन्जो और सुयोग के बीच में क्या चल रहा था। ऑन्जो सुयोग को पसंद करती है और यही बात ऑन्जो ने सान को भी बताई थी। इसाक कहती है कि सान तुम इस बात पे गुस्सा मत करो, लेकिन सान का मूड खराब था, इसी कारण वो इसाक को सही ढंग से जवाब नहीं देता। इसाक जब यहाँ ऑन्जो के पास जाती है तो ये दोनों आपस में बात करने लगते हैं कि खैर जो भी हुआ हम दोनों तो एक साथ में हैं और सुयोग बहुत अच्छा लड़का था। ऑन्जो ने जब इसाक का हाथ पकड़ रखा था तो ऑन्जो को लगता है कि आखिर इसाक की बॉडी इतनी ठंडी कैसे हो गई है। तभी ऑन्जो इसाक से थोड़ी सी दूर होती है और अब हम देखते हैं कि इसाक के नाक से ब्लीडिंग होने लगती है, जिसके बाद में सभी को पता चल चुका था कि इसाक भी इन्फेक्टेड है, यानी कि ये लोग जब फाइट कर रहे थे तो एक ज़ॉम्बी ने उसके पैर पे बाइट किया था। ऑन्जो नहीं चाहती थी कि वो इसाक से दूर जाए, इसी कारण ये लोग गले मिल रहे थे। इसाक सभी को मना करती है कि मैं इन्फेक्टेड नहीं हूँ, मुझे प्लीज मत मारना। इतनी ही देर में इसाक अब ज़ॉम्बी पूरी तरीके से बन चुकी थी, जो कि ऑन्जो के ऊपर ही अटैक करने लगती है। सान कैसे तैसे ऑन्जो को बचा लेता है और इधर इसाक के अटैक करने के कारण वो खुद ही बिल्डिंग से गिरने वाली थी, लेकिन ऑन्जो ने अभी भी उसका हाथ नहीं छोड़ा था क्योंकि वो उसकी बेस्ट फ्रेंड थी, आज से नहीं बल्कि बचपन से बेस्ट फ्रेंड थी। तो ऑन्जो इस मोमेंट के अंदर भी अपनी बेस्ट फ्रेंड को नहीं छोड़ना चाहती थी, लेकिन सान को पता था कि अगर इसाक नहीं नीचे गिरी तो वो सभी को इन्फेक्टेड कर देगी। यहाँ ऑन्जो को सारा टाइम याद आने लगता है बचपन से लेके आज तक का, और आखिर इसाक नीचे गिर जाती है, जहाँ ऑन्जो बिल्कुल टूट चुकी थी और वो बैठ के रोने लगती है। दूसरी तरफ हम सुयो को भी देखते हैं जो कि अभी तक मरा नहीं था, बल्कि एक रूम के अंदर बैठा था और बाहर निकलने के रास्ते देख रहा था। यहाँ सान कहता है कि सारे ज़ॉम्बी इसी गेट के बाहर है जो कि जल्द ही यहाँ आ जाएंगे, हमें इस जगह को छोड़ना पड़ेगा। इसी कारण वो वाटर पाइप को अपनी तरफ लाने की कोशिश करता है। आखिर में जब ये वाटर पाइप उसकी तरफ आ जाता है तो ये उसे एक रोप की तरह यूज करते हैं और यहाँ से भाग निकलने की कोशिश करते हैं। यहाँ सान सबसे पहले जाने वाला था, लेकिन वो ऑन्जो को देख के रुक जाता है और कहता है कि पहले कोई और जाएगा। अब सान का फ्रेंड नीचे उतरता है, जहाँ फर्स्ट फ्लोर पे तो पहले उसे ज़ॉम्बी दिखाई देते हैं, लेकिन जैसे ही वो थोड़ा थोड़ा नीचे आने लगता है तो उसे उसकी क्लास टीचर दिखाई देती है और क्लास टीचर इसी लड़की को अंदर ले लेती है। जिसके बाद ये लोग ऊपर फंसे स्टूडेंट्स को बोलते हैं कि जल्दी नीचे आ जाओ, हम लोग यहाँ पर सेफ हैं। एक एक करके सारे स्टूडेंट नीचे उतर चुके थे। अब लास्ट के अंदर सिर्फ और सिर्फ सान और ऑन्जो ही बाकी थे। सान ऑन्जो को बहुत समझाता है कि यहाँ से जल्दी नीचे चलो, लेकिन ऑन्जो उल्टा जवाब देती है सान को कि मैं जिस जिसको प्यार करती थी उनमें से कोई भी नहीं बचा, यानी कि उसकी बेस्ट फ्रेंड ज़ॉम्बी बन चुकी है और साथ ही सुयोग जिसे वो पसंद करती थी वो भी मारा जा चुका है। यहाँ सान ऑन्जो को कहता है कि तुम अपने फादर के लिए तो खुद को एटलीस्ट सेव करो, जिसके बाद में ऑन्जो बात मान जाती है सान की और वहाँ से नीचे उतर जाती है। अब यहाँ पे सान आखिर में बचा हुआ था, वो वेट कर रहा था कि ऑन्जो नीचे उतरे तब जाके वो नीचे उतरना स्टार्ट करे, नहीं तो ये रोप टूट जाएगी और दोनों ही नहीं बचेंगे। लेकिन इतनी देर के अंदर ज़ॉम्बीज कमरे के अंदर एंटर कर चुके थे। हम यहाँ सुयोग को भी देखते हैं जो कि हल्की हल्की आवाज में बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी एक पेंसिल गिरने से ज़ॉम्बी को पता चल चुका था कि यहाँ कोई इंसान है। सुयोग कैसे तैसे करके विंडो से बाहर निकलता है, लेकिन जंप नहीं कर पाता, इसी कारण वो विंडो की मदद से साइड साइड में आता जाता है। दूसरी तरफ यहाँ सान भी रूम के अंदर था, बाकी सभी उसका वेट कर रहे थे, लेकिन सीन सीधा ये दिखाया जाता है कि सारे ज़ॉम्बी ने अटैक किया सान के ऊपर और सारे के सारे एक साथ नीचे गिरे और इसी सस्पेंस के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे सान के ऊपर ज़ॉम्बीज का अटैक हो चुका था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर थर्ड की शुरुआत होती है, जहां पे हम इंटेरोगेशन वाला रूम देखते हैं। इसी के साथ मिस्टर ली से पूछा जाता है कि आपने आखिर इस वायरस को क्यों बनाया, जहाँ पे मिस्टर ली का जवाब था कि अगर आप अपने बच्चे को सलामत रखना चाहते तो आप आखिर क्या करते। उसके बाद हम उसी लड़की को देखते हैं जो कि स्कूल से जल्दी छुट्टी लेके चली गई थी। असल के अंदर ये लड़की प्रेग्नेंट थी और उसने वॉशरूम में जाके एक छोटे से बच्चे को जन्म दिया था। ये लड़की उस बच्चे को वॉशरूम में ही छोड़ के चली जाती है, लेकिन बाहर आने पे देखती है कि बाहर का माहौल पूरी तरीके से बिगड़ चुका है। यहाँ पे मिस्टर ली बताने की कोशिश करते हैं कि वायरस ऐसा है जो कि दूसरे सेल से लड़ने की कोशिश करता है। यहाँ सुयोग को हम देखते हैं जो कि अपने आप को बचाते हुए विंडो की बॉर्डर पे चल रहा था और उसी टाइम उसका ध्यान जाता है सान के ऊपर, जो कि ज़ॉम्बी से लड़ता हुआ सीधा नीचे की तरफ गिर रहा था, लेकिन फिर भी सान बच गया था। सान का पैर एक ज़ॉम्बी ने पकड़ रखा था। सुयोग कहता है कि पैर से मार के इसे नीचे गिरा, लेकिन सान ऐसा नहीं कर पाता। इसी कारण सुयोग सान की हेल्प करने के लिए जाता है और उसके बाद ये दोनों रूम में पहुंच जाते हैं। सभी इन दोनों को देख के बहुत खुश थे कि दोनों जिंदा बचे हुए हैं। जिसके बाद ये पिंक गर्ल सान के बेस्ट फ्रेंड से झगड़ा करने लग जाती है और उसे कुछ गंदे वर्ड्स बोल देती है। टीचर आके इन दोनों की बात सॉल्व करती है और कहती है कि आज के बाद तुम दोनों को इतने गंदे वर्ड्स बोलने की जरूरत नहीं है। इधर हम देखते हैं कि ये लड़की आगे की तरफ बढ़ने लगती है, जहाँ उसे अपने सामने इतने सारे ज़ॉम्बी दिखते हैं। साथ ही साथ कारों का एक्सीडेंट होता है और लोग यहाँ पे वीडियोस बनाना शुरू कर देते हैं कि रोड पे कैसे ज़ॉम्बी उतर आए हैं। क्लासरूम के अंदर एक बच्चे को आइडिया आता है कि यहाँ अगर कंप्यूटर पड़ा है तो इंटरनेट भी जरूर होगा, इससे हम पुलिस तक इन्फॉर्मेशन पहुँचा सकते हैं कि जल्दी वो यहाँ पे इमरजेंसी सर्विसेज भेजे। लेकिन यहाँ पे इन लोगों को पता चलता है कि शहर के अंदर भी यही हालत हो चुका है, हर जगह ज़ॉम्बी घूम रहे हैं, इसी कारण यहाँ कोई इमरजेंसी सर्विस नहीं पहुँच पा रही है। काफी देर हो गई थी जब कांच के ऊपर जोर जोर से ये पाइप टकराने लगा था। असल के अंदर ये एक ज़ॉम्बी का काम था जो कि ज़ॉम्बी सीधा रूम के अंदर पहुंच चुकी थी। सभी इसे दूर भगाने की कोशिश करते हैं। सान के हाथ में एक स्टिक थी जिससे कि वो ज़ॉम्बी के शोल्डर में मारता है, लेकिन फिर भी ये ज़ॉम्बी नहीं मरती। इसी बीच के अंदर सान का फ्रेंड सीधा सीपीयू उठाता है और इस ज़ॉम्बी के मुंह पे मारता है, जिससे कि ज़ॉम्बी और सीपीयू दोनों नीचे गिरते हैं। लेकिन अब यहाँ पे खड़ी पिंक गर्ल को लगता है कि सान का फ्रेंड इन्फेक्टेड हो चुका है और उसे ज़ॉम्बी ने काट लिया है, क्योंकि इस लड़के के नाक से खून बह रहा था। यहाँ सीन शिफ्ट होता है ऑन्जो के फादर पे, जो कि इमरजेंसी सर्विसेज के कारण एक पॉलिटिकल इवेंट में पहुंचे थे। काफी सारे पॉलिटिकल लोग यहाँ पर थे, लेकिन ऑलरेडी एक आदमी इन्फेक्टेड हो चुका था। यहाँ के लोग ऑन्जो के फादर को सब कुछ बताने की कोशिश करते हैं कि यहाँ आखिर क्या चल रहा है। यहाँ एक लेडी आके बताती है कि क्या आप लोगों ने बताया है कि आखिर मैं यहाँ पे हूँ। इसका मतलब था कि ये लेडी कोरिया की एक स्ट्रॉन्ग पॉलिटिशियन है और इन्फॉर्मेशन भिजवाती है कि जल्दी से आके हेलीकॉप्टर को बोलो कि मुझे यहाँ से लेके जाए। जब ये लोग यहाँ पे बैठे एक इन्फेक्टेड आदमी को बांधने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे रेस्क्यू टीम के एक बंदे का हाथ इसी आदमी ने काट लिया था। यहाँ अब क्लासरूम के अंदर इस पिंक गर्ल के कारण अब सभी बच्चे सान के फ्रेंड के ऊपर शक करने लग गए कि सान इन्फेक्टेड है। सान का फ्रेंड सभी को समझाता है कि मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरे हाथ पे सिर्फ खरोच लगी है। सभी आके सान के फ्रेंड का हाथ देखते हैं, जो कि सब कहते हैं कि ये सिर्फ खरोच है, किसी ने भी इसे बाइट नहीं किया है। लेकिन पिंक गर्ल ये बात मानने को तैयार नहीं थी। इसी कारण सान का फ्रेंड कहता है कि मैं अकेला ही बैठ जाऊंगा, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। और वो गुस्से में आके खुद को एक कमरे में बंद कर लेता है और बोलता है कि एक घंटे तक मैं बाहर नहीं आऊंगा, उसके बाद तो तुम सब लोगों को तसल्ली हो जाएगी। यहाँ टीचर कहती है कि अगर ये लड़का इन्फेक्टेड नहीं हुआ तो तुम्हें इससे माफी मांगनी पड़ेगी, जहाँ पिंक गर्ल उस टाइम तो हाँ कर देती है। इधर हम स्कूल के किचन का सीन देखते हैं, जहाँ पे बुली गैंग का एक लड़का अभी तक अपने पास में बैठे तीन चार लड़कों को ज़ॉम्बी के हवाले कर चुका था ताकि कोई भी ज़ॉम्बी आके उसे ना मारे। वो खुद भी अभी सर्वाइव कर रहा था और ऑलमोस्ट अभी किलर बन चुका था। जो भी ज़ॉम्बी उसके पास आ रहे थे खुद को बचाने के लिए वो उन्हें मारता जा रहा था। यहाँ क्लासरूम में सभी एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। वो जो लड़का अंदर बैठा है लेकिन अभी तक उसमें कोई सिम्टम नहीं आया है। ज़ॉम्बी बनने वाले ज्यादा से ज्यादा पाँच या दस मिनट में ज़ॉम्बी बन जाते हैं। इधर टीचर भी अपने स्टूडेंट को कहती है कि सब कुछ जल्दी ठीक हो जाएगा। यहाँ सान आके ऑन्जो से पूछता है कि क्या तुम ठीक तो हो ना, सब कुछ तुम्हारे लिए ठीक चल रहा है ना। लेकिन ऑन्जो अपनी फ्रेंड इसाक को याद कर रही थी क्योंकि वो भी अब ज़ॉम्बी में बदल चुकी थी। यहाँ हम सान के पेरेंट्स को देखते हैं जिन्होंने सान के नाम से एक रेस्टोरेंट ओपन किया था। लेकिन सान की मॉम टीवी के अंदर एक इन्फॉर्मेशन देखती है जिसके अंदर पता चलता है कि वायरस पूरे शहर को खाता जा रहा है और धीरे धीरे करके सब इन्फेक्टेड हो रहे हैं। साथ ही साथ स्कूल्स को भी खाली कराया जा रहा है। ये बात सुनते ही तो सान की मॉम घर से बाहर निकल पड़ती है। यहाँ ऑन्जो के फादर को एक डॉक्टर का कॉल आता है जो कि उन्हें बताते हैं कि इन्फेक्टेड इंसान अगर किसी को भी बाइट कर ले तो दूसरा इंसान भी उतना ही जल्दी ज़ॉम्बी में बदल जाएगा।
ऑन्जो के फादर जब अपनी रेस्क्यू टीम की तरफ देखते हैं तो वो देखते हैं कि उनका ही एक मेंबर इन्फेक्टेड है। देखते ही देखते वो भी ज़ॉम्बी बन जाता है और इन्हें अपने ही रेस्क्यू मेंबर को बांधना पड़ जाता है। शहर में सिक्योरिटी काफी ज्यादा बढ़ा दी गई थी, खासकर स्कूल के बाहर, जहां सान की मॉम आके अंदर जाने की कोशिश करती है, लेकिन उन्हें भेज दिया जाता है कि ये एरिया सेफ नहीं है, आपको यहाँ से जाना पड़ेगा। यहाँ सान की मॉम भी वहाँ से निकल जाती है, लेकिन हर रास्ते के अंदर उन्हें ज़ॉम्बी ही मिलते जा रहे थे। सीन शिफ्ट होता है यहाँ वॉशरूम में, जहाँ ऑलरेडी दो स्टूडेंट थे और इनके साथ में दो प्लेयर स्टूडेंट थे। यहाँ पे मिजिन जो थी वो सीनियर स्टूडेंट थी, इसी कारण वो अपने जूनियर से अच्छी तरीके से बात नहीं करती, इसी कारण इन लोगों के बीच में बहस हो जाती है। ये लोग अभी डिसाइड करते हैं कि क्या हम लोगों को बाहर जाना चाहिए, तो सब लोग मना कर देते हैं कि बाहर जाने जैसी कोई सिचुएशन नहीं है। जिसके बाद हम लोग क्लासरूम को देखते हैं। यहाँ सान अभी अपने फ्रेंड को वापस बुलाने की कोशिश करता है कि आधा घंटा हो गया है भाई, अब तू बाहर आ जा। लेकिन सान का फ्रेंड कहता है कि मैं अब बाहर नहीं आऊंगा जब तक एक घंटा पूरा नहीं होगा, नहीं तो वापस से सब लोग मुझ पे शक करेंगे। सान अपनी टीचर को बोलता है कि आप जाके आइए। सान की टीचर भी अंदर जाती है, लेकिन फिर भी ये लड़का बाहर नहीं आता। इसी कारण टीचर आके इस पिंक गर्ल को बोलती है कि अब तुम्हारी बारी है, तुम्हें अंदर जाना पड़ेगा और माफी मांगनी पड़ेगी। लेकिन ये पिंक गर्ल इतने ज्यादा गुस्से में थी कि इसने एक बहुत गलत हरकत कर दी। जिस स्टिक से ज़ॉम्बी के शोल्डर में मारा गया था, उसी स्टिक को इसने एक हैंकी से साफ किया और वो ब्लड जाके अंदर बैठे हुए लड़के के हाथ पे लगा दिया। सबको लग रहा था कि वो उसकी चोट ठीक कर रही है, लेकिन असल के अंदर ये लड़की इतनी स्मार्ट निकलती है कि इन्फेक्टेड ज़ॉम्बी का ब्लड इस लड़के के ब्लड में मिला देती है, जबकि इस लड़के को कुछ भी नहीं हुआ था। और वापस से झगड़ा करके वहाँ से बाहर निकल आती है ताकि सभी को लगे कि ये लड़का अभी भी इन्फेक्टेड है। रात हो जाती है, लेकिन अभी भी सान के फ्रेंड को कुछ नहीं हुआ था। सभी लोग इस पिंक गर्ल को कहने लगते हैं कि तुम झूठी लड़की हो, तुम्हारे कारण फालतू में इस लड़के को अंदर बिठाया गया। यहाँ सान का फ्रेंड कहता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन देखते ही देखते यहाँ हमें पता चलने लगता है कि ये लड़का भी अब ज़ॉम्बी में बदलने लगा है। मिस्टर ली का हम एक क्लिप देखते हैं जो कि वो अपनी डॉक्यूमेंट्री में बता रहे थे कि छब्बीसवें दिन के अंदर उन्हें रोज नई नई चीजें पता चल रही है कि अगर किसी का ब्लड भी दूसरे सेल पे अटैक करता है तो वो पहले वाली बॉडी के सेल से लड़ने की कोशिश करता है और उसके बाद पूरी बॉडी इन्फेक्टेड हो जाती है। यहाँ सान का फ्रेंड रोने लगता है कि मैं इन्फेक्टेड नहीं हूँ, तुम लोग मुझसे मत डरो। लेकिन अब सारे लोग धीरे धीरे करके पीछे जाने लगते हैं। इस लड़के को खुद इतना बुरा लग रहा था कि मैं इन्फेक्टेड कैसे हो सकता हूँ, मैं खुद ही यहाँ से चला जाऊंगा, तुम लोग मेरे दोस्त हो, मैं तुमको कभी कुछ नहीं कर सकता हूँ। यहाँ सान भी बहुत शौक में रहता है क्योंकि ये उसका बेस्ट फ्रेंड था। ये लड़का खुद को कमरे में बंद करने के लिए जाने वाला था, लेकिन देखते ही देखते ज़ॉम्बी बनने के कारण अब वो भी सबके ऊपर अटैक करने लगता है। सान सीधा विंडो में जाता है और उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। इस लड़की को ये लोग ज्यादा हार्म नहीं पहुंचाए, इसी कारण सान उसे विंडो से नीचे गिरवा देता है। यहाँ पर हम उस लड़की को देखते हैं जिसने अभी बच्चे को जन्म दिया था। वो वापस से ऐसे माहौल को देखते हुए अपने बेबी को साथ लेती है और वहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन हम देखते हैं कि इस लड़की के हाथ पे भी किसी ने बाइट किया है और ये लड़की भी इन्फेक्टेड है। ये अपने बच्चे को एक सेफ प्लेस पे रखती है, उसके आसपास चेयर लगाती है और खुद के हाथ और पैरों को बांध देती है ताकि अगर वो इन्फेक्टेड हो तो अपने ही बच्चे को नुकसान ना पहुंचाए। लेकिन कुछ ही देर के अंदर वो भी ज़ॉम्बी बनती है, लेकिन खुद ने खुद के हाथ बांध रखे थे, इसी कारण वो अपने बच्चे तक नहीं पहुंच पाती है।
दूसरी तरफ वो ऑफिस जहाँ पे सारे पॉलिटिशियंस बैठे थे वो भी बाहर नहीं निकल पाते हैं क्योंकि उनके पास भी कोई सर्विसेज नहीं पहुंच पा रही थी। इसका मतलब है कि ये लोग भी एक जगह पे अटक चुके हैं। यहाँ क्लासरूम में पिंक गर्ल अब सभी को बोलती है कि अगर मैं आज तुम लोगों को नहीं बताती तो वो लड़का हम सबको मार डालता। इसका मतलब था कि ये लड़की अभी भी बाज नहीं आ रही है अपनी हरकतों से। तब तो इस क्लास के प्रेसिडेंट को बहुत गुस्सा आ चुका था और वो खड़ी होती है और इस लड़की से गुस्सा करने लगती है और सभी को बताती है कि मैंने अपनी आंखों से देखा था जब सब लोग उस लड़के को क्लासरूम के अंदर देख रहे थे तो पिंक गर्ल ने पीछे से आके स्टिक को साफ किया, ज़ॉम्बी का ब्लड इस हैंकी में लिया और अंदर जाके उस बैठे हुए लड़के के हाथ पे यही हैंकी रख दिया। इसी के साथ में प्रेसिडेंट इस पिंक गर्ल को मिला के एक चांटा भी देती है। पिंक गर्ल कहती है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है और वो वही हैंकी को खुद के जख्मों पे भी रखने वाली थी, लेकिन असल के अंदर उसे तो पता था कि ये हैंकी इन्फेक्टेड है, अगर उसने खुद के जख्मों पे ये रखा तो वो भी मॉन्स्टर बन जाएगी। जब धीरे धीरे करके ये बात सबको पता चलने लगती है कि जान करके पिंक गर्ल ने इन्हीं के फ्रेंड को ज़ॉम्बी बना दिया जो कि बहुत अच्छा लड़का था, तो सभी को गुस्सा आता है और वो उसे मारने के लिए भागते हैं, लेकिन कैसे तैसे करके टीचर सभी को शांत करती है। ये लड़की बैठ के रोने लग जाती है कि मेरा कोई दोस्त नहीं है, मेरी कोई बात नहीं समझता, और वो दरवाजा खोल के बाहर निकल जाती है, जहाँ पे टीचर भी किसी को बाहर नहीं जाने देती और कहती है कि हमें एक दूसरे की जान बचानी है, बस ये ध्यान रखना कि कोई भी किसी को मारेगा नहीं और सब एक दूसरे की जान बचाएंगे। जिसके बाद टीचर सभी को अंदर रोक के उस पिंक गर्ल को बचाने के लिए बाहर चली जाती है। यहाँ जितने भी बच्चे अंदर बैठे थे वो गुस्से में आ रखे थे कि पिंक गर्ल के कारण उनका एक दोस्त ज़ॉम्बी में बदल चुका था जो कि बिल्कुल ठीक था। इधर पिंक गर्ल रोते हुए जाती है जहाँ पे सारे ज़ॉम्बी को पता चल चुका था कि उनके आसपास एक नॉर्मल इंसान है और टीचर भी उसे बचाने के लिए आगे की तरफ जाती है। इसी के साथ ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि अब तक स्कूल के अंदर ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट ज़ॉम्बी बन चुके थे। कुछ कुछ ग्रुप्स के अंदर कुछ बच्चे बाकी बचे थे जो कि अब तक वेट कर रहे थे कि कोई ना कोई रेस्क्यू टीम उन्हें बचाने के लिए जरूर आएगी। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फोर्थ की शुरुआत होती है, जहां हम देखते हैं कि ये सिटी एक ज़ॉम्बी लैंड बन चुका है। इसकी न्यूज कहीं आगे तक की सिटीज में जा चुकी है। इसी कारण कुछ व्लॉगर व्लॉग बनाने के लिए यहाँ पहुंच चुके थे। हालांकि सभी को ये मजाक लग रहा था और सब कहते हैं कि चलो हम ज़ॉम्बी को देखने के लिए चलते हैं, कि जैसे मानो कि वो कोई देखने वाली चीज हो। एक व्लॉगर पूरी तैयारी के साथ में सारे ट्रैफिक को मात देता हुआ माउंटेन्स को चढ़ता हुआ इसी सिटी में पहुंच जाता है, जिसके बाद रात होने पे यही व्लॉगर की बुरी हालत हो चुकी थी क्योंकि इसने अपनी आंखों से हर जगह ज़ॉम्बी देखे थे। इस व्लॉगर के जितने भी सब्सक्राइबर इसे comment कर रहे थे वो काफी कॉमेडी comment थे। सारे सब्सक्राइबर को लगता है कि ये व्लॉगर झूठ मूठ का वीडियो बना रहा है और आसपास कोई ज़ॉम्बी नहीं है। सीन शिफ्ट होता है सान की मॉम के ऊपर, जो कि इस वक्त इस स्कूल के आसपास ही थी और वहां से भी भागने की कोशिश कर रही थी। यहाँ क्लासरूम में अब सभी लोग उदास बैठे थे क्योंकि अब तक इन्हें बचाने के लिए कोई नहीं आया था। सान और ओंजो आपस में बात करते हैं, जहाँ हमें पता चलता है कि इन दोनों ने ही अपने दोस्त खो दिए हैं। इधर एक तरफ सान की मॉम इस स्कूल के गार्डन के अंदर पहुंच चुकी थी।
और उन्होंने सान की बेस्ट फ्रेंड को देखा था। वो कहती है कि बेटा तुम अभी यहीं पे ही हो, बताओ ना सारे बच्चे कहाँ पर है, सान इस टाइम पे कहाँ होगा। वहीं दूसरी तरफ सान ऑन्जो को बताता है कि मेरे घर वाले तो बिल्कुल अच्छे से होंगे, वो इस टाइम अभी रेस्टोरेंट के अंदर होंगे और बिल्कुल सेफ होंगे। ऑन्जो कहती है कि मेरे फादर भी मुझे ढूंढ रहे होंगे। लेकिन दूसरी तरफ तो सान की मॉम के ऊपर ज़ॉम्बी अटैक हो चुका था। काफी सारे ज़ॉम्बी एक साथ मिलके उनको इन्फेक्टेड कर देते हैं। जब ये सारे लोग एक साथ बैठे थे तो इनके बीच में बात आती है कि ज़ॉम्बी की अभी तक किसी की भी चिल्लाने की आवाज नहीं आई है, ना ही हमारी टीचर की और ना ही उस पिंक गर्ल की। इसका मतलब है कि वो अभी तक जिंदा है। इन लोगों के आपस का कन्वर्सेशन ये था कि किसी को लग रहा था कि अच्छा हुआ ये लोग चले गए और किसी को बुरा लग रहा था कि आखिर हमने तो उन्हें नहीं कहा था यहाँ से जाने के लिए, लेकिन ओवरऑल अगर वो चले गए हैं तो ये उनकी खुद की मर्जी है। अब तो ये रात में यहाँ से बाहर भी नहीं जा सकते, तो इसका मतलब है कि आज रात इन्हें यहीं रुकना पड़ेगा। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है स्कूल के टेरेस के ऊपर, जहाँ ये दो स्टूडेंट अभी तक छत पे ही थे। इस लड़के के दिमाग में अभी भी यही बातें चल रही थी कि इंसू ने जो वीडियो बनाया था उस वीडियो के बारे में इस लड़की को बता दिया जाए, लेकिन फिर भी ये लड़का इस लड़की को नहीं बताता कि वो वीडियो अगली सुबह आउट होने वाला है। यहाँ पे सबको वेट तो करना ही था, लेकिन वॉशरूम जाना तो एक नेचर कॉल है। तब यहाँ पे ऑन्जो बात करती है और कहती है कि मेरे डैड ने मुझे कुछ सर्वाइविंग टिप्स दे रखे हैं कि अगर हम ऐसी सिचुएशन में फंस जाएं तो हमें टेम्परेरी वॉशरूम बना लेना चाहिए। एक लड़का मजाक में कहता है कि हम विंडो पे ही बैठ जाएंगे, वो भी अपोजिट होके, लेकिन उस टाइम पे गर्ल्स कहाँ जाएगी। वहीं दूसरी तरफ हम पॉलिटिशियन वाला हॉल देखते हैं, जहाँ पे ऑन्जो के फादर बोलते हैं कि आप सब लोग यहीं वेट करिए, मैं हाइसन स्कूल जाकर आता हूँ। दूसरी तरफ क्लासरूम में अब एक टेम्परेरी वॉशरूम बनाने की तैयारी शुरू कर दी गई थी। इन्हीं के पास में एक रिकॉर्डिंग रूम था, उसे कवर करके कुछ चीजों से ढक के ये लोग वॉशरूम बनाने की तैयारी कर रहे थे। वहीं दूसरी तरफ ऑन्जो के फादर ने भी इन्हीं लोगों के लिए एक टेम्परेरी वॉशरूम बना दिया था। प्रेसिडेंट यहाँ पे सभी को बोलने लगती है कि अगर हम लोग यहाँ से नहीं निकले तो हमें ऑलमोस्ट तीन दिन हो जाएंगे यहाँ पे रुके हुए, जिसके बाद हम लोग वीक होते जाएंगे, डिहाइड्रेट होते जाएंगे। सभी लोग बोलते हैं कि हम लोग ऑलरेडी डरे हुए हैं, इसमें ये बात करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे प्रेसिडेंट ये भी बताती है कि सामने वाली बिल्डिंग की लाइट्स ऑन नहीं है, अगर वो लाइट ऑन होती तो शायद हमारे पास कोई होप होती, लेकिन अब हमारे पास कोई होप नहीं है। दूसरी तरफ ऑन्जो के फादर इस पॉलिटिशियन को बोलते हैं कि आप लोग यहाँ वेट करिए, मैं यहाँ जल्दी पहुंच जाऊंगा। लेकिन पॉलिटिशियन खुद की जान खतरे में नहीं डाल सकती थी, इसी कारण वो बाकियों के बारे में भी बताती है कि इस रूम के अंदर जितने भी लोग फंसे हैं उन सबका घर आसपास है, लेकिन मैं किसी को भी जाने की परमिशन नहीं दे सकती हूँ और आज आपको अपनी बेटी और ड्यूटी में से किसी एक चीज को चुनना पड़ेगा। जिसके बाद ऑन्जो के फादर इस जगह से नहीं निकल पाते हैं। अब हम यहाँ पे इंसू को देखते हैं जो कि अपनी जान बचाता हुआ भाग रहा था। तभी उसे एक साइकिल मिल जाती है, लेकिन उसके पीछे अभी भी पूरी एक ज़ॉम्बी की आर्मी पड़ी हुई थी। इंसू कैसे तैसे करके एक रूम के अंदर घुस जाता है और वो रूम और किसी का नहीं बल्कि स्कूल के प्रिंसिपल का था। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है वॉशरूम के अंदर। यहाँ पार्क मिजिन और इसी के साथ में एथलीट भी थे। यहाँ पे मिजिन कहती है कि अब हमें यहाँ से बाहर जाना चाहिए, काफी रात हो चुकी है, रात के अंधेरे में हमें कोई नहीं देख सकता। तब यहाँ पे एथलीट और पास बैठा हुआ लड़का बोलता है कि जरूर रात के अंधेरे में हमें कोई ज़ॉम्बी नहीं दिखेगा और उल्टा वो हम पे अटैक कर देंगे, तो हमें सुबह होने तक का वेट करना चाहिए, शायद कोई रेस्क्यू टीम आ जाए या फिर रोशनी में हम लोग बाहर भी निकल सकते हैं। जिसके बाद में एथलीट और मिजिन दोनों के बीच में पहले बहस होती है और उसके बाद में तो इन दोनों के हाथ भी चल जाते हैं। बेचारा व्लॉगर जो इस सिटी के अंदर व्लॉग बनाने के लिए आया था वो अब खुद की ही जान को बचाने के लिए इधर उधर भाग रहा था।
गलती से वो एक प्ले स्कूल के अंदर पहुंच जाता है, जहाँ पे पहले तो उसे हर तरफ सन्नाटा दिखाई देता है, लेकिन उसके बाद में वहाँ छोटे छोटे बच्चों वाले ज़ॉम्बी थे जो कि इस व्लॉगर पे पूरी तरीके से अटैक कर देते हैं। यहाँ डिटेक्टिव को अब धीरे धीरे पूरे शहर की हालत पता चल चुकी थी, जो कि मिस्टर ली के ऊपर बहुत गुस्सा करते हुए बोलते हैं कि तुम्हारे कारण ही पूरा शहर बर्बाद हो रहा है, उन लोगों की भी जान खतरे में है जो कि मासूम थे। मैंने माना कि यहाँ के सारे लोग अच्छे नहीं हैं, लेकिन उन लोगों का क्या जिन्होंने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा है। आखिर तुमने इस वायरस को बनाया ही क्यों था? तब यहाँ पे मिस्टर ली अपने बेटे जिंसू के बारे में बताते हैं कि उसकी इतनी बुरी हालत कर दी गई थी कि वो अपना हाथ काटने तक के लिए तैयार हो गया था। मैंने जब यही शिकायत प्रिंसिपल से की गई और सारे पेरेंट्स को बुलाया गया तो सभी लोगों ने इस बातों को मजाक में उड़ा दिया। सारे बच्चे बोलते हैं कि बच्चों के बीच में तो मजाक चलता है, लेकिन जिंसू के ऊपर किसी ने भी सीरियस नोट पे ध्यान नहीं दिया। मिस्टर ली ने प्रिंसिपल से भी जाके बात की, लेकिन प्रिंसिपल ने कहा कि पुलिस तक जाने की कोई जरूरत नहीं है, बच्चे तो मजाक मस्ती करते रहते हैं, इसमें किसी को सीरियस होने की कहाँ जरूरत है। ऊपर से मिस्टर ली की प्रोफेशन के बारे में भी बोल दिया गया था कि आपको तो एक यूनिवर्सिटी से बाहर भी निकाल दिया गया है। इसका मतलब था कि मिस्टर ली की कोई मदद नहीं कर रहा था। मिस्टर ली ने जिंसू को स्कूल से भी निकलवा दिया था, लेकिन इंसू और उसके साथ वाले स्टूडेंट ने जिंसू का पीछा नहीं छोड़ा था। एक रात जिंसू जब अपने घर आता है लौट के रोता हुआ, तब मिस्टर ली काफी गुस्से में थे और जिंसू को कहते हैं कि अब तो तुम्हें फाइट बैक करना ही पड़ेगा। उसी के बाद जिंसू ने सुसाइड करने के बारे में सोचा, जिसके बाद मिस्टर ली खुद को नहीं रोक पाए और उन्होंने अपने बेटे के अंदर यही वायरस इंजेक्ट कर दिया। डिटेक्टिव यहाँ मिस्टर ली के ऊपर बहुत गुस्सा करते हैं कि आखिर इन चीजों को ठीक कैसे किया जा सकता है। मिस्टर ली इसके बारे में कुछ नहीं बताते और अपना पास्ट एक्सपीरियंस बताते हैं। 46 डेज हो चुके थे जब मिस्टर ली का बेटा जिंसू और उनकी वाइफ ज़ॉम्बी बने हुए थे, इन्हें ठीक नहीं किया जा सकता था। डिटेक्टिव यहाँ मिस्टर ली को बताते हैं कि इस जगह को जल्दी खाली किया जाने वाला है, तो जल्दी यहाँ से बाहर चलो। लेकिन यहाँ बाहर आने के बाद में भी माहौल अच्छा नहीं था। यहाँ पे भी ज़ॉम्बी ने अटैक करना शुरू कर दिया था। मिस्टर ली पहले तो रूम के अंदर ही थे, लेकिन वो जब बाहर आके देखते हैं तो पहले हंसते हैं कि जिन लोगों ने भी उसके बेटे के साथ अच्छा नहीं किया उसके साथ में अब सारे लोग इस वायरस के चपेट में आ चुके हैं। उसके बाद फाइनली मिस्टर ली ने सोच लिया था कि उसे अब अपनी गलती को सुधारना चाहिए। वो डिटेक्टिव को बताता है कि तुम्हें एंटीडोट लेने के लिए हाइसन स्कूल में जाना पड़ेगा, साइंस लैब के अंदर मेरा लैपटॉप पड़ा है जिसके अंदर तुम्हें एंटीडोट मिल जाएगा। और उसके बाद मिस्टर ली सारे ज़ॉम्बी को अपने ऊपर ले लेते हैं ताकि डिटेक्टिव यहाँ से भाग सके। और अब सिर्फ डिटेक्टिव ही ऐसे थे जिन्हें पता था कि एंटीडोट कहाँ मिल सकता है। देखते ही देखते मिस्टर ली जिन्होंने खुद इस वायरस को बनाया था वो भी इसे नहीं रोक पाए और एक ज़ॉम्बी में बदल गए। बाहर जाके डिटेक्टिव हर जगह से इधर उधर बचने की कोशिश करते हैं। तभी डिटेक्टिव को एक पुलिस वाला मिलता है जो कि अभी तक इन्फेक्टेड नहीं था। इसी कारण वो पुलिस वाले को अपने साथ लेके हाइसन स्कूल की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे अब अगली सुबह हो चुकी थी, जहाँ उठते ही सबसे पहले स्टूडेंट नीचे पार्क के अंदर देखते हैं, लेकिन अभी भी कोई रेस्क्यू टीम नहीं पहुंची थी इन्हें बचाने के लिए। यहाँ पे मुजीन और एथलीट भी देखते हैं कि अब तो हमें बाहर निकलना ही पड़ेगा, हमें बचाने के लिए कोई नहीं आने वाला। तो एथलीट सबसे पहले यही बोलती है कि हमें पहले सेकंड फ्लोर पे जाना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे मेरा भाई है। जहाँ पे मुजिन बोलती है कि तुम्हारा भाई भी अब तक ज़ॉम्बी बन चुका होगा, इसी कारण हमें यहाँ से सीधा भागना चाहिए। लेकिन एथलीट बोलती है कि तुम्हें अगर हमारे साथ चलना है तो पहले सेकंड फ्लोर पे चलना पड़ेगा।
दूसरी तरफ बाकी क्लासरूम में बैठे सारे बच्चे यही सोचते हैं कि अब आखिर ये बाहर निकलने के लिए क्या कर सकते हैं। तब इनके पास आइडिया आता है कि वापस से हमें एक बार इमरजेंसी कॉल करना चाहिए। शायद सबको लग रहा हो कि इस स्कूल में कोई बचा ही नहीं है। जहाँ पे सुयोग बोलता है कि हमारे सबके फोन टीचर ने रख लिए थे, अब हमें उसी रूम में जाना पड़ेगा और एक फोन को लेना पड़ेगा। जिसके बाद में सान तैयार हो जाता है और वहाँ से खुद ही निकल पड़ता है। जिसके बाद सुयोग भी सान की हेल्प करने के लिए साथ साथ ही जाता है। दूसरी तरफ हम टेरेस वाला सीन देखते हैं, जहाँ पे ये लड़की अभी जोर जोर से रोने लगती है क्योंकि इस लड़के ने इस लड़की को नहीं बताया था कि इस लड़की की न्यूड वीडियो शेड्यूल की गई है, वो भी अगली सुबह नौ बजे तक की। ये लड़की कहती है कि अगर तुम मुझे पहले बता देते तो शायद मैं सारे फोन्स को तोड़ देती। ये लड़की इस लड़की को बोलती है कि अब तुम्हें मेरे साथ में चलना पड़ेगा मेरी हेल्प के लिए। लड़का साफ मना कर देता है कि नीचे जाना बहुत ज्यादा खतरनाक होगा, वैसे भी इस टाइम पे कौन तुम्हारा वीडियो देखने के लिए बैठा होगा। लेकिन ये लड़की इस लड़के को ही उल्टा सीधा बोल देती है कि ना तो तुम्हें जीने की इच्छा है ना ही तुम्हें मरने की इच्छा है। और उसके बाद में ये लड़की फोन को ढूंढने के लिए अकेली ही निकल पड़ती है। यहाँ पे सान और सुयोग विंडो से होते हुए आगे की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन हर विंडो के अंदर इन्हें ज़ॉम्बी दिख रहे थे। इसी के कारण ये लटकते हुए क्लास टीचर रूम के अंदर पहुंच जाते हैं, लेकिन इसके अंदर भी अभी ज़ॉम्बी थे। हम उसी लड़की को देखते हैं जो कि टेरेस से नीचे उतरी थी। देखते ही देखते इस लड़की के ऊपर भी सभी ज़ॉम्बी ने अटैक कर दिया था, लेकिन फिर भी ये लड़की अभी पूरी तरीके से ज़ॉम्बी नहीं बनी थी, इसमें अभी भी होश था। इसी कारण ये फोन ढूंढने के लिए निकल पड़ती है। यहाँ पे सान और सुयोग अपनी जान बचाते हुए देखते हैं कि इधर उधर से कोई ज़ॉम्बी नहीं देख तो नहीं रहा। तभी इन्हें कुछ टूटने की आवाज आती है। हम देखते हैं कि ये लड़की जो कि इन्फेक्टेड हो रही है, लेकिन फिर भी ये अभी बैठ के सारे फोन तोड़ रही है। सान और सुयोग को कैसे भी करके बस एक फोन चाहिए था ताकि ये इमरजेंसी कॉल कर सके। एक फोन नीचे की तरफ गिरता है, लेकिन सान अपनी तरफ जैसे ही उस फोन को खींचता है कि तभी इस लड़की की नजर इन दोनों पे पड़ जाती है और वो कहती है कि मैं तुम लोगों को मार दूंगी, मैं एक भी फोन को नहीं रहने दूंगी। सान यहाँ पे दूसरा फोन देखता है जो कि चल रहा हो और वो सुयोग को कहता है कि तुम यहाँ से निकल जाओ, मैं तुम्हें सीधा ऊपर ही मिलूंगा। दूसरी तरफ इंसू यहाँ पे प्रिंसिपल के साथ में बैठा था। प्रिंसिपल यहाँ पे अपनी कार की चाबी इंसू को देता है और बोलता है कि जल्दी जाओ और मेरी कार लेके आओ। इंसू कहता है कि आप ऑर्डर किसको दे रहे हैं, अब तो ये पूरा का पूरा स्कूल मेरा है, आप मेरे लिए कार लेके आइए या फिर आप मेरे साथ चलिए। प्रिंसिपल कहता है कि मैं तुम्हें स्कूल से निकाल दूंगा, लेकिन इंसू यहाँ पे बहुत ज्यादा वाइल्ड हो रखा था। वो प्रिंसिपल को ही कहता है कि मैं आपको ही मार दूंगा। जिसके बाद सीन शिफ्ट हो जाता है ऑन्जो के फादर वाली टीम पे। यहाँ पॉलिटिशियंस और बाकी सभी को सिखाया गया था कि अगर आप लोग बाहर निकले तो आपको क्या क्या करना है। ये लोग इमरजेंसी वाटर पाइप को निकालते हैं और इसी के साथ में सारे ज़ॉम्बी को अलमारियों की मदद से दूर रखने की कोशिश करते हैं। जैसे ही वाटर पाइप चालू होता है तो ऑन्जो के फादर इन सारे ज़ॉम्बियों को अपने से दूर रखते हैं और सभी को कहते हैं कि स्टेयर की मदद से टेरेस पे जाने की कोशिश करिए, क्योंकि इस टाइम तक एक रेस्क्यू चॉपर आने वाला था इन सभी को बचाने के लिए। ये लोग दरवाजे को बंद भी करते हैं, लेकिन काफी सारे ज़ॉम्बी होने के कारण ये दरवाजा भी जल्दी टूटने वाला था। ऊपर से एक आदमी वापस नीचे आता और ऑन्जो के फादर को बोलता है कि ऊपर टेरेस के दरवाजे पे तो लॉक लगा है। ऑन्जो के फादर के साथ में जो एक दूसरा रेस्क्यू टीम वाला था वो ऊपर जाता है और जाके लॉक को तोड़ता है। सभी लोग ऊपर जा चुके थे, आखिर में ऑन्जो के फादर बचे थे जो कि सारे ज़ॉम्बीज को नीचे रखने की कोशिश कर रहे थे।
दरवाजा खुलने के बाद सभी लोग टेरेस पे पहुंच चुके थे, लेकिन ये रेस्क्यू टीम वाला बंदा अभी भी ऑन्जो के फादर का वेट कर रहा था। आखिर के अंदर ऑन्जो के फादर सिर्फ अकेले ऊपर की तरफ आते हैं। फाइनली ये लोग टेरेस की तरफ पहुंच चुके थे। रेस्क्यू चॉपर भी इन लोगों को देख चुका था कि ये लोग कहाँ खड़े हैं। यहाँ पे सान के हाथ में फोन आ चुका था, लेकिन अभी भी वो भाग ही रहा था। गार्डन से क्लासरूम, क्लासरूम से वापस स्कूल के अंदर, और अब वो फाइनली जिस रूम के अंदर पहुंचा था उस रूम के अंदर इंसू और प्रिंसिपल थे। इंसू ने यहाँ पे प्रिंसिपल के हाथ तक बांध दिए थे। सान यहाँ पे वीडियो कैमरा चालू कर देता है और उसके बाद बताता है कि तुम कब तक लोगों को परेशान करते रहोगे। प्रिंसिपल सान को कहता है कि इसे जल्दी करो, मेरे हाथ छुड़वाओ। लेकिन इंसू मानो पागल हो चुका था। वो सान की ही तरफ आगे बढ़ता हुआ आता है और कहता है कि तू क्या करेगा ये बता, तू मुझे फोन दे। और वो सान के सामने ही प्रिंसिपल को जान से मार देता है, जिसके बाद सान बहुत बुरी तरीके से डर जाता है और सान को लगता है कि मैं बाहर ही चला जाऊं, नहीं तो इंसू ही मुझे मार देगा। यहाँ इंसू सान के पीछे भागता है फोन लेने के लिए, लेकिन बाहर जाते ही इन्हें हर तरफ ज़ॉम्बी मिलते हैं। इंसू यहाँ पे सान के ऊपर चाकू फेंक के मारता है और इसी के साथ में गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे अभी तक सभी लोग वेट कर रहे थे कि कोई भी रेस्क्यू टीम आके उन्हें रेस्क्यू कर लेगी, लेकिन अब तक इनके पास कोई भी नहीं पहुंचा था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फिफ्थ की शुरुआत होती है, जहां पे हम मिजिन वाले ग्रुप को देखते हैं। आर्चरी वाली गर्ल अपने भाई को ढूंढते हुए फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पे पहुंचती है। ये लोग ज़ॉम्बी से फाइट करते हुए आगे बढ़ते हैं, लेकिन फिर भी इस गर्ल को अपना भाई नहीं मिलता है। जिसके बाद सीन क्लासरूम में शिफ्ट होता है। सभी लोग अब ये वेट कर रहे थे कि हमें रेस्क्यू करने के लिए अब कोई होप नहीं बची, अब यहाँ से या तो हमें खुद निकलना पड़ेगा या फिर हम खुद भी ज़ॉम्बी बन जाएंगे। इधर दूसरी तरफ पॉलिटिशियन, जिसे कि ऑन्जो के फादर ने बचा लिया था, यहाँ पे हेलीकॉप्टर आके इन सभी को अपने साथ ले जाता है। यहाँ हम प्रेसिडेंट की मॉम को देखते हैं, जिन्हें अब सिटी की सारी न्यूज मिलती जाती है कि कैसे ज़ॉम्बी ने पूरे शहर को खत्म कर दिया है। हर जगह कॉन्फ्रेंस होती है, इसी के साथ में मार्केट गिरता जाता है। शेयर्स पूरी तरीके से डूब चुके थे, यानी कि कोरिया की हालत बद से बदतर होती जा रही थी। कुछ लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे कि कोरिया में रहने वाले लोग हमारे सिटी में एंटर नहीं करेंगे। इसका रीजन ये था कि दूसरे सिटी में रहने वाले लोग भी इन्फेक्टेड हो जाएंगे। उन्हें ये लग रहा था कि छूने से ये वायरस फैलता जा रहा है। जहां दुनिया सीरियस होती जा रही थी, वहीं पे कुछ लड़कों ने इस चीज को मजाक बना लिया था और देखते ही देखते लोगों को डरा के ट्रेन में इसके वीडियो क्लिप्स भी निकालने स्टार्ट किए। एक बड़ी कॉन्फ्रेंस मीटिंग होती है जहां पे डिसाइड किया जाता है कि अब इन्हें आगे क्या करना है। फोर्स को तो इन्होंने ऑलरेडी काम पे लगा रखा है, लेकिन सोशल मीडिया को ये लोग कैसे कंट्रोल करेंगे। क्लासरूम में यहाँ ऑन्जो अभी भी वेट कर रही थी कि सान और सुयोग साथ में आएंगे, लेकिन सुयोग जब अकेला आता है तो ऑन्जो पूछती है कि अब आखिर सान कहाँ रह गया। यहाँ हम सान को देखते हैं जो कि इंसू से भाग रहा था। ये दोनों ही लाइब्रेरी में पहुंच जाते हैं। लाइब्रेरी में अभी भी एक लड़का ऐसा था जो कि इन्फेक्टेड नहीं था। यहाँ सान और इंसू दोनों ही ऊपर चढ़ने की कोशिश करते हैं। ये लड़का पहले सान को नीचे गिराता है, लेकिन उसके बाद इंसू कहाँ एक अच्छा लड़का था, वो इस लड़के को नीचे गिरा देता है। और अब इंसू सान के पीछे पड़ जाता है कि ला मुझे चुपचाप से फोन दे दे, फोन के अंदर जो तूने वीडियो बनाया है उसे डिलीट कर दे, नहीं तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। सान कहता है कि तू बहुत बुरा लड़का है और तेरी असलियत मैं सबके सामने ला के रहूंगा। जिसके बाद इन दोनों के बीच फाइट होती है।
इंसू अब इस पोजीशन के अंदर था कि वो सान को नीचे गिराने ही वाला था, लेकिन इसके बदले सान पलट जाता है और इंसू नीचे गिर जाता है, लेकिन फिर भी इंसू बच चुका था, जिसके बाद तो अब सान के हाथ में जो मोबाइल फोन था उसी से वो इंसू की आंख फोड़ देता है और अपनी जान बचा के आगे की तरफ भागने लगता है। यहाँ हम उस लड़की को भी देखते हैं जो कि टेरेस पे इतने टाइम से थी। उस लड़की को भी ज़ॉम्बी ने बाइट किया था, लेकिन फिर भी वो पूरी तरीके से इन्फेक्टेड नहीं हुई थी। यहाँ सान जब अपनी जान बचाने के लिए बुक शेल्फ के ऊपर भागने लगता है तो एक टाइम ऐसा आता है कि वो नीचे गिर जाता है और इन बुक शेल्फ के अंदर ही दब जाता है। उसके बावजूद भी कैसे तैसे वो अपनी जान बचा के बाहर निकलता है और उसके बाद वाटर पाइपलाइंस के अंदर बैठ जाता है। यहाँ पे हम मिजन के ग्रुप को देखते हैं। ये लोग अपनी जान बचा के फर्स्ट एड रूम में पहुंच जाते हैं। इन्हें कंप्यूटर दिखने पे लगता है कि शायद हम किसी से कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ का सारा इंटरनेट और इमरजेंसी लाइंस बंद कर रखी थी। सान के पास जो फोन था उसके अंदर भी बैटरी काफी कम थी। दूसरी तरफ हम एक कॉन्फ्रेंस के अंदर मेजर को बोलते हुए सुनते हैं कि सोशल मीडिया पे प्रैंक्स को रोकने के लिए इन्होंने सारी इमरजेंसी लाइंस को क्लोज कर दिया है। यही कारण था कि सान अब इस फोन से इमरजेंसी कॉल भी नहीं कर पा रहा था। सान इस कंडीशन में था कि वो ना तो यहाँ से बाहर निकल सकता था, ना ही किसी से हेल्प ले सकता था। इधर क्लासरूम के अंदर दो लड़कियां बैठ के बात करने लगती है कि ओंजो और सान डेट किया करते थे। इसी कारण सुयोग यहाँ पे ओंजो के पास जाता है और कहता है कि मुझे बहुत बुरा लगा, मुझे सान को अकेले छोड़ के आना ही नहीं चाहिए था, काश मैं उसे अपने साथ ही ले आता। ओंजो को लगता है कि वो अब सान को नहीं खो सकती है, पहले ही उसकी एक दोस्त उससे दूर जा चुकी है। इसी कारण वो क्लासरूम में बैठे एक लड़के से कहती है कि तुमने ड्रोन बनाया था ना, उसके कुछ पार्ट्स बाकी थे, तो वो सारे क्या हमें साइंस लैब में मिल सकते हैं? जहाँ पे प्रेसिडेंट कहती है कि वो अगर तुम्हें मिल भी जाएगा तो इससे फायदा क्या होगा। ओंजो कहती है कि फायदा तो कुछ भी नहीं होगा, लेकिन बस मुझे इस चीज की तसल्ली हो जाएगी कि इस टाइम पे सान जिंदा भी है या वो भी ज़ॉम्बी बन चुका है। आपस में सभी लोग डिसाइड करते हैं कि ऊपर साइंस लैब तक जाएगा कौन। ओंजो के साथ में एक लड़का तैयार हो जाता है क्योंकि उसे ही पता था कि ड्रोन में जोड़ने की बाकी चीजें कहाँ रखी हुई है। आखिर में ओंजो के साथ एक लड़का साइंस लैब के लिए निकल पड़ते हैं। यहीं पे दो लड़कियां बात करती है कि अभी उनके पेरेंट्स इस टाइम पे क्या कर रहे होंगे, लेकिन असल के अंदर तो इस शहर में कोई बचा ही नहीं है जो कि ज़ॉम्बी बना हो। जिसके बाद हम डिटेक्टिव और पुलिसमैन को देखते हैं। ये लोग भी अब अपनी जान बचा रहे थे और इनका मेन मिशन स्कूल तक पहुंचना था एंटीडोट लेने के लिए। इन्हें एक कार दिखाई देती है, लेकिन ये लोग कार को नहीं चला पाते, इसी कारण भागते हुए पहुंच जाते एक रेस्टोरेंट के अंदर और ये रेस्टोरेंट था सान का, जहाँ पे इनका वेलकम ऑलरेडी एक हाथ बंधी हुई ज़ॉम्बी करती है। कुछ ही देर के अंदर उस पुलिस वाले को दिखाई देता है कि यहाँ तो एक छोटा सा बच्चा भी है। डिटेक्टिव आगे जाता है और उस बच्चे की तरफ देखता है कि ये बच्चा अभी तक ज़ॉम्बी नहीं बना है, बल्कि इन्फेक्टेड भी नहीं है और ये बच्चा बहुत जोर से रो रहा है, ऊपर से डिहाइड्रेट भी हो चुका है। वो पुलिस वाले को जाके फ्रिज में से दूध लाने के लिए बोलता है। हम यहाँ ओंजो को देखते हैं जो कि इस टाइम पे साइंस लैब में थी। हमें एक सीन दिखाया जाता है कि वो ही व्हाइट कलर का चूहा जिसने कि अब तक सभी को ज़ॉम्बी बना दिया था, वो ओंजो के पैर पे चढ़ रहा था। अब आखिर उसने ओंजो को बाइट किया या नहीं किया ये तो हमें आगे पता चलेगा। प्रेसिडेंट और सुयोग यहाँ पे अभी भी वेट कर रहे थे।
जहाँ पे ये दोनों अकेले ही साथ खड़े थे और एक दूसरे की केयर करते हुए बातें कर रहे थे। दूसरी तरफ सान यहाँ पे बड़ी मुसीबत में फंसा हुआ था, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अगर वो शोर करेगा, दरवाजा खोलेगा तो फिर भी ज़ॉम्बी उसके ऊपर अटैक करेंगे। देखते ही देखते सान को सारा फ्लैशबैक आने लगता है और आखिरकार वो सारे हिम्मत जुटा के नीचे तक पहुंचता है और दरवाजे को जोर से धक्का मारता है। उसके पीछे ज़ॉम्बी पड़ते भी हैं लेकिन फिर भी वो वहाँ से भाग निकलता है। आखिरकार ऑन्जो और उसके साथ एक लड़का वापस से क्लासरूम में पहुंच जाते हैं सारी चीजें लेके। ये लोग ड्रोन को भी बना चुके थे और उसके ऊपर एक हेल्प का नोट लिख देते हैं। ऑन्जो इसे फ्लाई करने के लिए बोलती है। ये ड्रोन जैसे जैसे आगे बढ़ता है तो क्लास में बैठे सारे बच्चों को पता चलता है कि स्कूल के अंदर कोई भी नहीं बचा है, हर तरफ ज़ॉम्बी घूम रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ हम मिजिन को देखते हैं और अब इसे भी लगता है कि शायद अब हमें यहाँ से भाग निकल जाना चाहिए और इस एथलीट के भाई को नहीं ढूंढना चाहिए। तभी यहाँ पे ये एथलीट बोलती है कि हमें आर्चरी रूम में जाना चाहिए, वहाँ पे एक ऐसा इमरजेंसी फोन रखा है जिसमें नेटवर्क की कोई जरूरत नहीं है, वो सीधा मिलिट्री के पास जाएगा। इसी के कारण ये चारों फर्स्ट फ्लोर से जंप करने के बारे में सोचते हैं। चारों इस रूम से बाहर निकलते हैं और एक दूसरे को कवर करते हुए फर्स्ट फ्लोर से नीचे जंप मारते हैं। आखिर में ये एथलीट गर्ल एक ज़ॉम्बी को हिट करते हुए निकलती है। यहाँ पे जब ड्रोन चल रहा था तो इन्हें बहुत सारे ज़ॉम्बी दिखते हैं, लेकिन तभी एक लड़के का ध्यान इस एरो पे जाता है और वो कहता है कि जरा इसे जूम करो, आखिर ये एरो इस ज़ॉम्बी के अंदर लगा कैसे। तब हमें पता चलता है कि एथलीट गर्ल और ये लड़का आपस में भाई बहन है। ये एथलीट गर्ल अपने भाई को ढूंढ रही है और इस लड़की को भी पता चल जाता है कि इसकी बहन भी अभी तक जिंदा है। कुछ दूर आगे जाने के बाद ये ड्रोन इन्हें ये भी दिखा देता है कि सान भी अभी तक नहीं मरा है, वो जिंदा है और ज़ॉम्बी नहीं बना है। अब जब इनके पास सारी क्लियरिटी थी तो इन्होंने सोचा कि इस ड्रोन को थोड़ा बाहर भी लेके जाना चाहिए, क्या पता कोई भी हमें देख ले। लेकिन बाहर जाने के बाद हाल तो और खराब थे, हर जगह गाड़ियों का एक्सीडेंट हो रखा था। तभी इनमें से एक लड़की को अपने पेरेंट्स की गाड़ी दिखाई देती है। सब लोग कहते हैं कि हो सकता है कि ये गाड़ी खाली हो, तुम्हारे पेरेंट्स इसमें ना हो। लेकिन आगे जाने के बाद ड्रोन के थ्रू जो इमेज आती है उसी के कारण ये लड़की जोर जोर से रोने लगती है, क्योंकि इस लड़की के पेरेंट्स जो कि इस गाड़ी में बैठे थे वो भी इन्फेक्टेड हो चुके थे। यहाँ हम पॉलिटिशियन को देखते हैं जो कि फाइनली रेस्क्यू होके उतर चुके थे। ये एक क्वारंटाइन सेंटर था, लेकिन यहाँ की सिक्योरिटी बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट थी। कोई भी इन्हें पॉलिटिशियन नहीं मान रहा था और ना ही कोई वीआईपी ट्रीटमेंट दे रहा था। इन्हें एक रूम में रख दिया गया और जब तक इनका टेस्ट नहीं होता तब तक इन्हें दूसरी जगह पे नहीं ट्रांसफर किया जाएगा। जिसके बाद हम लाइब्रेरी का सीन देखते हैं जहाँ पे इस टाइम पे इंसू था। हालांकि इस टाइम तक इंसू को भी एक ज़ॉम्बी बन जाना चाहिए था, लेकिन फिर भी वो ज़ॉम्बी क्यों नहीं बना। सारे के सारे ज़ॉम्बी उसको मारने के लिए, बाइट करने के लिए आते हैं, लेकिन उसे स्मेल करके वापस से पीछे हट जाते हैं। इंसू अपने आप को देखता है और उसे कुछ समझ नहीं आता कि वो आखिर इन्फेक्टेड है भी या नहीं है। और तब जाके हमें मिस्टर ली की वापस से एक डॉक्यूमेंट्री दिखाई जाती है। मिस्टर ली का कहना था कि कुछ वायरस ऐसे भी होते हैं जो कि बॉडी में एंटर करने के बाद उसी के जैसे बन जाते हैं। हालांकि वो ज़ॉम्बी तो है लेकिन बिहेव वो इंसानों के जैसा करेगा। इस वायरस को बनाने का कॉन्सेप्ट यही था कि जो कमजोर इंसान है, जो डरे हुए इंसान है, वो स्ट्रॉन्ग बन जाए, लेकिन जो इंसान ऑलरेडी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और ऑलरेडी बुरे हैं तो वो और कितना बुरे बनेंगे। इसी कारण ये वायरस इन्हीं की बॉडी में इन्हीं के बिहेव जैसा बन के रह जाता है। सान इस टाइम तक तो सेफ था, लेकिन इंसू को जब होश आता है और उसे पता चलता है कि कोई भी ज़ॉम्बी उसके आसपास नहीं आ रहा है और इसी के साथ में वो होश में भी है। तो वो खुद के कपड़े बदलता है और सान से बदला लेने के लिए वहाँ से तेजी से भागने लगता है। और इसी के साथ ये शानदार एपिसोड गाइस यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे इंसू अब सान के पीछे पड़ चुका है और अब वो चाहता था कि वो सान को किसी भी सूरत में ढूंढ निकाले। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सिक्स की शुरुआत होती है, जहां पर हम सबसे पहले मिस्टर ली की बायोग्राफी देखते हैं। मिस्टर ली ने काफी दिन निकाल दिए थे ज़ॉम्बी की स्टडीज पे और अब उन्होंने ये ठान लिया था कि वो एंटीवायरस ढूंढ के ही रहेंगे। और हम देखते हैं कि मिस्टर ली यहाँ पे एंटीवायरस के सारे इंग्रेडिएंट्स लिख रहे थे। इसी के साथ में जो लड़का टेरिस पे बैठा था वो हेलीकॉप्टर से हेल्प मांगने की कोशिश करता है और कुछ साइन बनाता है। इसी के साथ हम उस लड़की को देखते हैं जो कि इन्फेक्टेड हो चुकी थी, लेकिन इस टाइम तक पूरी तरीके से ज़ॉम्बी नहीं बनी थी। मिस्टर ली की एक थ्योरी के अकॉर्डिंग कुछ ज़ॉम्बी ऐसे भी होते हैं जो कि इन्फेक्टेड होने के बावजूद भी ज़ॉम्बी नहीं बनते हैं। यहाँ मिजीन वाली सारी टीम निकल के आर्चरी रूम की तरफ भागने लगती है। यहाँ हम क्लासरूम का भी सीन देखते हैं जहाँ पे अभी तक सब एक साथ ही बैठे थे, जहाँ किसी के पास कोई होप नहीं थी। और इसी के साथ सान को भी देखते हैं जो कि खुद को बचाने के लिए एक ज़ॉम्बी के सर पे मारने वाला था। यहाँ सान को एक कैमरा भी मिलता है और इसी के साथ इस एपिसोड में एक ट्विस्ट और आता है कि पिंक गर्ल हमें वापस से दिखाई देती है। इसका मतलब है कि उसने फिर से खुद की जान बचा ली थी और इसी के साथ वो इस टाइम सेफ भी है। लास्ट एपिसोड में जब हमने देखा था कि एक लड़की को खुद के पेरेंट्स के बारे में पता चला तो इसी कारण वो लड़की अब बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है और अब वो जीने की सारी उम्मीद छोड़ चुकी थी। इसी कारण वो विंडो से बाहर निकलती है जंप करने के लिए। सारे के सारे फ्रेंड्स उसे रोकते हैं और कहते हैं कि यहाँ पे किसी की भी फैमिली अभी सेफ नहीं है, हमें भी नहीं पता कि हमारे फैमिली वाले हैं या नहीं है। ये लड़की बोलती है कि तुम्हारे पास एटलीस्ट होप है, मेरे पास तो होप भी नहीं है, मेरे पेरेंट्स मेरे आंखों के सामने ज़ॉम्बी बन चुके हैं। ऑन्जो इस लड़की को अपने साथ ले जाती है दूसरे रूम के अंदर और ये दोनों बात करने लगते हैं, जहाँ पे ये दोनों यही फाइनल करते हैं कि हम दोनों को एक साथ रहना चाहिए, हमारे पास हमारी फैमिली की कोई होप नहीं है। जब ये लड़की जोर जोर से रो रही थी तो टेबल पे एकदम से ये हेड डाउन कर लेती है और तभी यहाँ का माइक स्टार्ट हो जाता है। बाहर बैठे सारे बच्चे माइक की आवाज सुनते हैं और तभी यहाँ पे नामारा प्रेसिडेंट को एक आइडिया सूझता है। वो टेबल पे सबसे पहले एक चार्ट ड्रॉ करती है और बताती है कि अगर हम स्पीकर्स को ऑन कर दे तो सारे ज़ॉम्बी आवाजों को सुन के उसी की तरफ डिस्ट्रैक्ट होते जाएंगे और हम पीछे के रास्ते से सान तक पहुंच जाएंगे। लेकिन इनके पास प्ले करने के लिए कुछ भी नहीं था। एक ऐसी सीडी पड़ी थी जिसके बारे में ये भी नहीं पता था कि वो चलेगी भी या नहीं चलेगी। सबसे पहले ये रिकॉर्डिंग रूम में जाके माइक को ऑन करते हैं और कोशिश करते हैं कि बस ये हर जगह पे आवाज पहुंचा सके और होता भी ऐसा ही है। सान इनकी आवाज सुन लेता है। सुयोग यहाँ पे सान को कहता है कि हम तुझे लेने के लिए आ रहे हैं, तो जहाँ पर भी है बस वहीं पे रहना। लेकिन सान जोर जोर से चिल्लाता है कि यहाँ आने की जरूरत नहीं है, बहुत खतरा है बाहर। लेकिन सान की आवाज इन तक नहीं पहुंच रही थी। आखिर में ऑन्जो बोलती है कि सान तू जहाँ पर भी है बस वहीं पे रहना, इस बार हमारी बात मान लेना। सान रूम से बाहर जाता जाता वहीं पे रुक जाता है। ये सारी बात इंसू भी सुन लेता है कि रूम से बाहर सभी लोग निकल चुके हैं सान को ढूंढने के लिए। म्यूजिक स्टार्ट होने के बाद ज़ॉम्बी सारे एक तरफ हो जाते हैं, लेकिन फिर भी एक ज़ॉम्बी ऐसा था जो कि इनके क्लासरूम के बिल्कुल बाहर ही खड़ा था। ये लोग कैसे तैसे करके दबे पांव क्लासरूम से बाहर निकलते हैं, लेकिन फिर भी इनसे बाय चांस थोड़ी बहुत आवाज हो जाती है और देखते ही देखते वापस से पूरी ज़ॉम्बी टीम इनके पीछे पड़ जाती है। आखिरी में सुयोग बचता है। सुयोग सभी को आगे भेजकर कहता है कि मैं तुम्हें आगे मिलूंगा, इससे मैं निपट लूंगा। सुयोग इस ज़ॉम्बी से अच्छी खासी फाइट करता है और तभी हम देखते हैं कि इंसू यहाँ पे पहुंच जाता है और इस ज़ॉम्बी को मार देता है। सुयोग को लगता है कि इंसू अभी तक इन्फेक्टेड नहीं है, लेकिन इंसू यहाँ पे सुयोग से सान का पता पूछता है कि सान इस टाइम कहाँ मिलेगा। सुयोग बताता है कि सान के बारे में मुझे कुछ नहीं पता और तुम उसे कुछ भी नहीं करोगे। इंसू गुस्से में आता है और सुयोग से ही फाइट करने लग जाता है, जिसके बाद इनकी बहुत गंदी वाली फाइट होती है। सुयोग को बचाने के लिए यहाँ पे नामारा पहुंच जाती है, लेकिन कुछ भी हो इंसू अभी ज़ॉम्बी से इन्फेक्टेड हो रखा था और नामारा को उसने बाइट कर लिया था। सुयोग यहाँ पे इंसू को विंडो से धक्का तो दे देता है, लेकिन नामारा को नहीं बचा पाता। यहाँ सीन शिफ्ट मिजिन के ग्रुप पे होता है, जो कि आर्चरी रूम की तरफ भाग रहे थे। यहाँ अंदर जाने के बाद पता चलता है कि मिजिन के फ्रेंड को एक नाइफ लग चुका है और वो काफी ज्यादा इंजर्ड भी है। यहाँ पे एथलीट कॉल करने की कोशिश करती है, लेकिन इमरजेंसी कॉल की लाइंस भी काट दी गई थी। बाकी सभी लोग मिलकर सान तक पहुंच चुके थे, जिसके बाद में सान सबसे पहले ऑन्जो को देखने के लिए भागता है। हम देखते हैं कि पिंक गर्ल अभी भी निकल के बाहर नहीं आई थी। अब यहाँ पे ऑन्जो को पता चलता है कि सुयोग फिर से पीछे रह गया है, लेकिन कुछ ही देर के अंदर सुयोग नामारा के साथ रूम में एंटर करता है। यहाँ पे एक लड़की को नामारा का हाथ दिखाई देता है, जहाँ पे इन सबको पता चल जाता है कि नामारा इन्फेक्टेड हो चुकी है, उसे ज़ॉम्बी ने बाइट किया है, यानी कि कुछ ही देर के अंदर वो भी ज़ॉम्बी में बदल जाएगी। सीन शिफ्ट होता है क्वारंटाइन सेंटर में। यहाँ पे हमें रियलिटी दिखाई जाती है कि किस तरीके से एक लोग इतने छोटे से क्वारंटाइन सेंटर के अंदर थे, जहाँ पे अभी सारी फैसिलिटीज अरेंज नहीं की गई थी। यहाँ पे लोग वॉशरूम के लिए लड़ रहे थे और इसी के साथ में खाना भी लोगों के लिए प्रॉपर नहीं पहुंचा था। इवन डॉक्टर्स को भी ये नहीं पता था कि बीमारी किस लेवल तक की है। ऑन्जो के फादर और पॉलिटिशियन आपस में बात करते हैं। ऑन्जो के फादर कहते हैं कि आप यहाँ से निकलने की कोशिश क्यों नहीं करती है, आपको यहाँ पे कुछ तो करना चाहिए। जहाँ पे पॉलिटिशियन कहती है कि मैं इस टाइम पे कुछ नहीं कर पा रही हूँ, इवन मैं खुद अंदर बैठी हूँ। ऑन्जो के फादर अब सोच चुके थे कि उन्हें किसी भी सूरत में बाहर जाना ही है अपनी बेटी को बचाने के लिए। इस टाइम पे यहाँ दो गार्ड आते हैं अंदर खाना लेकर। ऑन्जो के फादर गार्ड से पूछते हैं कि क्वारंटाइन सेंटर में हमें कितने दिनों के लिए रखा जाएगा, लेकिन गार्ड के पास इस चीज का कोई जवाब नहीं था। उसे तो लग रहा था कि शायद एक महीने तक यहाँ रखा जाएगा इन्हें। तब यहाँ पे ऑन्जो के फादर इसी गार्ड पे अटैक कर देते हैं और उसे वहीं पे गिरा देते हैं। ऑन्जो के फादर का रेस्क्यूअर फ्रेंड था, वो भी एक दूसरे गार्ड के ऊपर अटैक करता है। पॉलिटिशियन यहाँ पे कहती है कि ये तुमने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया है। ऑन्जो के फादर कहते हैं कि इस चीज को आप संभाल लीजिएगा, मुझे अभी बाहर जाना ज्यादा जरूरी है। ऑन्जो के फादर वही गार्ड की ड्रेस पहन के बाहर निकल जाते हैं। इधर दूसरी तरफ क्लासरूम में माहौल बहुत गर्म हो जाता है। सान को पहले ही नामारा नहीं पसंद थी, इसी कारण वो नामारा को रूम से बाहर निकालने के लिए बोलता है। यहाँ पे ऑन्जो और सुयोग मिलके नामारा को बचाना चाहते थे, लेकिन सान यहाँ पे किसी भी सूरत के अंदर नामारा को रूम से बाहर निकालना चाहता था। इन लोगों के बीच में आपस में झगड़ा हो जाता है, जिस बात से नामारा को भी बहुत बुरा लगता है। सान बार बार में यही कहता है कि अगर तुम्हें इंसू ने बाइट किया है तो इंसू को मेरी आंखों के सामने ज़ॉम्बियों ने फाइट किया था, यानी कि इंसू ज़ॉम्बी है। जहाँ पे सुयोग कहता है कि इंसू से तो अभी मैं भी फाइट करके आया था, लेकिन वो ज़ॉम्बी में नहीं बदला है। ऑन्जो कहती है कि तुम दोनों में से ही कोई झूठ नहीं बोल रहा है, लेकिन आखिर अगर इंसू ज़ॉम्बी नहीं बना तो फिर हो सकता है कि नामारा भी ज़ॉम्बी ना बने। यहाँ पे ये पिंक गर्ल रूम के अंदर से ये सारी बातें सुन रही थी। इधर सुयोग यहाँ पे नामारा का हाथ पकड़ लेता है और उसे जाने भी नहीं देता। नामारा बहुत इमोशनल हो जाती है और कहती है कि तुमने कभी मेरा नाम तक नहीं लिया है तो तुम मुझे रोक क्यों रहे हो? मैं खुद यहाँ पे विंडो के पास बैठ जाती हूँ, अगर कुछ भी हुआ तो मैं खुद ही यहाँ से जंप कर जाऊंगी। इसके बावजूद भी सुयोग उसे रोकता रहता है। सान अपने हाथ में स्टिक लेके ही खड़ा था। ऑन्जो से समझाने की कोशिश करती है तो सान उल्टा ऑन्जो को ही बोलता है कि तुम तो सुयोग को पसंद करती हो, बस यही रीजन है कि तुम नामारा को यहाँ से भेजना नहीं चाहती। दूसरी तरफ सीन आर्चरी रूम में शिफ्ट होता है, जहाँ पे मिजिन के फ्रेंड को फर्स्ट एड दिया जाता है। अब हालांकि इंसू तो इन्फेक्टेड था ही, लेकिन वो ज़ॉम्बी नहीं बदला था और नामारे भी पूरी तरीके से इन्फेक्टेड हो चुकी थी। वो धीरे धीरे करके ज़ॉम्बी में बदल रही थी और उसे इंसानों को खाने की इच्छा होने लगी थी। ये चीज सुयोग ने भी देख ली थी और तभी यहाँ पे एकदम से सान आ जाता है। यहाँ पे एक सीन में हमें इंसू भी दिखाया जाता है जो कि बुरी तरीके से बिल्डिंग से गिरा था, लेकिन फिर भी वो नहीं मरा। अब यहाँ पे सान सुयोग को कहता है कि देखो ये ज़ॉम्बी में बदल चुकी है, अब तो इसे दूर भेज दो। लेकिन तभी वहाँ पे नामारा होश में आ जाती है और वापस इंसानों में बदल जाती है। ऑन्जो यहाँ पे सान और सुयो को लड़ते हुए रोक देती है और कहती है कि पहले इसकी तरफ देखो तो सही, अगर ये ज़ॉम्बी होती तो अब तक ज़ॉम्बी में बदल जाती। अब तक जो भी ज़ॉम्बी बना है उन सबकी पूरी बॉडी ठंडी हो चुकी थी, नामारा की बॉडी गर्म ही है। लेकिन नामारा यहाँ पे बोलती है कि मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, मुझे इच्छा कर रही थी कि मैं सुयो को बाइट कर दूं, यानी कि कहीं ना कहीं मुझ में भी ज़ॉम्बी वाले सिम्टम्स हैं। जिसके बाद में ऑन्जो बोलती है कि मैंने मूवीज के अंदर देखा है कि अगर कुछ लोग ज़ॉम्बी बन भी जाते हैं तो वो ज़ॉम्बी के वायरस से इन्फेक्टेड होते हैं, वो ज़ॉम्बी पूरी तरीके से नहीं बनते बल्कि इंसानों के जैसे रहते हैं। क्योंकि सान और सुयोग दोनों सच बोल रहे हैं, झूठ कोई भी नहीं बोल रहा। क्लासरूम में एक लड़की बोलती है कि नामारा को यहाँ नहीं रहना चाहिए। आखिर में यहाँ पे सुयोग नामारा को अपने हाथ से बांध देता है ताकि नामारा को कोई कुछ भी ना कह सके। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है सान के रेस्टोरेंट के अंदर, जहाँ पे अभी डिटेक्टिव और पुलिस वाले बाहर जाने की पूरी प्लानिंग कर रहे थे। पुलिस वाला कहता है डिटेक्टिव से कि आप इस बच्चे का क्या करेंगे। तब हम देखते हैं कि डिटेक्टिव ने इस छोटे बच्चे को अपने पास में ही रख लिया था। इस बच्चे को ये लोग यहाँ छोड़ के नहीं जाना चाहते थे। ये लोग जैसे ही बाहर निकलते हैं और एक स्कूटी को चालू करने की कोशिश करते हैं, तभी इनके पास में बहुत सारे ज़ॉम्बी भाग के आते हैं और इसी के साथ में एक छोटी सी बच्ची भी आती है। इन लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता और ये वापस से इसी रेस्टोरेंट के अंदर पहुंच जाते हैं। छोटी बच्ची जोर जोर से रोती है और सामने की तरफ इशारा करती है, यानी कि इस बच्ची के माँ बाप भी अब ज़ॉम्बी में बदल चुके हैं। डिटेक्टिव बच्ची को चुप कराता है और अपने पास ही रख लेता है। इस समय डिटेक्टिव को कुछ समझ नहीं आता कि वो आगे बढ़े तो बढ़े कैसे। यहाँ अब काफी दिन निकल चुके थे जब इन स्टूडेंट्स ने ना तो कुछ खाया था ना ही कुछ पिया था और धीरे धीरे अब इन्हें भूख बहुत तेज लगती जा रही थी। यहाँ पे पिंक गर्ल जिस रूम के अंदर बैठी थी उस रूम के अंदर फ़ूड स्टोरेज था। वो अगर चाहती तो इन सभी लोगों को खाना और पीना दे सकती थी, लेकिन फिर भी वो चुपचाप बैठी रही। और बाय चांस इसी टाइम पे इस पिंक गर्ल के बारे में बात निकल के आती है। सभी लोग इस पिंक गर्ल को गालियाँ देने लगते हैं कि उस लड़की के कारण ही ये सारे ड्रामा शुरू हुआ, नहीं तो हम में से कोई भी ज़ॉम्बी नहीं बनता। जिसके बाद तो अब इस पिंक गर्ल ने गुस्से में आके रूम को लॉक कर दिया ताकि अंदर कोई भी न आ सके। यहाँ पे ऑन्जो के फादर इस क्वारंटाइन सेंटर से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। एक वॉल से वो जंप भी कर जाते हैं और उनका रेस्क्यूअर फ्रेंड कहता है कि आप मुझे भी अपने साथ लेके जाइए, लेकिन ऑन्जो के फादर वहाँ से अकेले ही निकलते जाते हैं। आगे जाके एक गार्ड उन्हें रोकता भी है तो ऑन्जो के फादर उस पर अटैक करते हैं और फिर आगे निकल जाते हैं। क्लासरूम में बैठे बच्चों को लगता है कि शायद इस रूम के अंदर हमें खाना मिलेगा, लेकिन लॉक होने के कारण वो रूम नहीं खुल पाता। इन लोगों के हाथ में एक हैंडी कैंप लग जाता है, जिसके बाद उस हैंडी कैंप में सभी धीरे धीरे करके अपने वीडियोस रिकॉर्ड करने लगते हैं कि शायद अगर हम ज़िंदा बचे या मारे जाए तो ये वीडियो सब तक पहुँच जाए कि हमें बचाने के लिए कोई भी नहीं आया था। एक टाइम ऐसा आता है जब भूख लगने के कारण इन्हीं स्टूडेंट में से एक स्टूडेंट दरवाजे को ज़ोर ज़ोर से मारने लगता है ताकि वो दरवाज़ा खुल जाए और देखते ही देखते ज़ॉम्बी आवाज़ के कारण इसी रूम के बाहर इकट्ठा हो जाते हैं। हार मान के इन्हें इस रूम पे गिव अप करना पड़ता है और इनके पास खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं था, जिसके बाद ये लोग अपने अपने वीडियोस रिकॉर्ड करते रहते हैं। यहाँ पे बारी अब ऑन्जो की थी और ऑन्जो अपने फादर को कहती है कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, मुझे पक्का बिलीव था कि आप हमें लेने के लिए ज़रूर आएँगे। दूसरी तरफ़ हम ऑन्जो के फादर को देखते हैं जो कि बहुत स्ट्रगल करते हैं उस जगह से भागने के लिए, लेकिन वहाँ की सारी आर्मी ऑन्जो के फादर को शूट करने लग जाती है। ऑन्जो के फादर जंप करते हैं रिवर के अंदर, लेकिन फिर भी उन्हें एक शूट लग चुका था, जिससे उनका काफ़ी ज़्यादा ब्लड भी बह चुका था। यहाँ पे ऑन्जो अपने फादर को याद कर रही थी और यहीं पे ऑन्जो के फादर अपनी जान बचा के भाग रहे थे। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे ऑन्जो के फादर इंजर्ड हो चुके हैं और वो अपनी जान बचा के आगे भाग रहे हैं। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेवन की शुरुआत होती है, जहाँ पे हमें शुरुआत में एक आर्मी का माहौल दिखाया जाता है। यहाँ एक आर्मी का कैंडिडेट अपने घर पे बात कर रहा था, जहाँ पे घर वालों को लगता है कि शायद ये अभी बिल्कुल सेफ़ है और अच्छे से अपनी एक्टिविटीज कर रहा है, लेकिन असल के अंदर इस सोल्जर ने आर्मी वापस से ज्वाइन कर ली और ये लोग रेस्क्यू के लिए निकल पड़े हैं। इस समय सोल्जर को अपनी ड्यूटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगती है और इसी कारण वो हर जगह जाके ज़ॉम्बी को मार रहे हैं। ये सोल्जर्स कुछ लोगों को रेस्क्यू भी कर लेते हैं, लेकिन कुछ ही टाइम में हम देखते हैं कि इन्हीं में से एक सोल्जर काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्टेड हो चुका है और वो ज़ॉम्बी में भी बदल चुका है, जिसे अब पैक करके आगे ले जाया जा रहा है। यहाँ हमें मिस्टर ली की एक बायोग्राफी दिखाई जाती है, जिसके अंदर वो बोलते हैं कि व्हाइट ब्लड सेल्स आज भी फाइट कर रहे हैं, यानी कि अगर हम बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा दे तो कहीं ना कहीं ये ज़ॉम्बी वायरस खत्म भी हो सकता है। इसी कारण मिस्टर ली ने जो अपने बेटे पे एक्सपेरिमेंट किया था और उसके बाद मिस्टर ली की जो वाइफ भी इन्फेक्टेड हो गई थी, वो अब उन्हें हीट करने लगा। दूसरी तरफ़ यहाँ ऑन्जो के फादर भी बाहर निकल के आते हैं और काफ़ी दूर भागने लगते हैं। यहाँ हम क्लासरूम में देखते हैं जो कि ऑन्जो नामारा से कहती है कि हमें तुम पे बिलीव है और अगर हम यहाँ आगे बढ़ के नहीं आएंगे तुम्हारी हेल्प के लिए तो शायद हम लोग कभी एक दूसरे पे बिलीव नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे नामारा भी एक वीडियो रिकॉर्ड करती है और इसी के साथ में सोयुक भी नामारा को कन्फेस कर देता है कि वो उसे कितना ज्यादा पसंद किया करता था, लेकिन नामारा कहती है कि इस बात का अब कोई फायदा नहीं है, सब मरने वाले हैं। इसके बाद में इन दोनों का कुछ क्वालिटी टाइम निकलता है। नामारा सुयोग को ये भी बताती है कि वो कैसा फील कर रही थी जब कुछ ही सेकंड्स के लिए वो ज़ॉम्बी बनी थी। आखिरकार ये दोनों कुछ अच्छा मोमेंट भी शेयर करते हैं, जिसके बाद हम टेरेस वाली लड़की को देखते हैं। ये उन कुछ लोगों में से है जो इन्फेक्टेड होने के बावजूद भी बिल्कुल इंसानों के जैसे दिख रहे थे। इस वायरस से इन्फेक्टेड होने के बाद इन ज़ॉम्बियों को भूख बहुत ज्यादा लगती है, इसी कारण इस लड़की को फिश की आवाज आती है और ये कमरे के अंदर एंटर कर जाती है। इन ज़ॉम्बीज के अंदर हमें कुछ नई नई चीजें देखने के लिए मिलती है, जैसे कि ये काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं अपनी पावर से भी बहुत ज्यादा। इसके बाद इन्हें हल्की सी हल्की आवाज भी आने लगती है। क्लासरूम में जाने के बाद यहाँ इसे एक छुपा हुआ टीचर भी दिखाई देता है। पहले तो ये लड़की टीचर को कुछ भी नहीं करती है। टीचर पूछता है कि क्या तुम्हें किसी ने काटा है। वो लड़की सीधा फिश टैंक के पास जाती है और उसमें से गोल्ड फिश निकाल के खाने लगती है। ये लड़की टीचर को ये भी बोलती है कि तुम ही वो टीचर हो ना जिसके सामने मैं रोई थी और मैंने बताया भी था कि मुझे बहुत सारे लड़के परेशान कर रहे हैं, लेकिन तुमने मेरी एक बात नहीं सुनी। टीचर को लगता है कि ये लड़की इन्फेक्टेड है और पूरी तरीके से ज़ॉम्बी बन चुकी है, ये मेरे ऊपर अटैक न कर दे, इसी कारण ये टीचर हाथ के अंदर एक नाइफ उठा लेता है। लेकिन ये लड़की ज़ॉम्बी होने के साथ में बहुत ज्यादा स्मार्ट थी, इसी कारण वो उस टीचर को नीचे गिराती है और उसके बाद खाना शुरू कर देती है। बुरी तरीके से खाने के बाद ये टीचर भी अब इन्फेक्टेड हो चुका था। यहाँ हम क्लासरूम का सीन देखते हैं जहाँ पे नामारा के पास में भी बहुत सारी पावर्स आ चुकी थी। हालांकि ये भी इस टाइम तक ज़ॉम्बी बन चुकी थी, इसी कारण इसे काफी धीरे से धीरे आवाज भी आने लगी थी। नामारा बोलती है कि मुझे कहीं से वॉमिट करने की आवाज आ रही है कि यहाँ पे कोई वॉमिट कर रहा है, लेकिन किसी को भी ये आवाज नहीं आ रही थी। इसी के साथ में नामारा को क्लासरूम में ही बैठे किसी के पैर थपथपाने की आवाज आती है। ये उसी पिंक गर्ल की आवाज थी। इसी कारण नामारा कहती है कि हम लोग यहाँ ज्यादा देर नहीं रुक सकते, हमें यहाँ से चलना चाहिए। यहाँ हम देखते हैं कि इंसू चार मंजिल से गिरने के बावजूद भी अभी तक जिंदा था और मरा नहीं था। इंसू का एक फ्रेंड था जो कि इंसू से भी ज्यादा बुरा लड़का था, वो अभी तक जिंदा था। वो इंसू को देखते ही बोलता है कि तू बच कैसे गया, जल्दी से गाड़ी के नीचे आ जा, नहीं तो कोई तुझे मार डालेगा। ये लड़का इंसू की आंख भी देखता है जो कि पूरी तरीके से खराब हो रखी थी। ये लड़का खुद की जान बचाने के लिए इंसू को बोलता है कि सामने कार के अंदर जा और फटाफट से ये कार यहाँ ले आ, नहीं तो ज़ॉम्बीज का ध्यान भटका और मैं बच जाऊंगा। ये लड़का इंसू को उसके सर पे भी मारता है, जिसके बाद तो अब इंसू को भयंकर गुस्सा आ जाता है। वो इसी लड़के को बाहर निकाल के लेके आता है और बोलता है कि अपने जीने की भीख मांग। देखते ही देखते इंसू अपने ही दोस्त का हाथ तोड़ देता है और सारी ज़ॉम्बीज से उस पर अटैक करवा देता है। इंसू कहता है कि मुझसे बुरा इस दुनिया में कोई नहीं है, जो भी बुरा है मैं ही बुरा हूँ और अब तो मैं सान को जान से मार दूंगा। यहाँ क्लासरूम के अंदर ऑन्जो को एक आइडिया आता है कि हम म्यूजिक की मदद लेके वापस से इन ज़ॉम्बीज को पागल बना सकते हैं। ये क्लासरूम काफी बड़ा था। क्लासरूम के दो पार्टीशन करके एक पार्टीशन को पूरा ब्लॉक कर दिया जाएगा, जिसके अंदर सारे ज़ॉम्बी भर दिए जाएंगे। रास्ता साफ होने के बाद ये लोग दूसरे दरवाजे से बाहर निकल जाएंगे। सभी लोगों को आइडिया पसंद आया और उसके बाद में ये लोग इसी आइडिया को इम्प्लीमेंट करने लगते हैं।
दूसरी तरफ हम यहाँ ऑन्सो के फादर को देखते हैं जो कि कैसे तैसे करके एक आर्मर रूम में पहुंचते हैं और वहाँ पे उन्हें कुछ गन भी मिल जाती है, जहाँ पे वो हाइसन स्कूल में अपनी बेटी को बचाने के लिए निकल जाते हैं। यहाँ दूसरी तरफ हम मिजिन को देखते हैं जो कि अब एथलीट गर्ल के साथ में अपने दोस्त को बचाते हुए बाहर जाना चाहते थे। मिजिन यहाँ पे अपने दोस्त के लिए एक टेम्परेरी स्ट्रेचर बनाती है, लेकिन बाहर जाते ही फिर से माहौल बहुत ज्यादा खराब हो जाता है। काफी सारे ज़ॉम्बी इन पे अटैक कर जाते हैं और ये लोग वापस से इसी रूम के अंदर फंस जाते हैं। दूसरी तरफ डिटेक्टिव उस बच्ची को पूरी तरीके से कवर करता है ताकि अगर बाहर जाए तो कोई भी इस बच्ची को इन्फेक्टेड ना कर सके। पुलिस वाला कहता है कि हमें इस बच्ची की जरूरत ही क्या है, या तो इस बच्ची को यहीं छोड़ देना चाहिए। लेकिन बच्ची इस पुलिस वाले को कहती है कि तुम डरते हो क्या, यानी कि बच्ची इस पुलिस वाले से भी ज्यादा स्ट्रांग थी। डिटेक्टिव बच्ची को समझाता है कि बाहर जाने के बाद बस एक ही रूल ध्यान रखना है, आंखें बंद रखनी है और कस के पकड़ के रखना है। ये लोग कैसे तैसे करके नेक्स्ट सीन में हमें बाहर दिखाई देते हैं, जो कि काफी फनी सीन था। पुलिस वाला बुरी तरीके से डर रखा था, डिटेक्टिव गाड़ी चला रहा था और पीछे बैठा पुलिस वाला डंडे से सारे ज़ॉम्बी को भगा रहा था। कुछ ही दूर आगे जाने के बाद इन्हें एक आदमी की मदद मांगने की आवाज आती है। ये और कोई नहीं बल्कि दो तीन एपिसोड पहले वाला व्लॉगर था जो कि ज़ॉम्बीज को देखने के लिए इसी जगह पे पहुंच गया था। डिटेक्टिव को लगता है कि हमें इसकी मदद करनी चाहिए। पुलिस वाला मना करता है कि हम आखिर कितने लोगों की मदद करेंगे, हमारे पास दो बच्चे भी हैं। डिटेक्टिव जैसे ही गाड़ी से उतरता है तो पुलिस वाला बच्चों को और गाड़ी को लेके वहाँ से भाग जाता है। बेचारा डिटेक्टिव इस व्लॉगर के साथ यहीं अटक जाता है। दूसरी तरफ क्लासरूम को आधा ब्लॉक कर दिया गया था। अब पीछे किसी न किसी को तो रुकना था रूम ओपन करने के लिए, इसी कारण सान रुकता है। सान के साथ में सुयोग भी आ जाता है। सुयोग सान को पूछता है कि आखिर इंसू तेरे पीछे क्यों पड़ा है, वो मुझे तेरे बारे में पूछ रहा है। तो सान कहता है कि इंसू ने प्रिंसिपल को मार दिया था, जिसके बारे में मुझे पता चल गया था और मैंने कहा था कि सबको बता दूंगा, इसी कारण इंसू मेरे पीछे पड़ा है। सुयोग कहता है कि सान तो टेंशन मत ले, वो चौथी मंजिल से नीचे गिर गया है, अब वो जिंदा नहीं बचा होगा। जिसके बाद में सान थोड़ा टेंशन फ्री होता है। सुयोग यहाँ पे सान को कहता है कि मैं नामारा को पसंद करता हूँ, तो तू ओंजो के साथ रह और उससे थोड़ा अच्छे से बात किया कर। सुयोग यहाँ पे क्लासरूम का दरवाजा खोल देता है। देखते ही देखते बहुत सारे ज़ॉम्बीज क्लासरूम के अंदर भरते जाते हैं, लेकिन अभी भी कॉरिडोर पूरी तरीके से खाली नहीं हुआ था। तभी यहाँ पे ओंजो और नामारा को आइडिया सूझता है। वो और ज्यादा शोर मचाने लग जाती है, कुछ चीजों को और इंस्ट्रूमेंट्स को बचाने लग जाती है ताकि आवाज सुन के सारे ज़ॉम्बी एक ही बार में इस रूम में इकट्ठा हो जाए। लेकिन ये आवाजें तो अब इंसू ने भी सुन ली थी। दूसरी तरफ हम क्वारंटाइन सेंटर देखते हैं, जहाँ पे उस सोल्जर को पूरी तरीके से बांध के रखा गया था और बात की जा रही थी कि हम लोग कहीं नहीं जा सकते, साइंटिस्ट को यहीं बुलाना पड़ेगा ताकि इस इन्फेक्शन के बारे में पता चल सके। यहाँ पे सीनियर को बताया जाता है कि आपको एक पॉलिटिशियन बार बार में बुला रही है। जब यही सीनियर पॉलिटिशियन के पास जाती है तो सीनियर यहाँ पे हाइसन स्कूल के बारे में कहती है कि आप कुछ भी करिए, हाइसन स्कूल के अंदर एक हेलीकॉप्टर भेजिए, वहाँ पे बहुत सारे बच्चे अटके हुए हैं और मुझे भी यहाँ से बाहर निकालिए। लेकिन ये सीनियर इस पॉलिटिशियन की बात नहीं सुनता है, लेकिन बाहर जाने के बाद अपने ही एक सोल्जर को बोलता है कि हाइसन स्कूल से कितने बच्चों को रेस्क्यू किया गया है। तो ये सोल्जर बोलता है कि वहाँ एक भी चॉपर नहीं भेजा गया है। तब ये सीनियर एक चॉपर की अरेंजमेंट करवाता है और कहता है कि सबसे पहले हाइसन स्कूल के अंदर भेजो इसे। हमें पता चलता है कि सीनियर की मॉम भी इसी स्कूल के आसपास रहती है, लेकिन ये सीनियर पहले अपनी ड्यूटी निभाता है और बोलता है कि पहले स्कूल के बच्चों को रेस्क्यू करो। यहाँ क्लासरूम के अंदर बहुत गंदा सीन चल रहा था क्योंकि सारे के सारे ज़ॉम्बी एक साथ इन्हें खाने के लिए आगे बढ़ने वाले थे। टेसु आखिरी तक रुका था सारे ज़ॉम्बी को रोकने के लिए। सान भागता है और टेसु को अपने साथ रूम से बाहर ले जाता है। ये सब लोग कॉरिडोर को पार करते हुए टेरेस तक जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यहाँ पहले से ही खड़ी थी। जो लड़का टेरेस पे खड़ा था उसे लगता है कि बाहर ज़ॉम्बी आ चुके हैं, इसी कारण वो दरवाजा नहीं खोलता है। लेकिन जब इन्हीं पूरी टीम में से एक लड़का जोर से चिल्ला के बोलता है कि हम ज़ॉम्बी नहीं है, प्लीज दरवाजा खोलो, हमारी मदद करो, ज़ॉम्बी आ रहे हैं, तब भी ये लड़का दरवाजा नहीं खोलता है। यहाँ पे नामारा को अब आवाज पूरी तरीके से आ चुकी थी कि ये ज़ॉम्बी भागते हुए जल्द से जल्द आ रहे हैं। यहाँ पे सुयोग और सान कुछ इंस्ट्रूमेंट्स लेके सीढ़ियों पे ही खड़े हो जाते हैं ताकि वो ज़ॉम्बी को रोक सके। इधर टेसु और बाकी के कुछ स्टूडेंट्स मिलके इस दरवाजे को तोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये दरवाजा फिर भी नहीं टूटता। देखते ही देखते अब तो यहाँ पे इंसू भी पहुंच चुका था और वो सीढ़ियों से एक लड़की को अपने हाथ में उठा के ऊपर लेकर आता है। हम देखते हैं कि हाइसन स्कूल के रेस्क्यू के लिए एक चॉपर भी आ चुका है और यहाँ पे इन्हें लड़का भी मिलता है। सोल्जर्स इस लड़के से पूछते हैं कि क्या यहाँ पे सिर्फ तुम बचे हो, बाकी के स्टूडेंट्स कहाँ हैं? तो ये लड़का कुछ भी नहीं बोलता। दूसरी तरफ दरवाजे के पीछे एक कपड़ा डाल दिया गया था ज़ॉम्बीज के ऊपर ताकि वो बाहर ना निकल सके, लेकिन सान को दूर से आता हुआ इंसू दिखाई देता है और इसी भारी सस्पेंस के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे सारे स्टूडेंट्स टेरेस पे फंसे थे, जहाँ पे इंसू भी आ चुका था और वहाँ पे फाइट होने वाली थी सुयोग और सान के साथ उसकी। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड एट की शुरुआत होती है, जहाँ पे हम सबसे पहले यूंजे को देखते हैं, जहाँ पे हमें उसका फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि कैसे सारे बच्चे उसे बहुत ज्यादा परेशान किया करते थे, उसके सर पे दूध ढोल देते थे, उसके खाने की प्लेट में और खाने की प्लेट्स रख देते थे, टीचर्स भी उसका साथ नहीं देते थे और इवन उल्टा उसे कहते थे कि जरूर तुम ही खराब लड़की हो, इसी कारण तुम्हें बच्चे परेशान करते हैं। यूंजे ये सारी बातें याद करती है और एक एक करके देखती है कि वही सारे लोग अब ज़ॉम्बी बन चुके हैं। इन सब चीजों से यूंजे सोच चुकी थी कि वो पूरी की पूरी स्कूल को ही जला देगी, इसी के कारण वो स्टाफ रूम में आके एक पेपर में आग लगा देती है। सीन शिफ्ट होता है टेरेस पे, जहां हम अब नामारा को देखते हैं जो कि ऑलरेडी इन्फेक्टेड थी, इसी कारण अब वो धीरे धीरे करके ज़ॉम्बी में बदलती जा रही थी, लेकिन इस बार वो ज़ॉम्बी बन के अपनी दोस्तों की हेल्प कर रही थी, यानी कि वो इंसू से फाइट करती है और उसे वहां से नीचे फेंक देती है। यहाँ जो टेरेस पे लड़का खड़ा था उसने अभी तक भी दरवाजा नहीं खोला था और वो हेलीकॉप्टर में बैठ के अकेला ही निकल जाता है वहाँ से। अब यहाँ हर तरफ जब आग लग चुकी थी तो फायर अलार्म भी स्टार्ट हो चुका था। एक तरफ तो स्टाफ रूम में पानी गिर रहा था जहाँ जलते हुए ज़ॉम्बी वापस से नॉर्मल हो रहे थे, वहीं पे दूसरी तरफ दरवाजे भी खुल गए थे। सारे इमरजेंसी एग्जिट ओपन होने के कारण टेरेस का दरवाजा भी ओपन हो जाता है। सारे बच्चे बाहर निकलते हैं और अपनी आंखों के सामने हेलीकॉप्टर को उड़ते हुए देख रहे थे। ये लोग हेल्प के लिए जोर जोर से चिल्लाते हैं कि कोई तो इस हेलीकॉप्टर को रोक ले, लेकिन हेलीकॉप्टर के अंदर बैठा हुआ कोई भी इंसान इन्हें नहीं देख पाता है और हेलीकॉप्टर इन सारे बच्चों की आंखों के सामने निकल जाता है।
इंसू यहाँ से अभी तक भी नहीं गया था। अब वो दरवाजे को जोर जोर से पीटने लगता है। सान दरवाजे के पास आगे जाके सुनता है तो उसे पता चलता है कि इंसू अभी तक नहीं गया है और वो दरवाजे के बाहर ही खड़ा है। दरवाजा नहीं खुलने पे इंसू यहाँ से निकल जाता है, लेकिन उसका पूरा हाथ बुरी तरीके से टूट चुका था। ये सारी चीजें नामारा सभी को बता रही थी क्योंकि उसे हल्की से हल्की वॉइस भी समझ में आती है। यहाँ यूंजे पूरी स्कूल को जला के साइकिल पे बैठ के अच्छी खासी राइड के लिए निकल पड़ती है। वहीं पे दूसरी तरफ सान और सुयोग आपस में बात करते हैं कि क्या तुमने इंसू को देखा और इसी के साथ में क्या तुमने यूंजे को भी देखा था। ये दोनों लोग ऐसे हैं जो कि इन्फेक्टेड होने के बाद में भी हमारी तरह ही चल रहे हैं। इसी के साथ में नामारा भी बिल्कुल इन्हीं की जैसी है। वो हालांकि इन्फेक्टेड है लेकिन कुछ भी नहीं कर रही है। किसी को नहीं पता कि वो कब ज़ॉम्बी में बदल जाए। सान यहाँ पे सुयोग को कहता है कि हमें नामारा को दूर कर देना चाहिए, वो हमारे लिए सेफ नहीं है। सुयोग साफ मना कर देता है और सान को कहता है कि अगर ओंजो ऐसी बन जाती तो क्या तुम ओंजो को भी अपने आप से दूर कर देते। यहाँ सीन शिफ्ट होता है आर्चरी रूम में। ये लोग भागने की फिर से कोई नई प्लानिंग करते हैं, लेकिन इस बार भी इस लड़के की तबीयत खराब होने के कारण ये लोग आगे नहीं निकल पाते। इनके पास एक ऑप्शन था कि ये लोग टेरेस पे चले जाएं, लेकिन टेरेस पे जाने के लिए इन्हें एक बड़ी सी सीढ़ी की जरूरत है जो कि कमरे से बाहर निकल के मिलती और बाहर तो ये लोग जा नहीं सकते थे। यहाँ वापस से सीन टेरेस पे शिफ्ट होता है जहाँ पे ये लोग हेल्प के लिए एसओएस का साइन बनाने लगते हैं। इसी के साथ में हमें मिस्टर ली की एक बायोग्राफी दिखाई जाती है जहाँ पे वो होप की बात करते हैं कि उन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट करे लेकिन फिर भी उन्हें एंटीडोट नहीं मिल पाया। यहाँ पे ओंजो के फादर भी एक सेफ जगह पे खड़े थे और स्कूल का मैप लेके बार बार में लोकेट कर रहे थे कि उन्हें आखिर परफेक्टली किस जगह पे जाना है। यहाँ पे मिस्टर ली इस वायरस से रिलेटेड कुछ कुछ चीजें और बताने लगते हैं कि जैसे जैसे ये दिन बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे इन ज़ॉम्बीज के नेचर में भी चेंजेस आते जाते हैं। यहाँ हम उसी डिटेक्टिव को देखते हैं जो कि व्लॉगर की मदद करने के लिए रुका था। अब डिटेक्टिव के साथ जो पुलिस वाला था वो तो गाड़ी लेके भाग गया था और बेचारा डिटेक्टिव इस ज़ॉम्बी की मदद के कारण यहीं पे अटक गया था। इतनी तेज धूप होने के कारण ये यहाँ पे नहीं बैठ पा रहे थे। डिटेक्टिव इस ब्लॉगर को मारता है और कहता है कि तू पागल हो गया है क्या, ये क्या यहाँ पे कोई मैच चल रहा है जो तू देखने के लिए आ गया था और वीडियोस बनाने के लिए आ गया था? अगर मेरा भाई होता तो ज़ॉम्बी से पहले उसे मैं ही मार देता। ब्लॉगर यहाँ पे एक बहुत ही बिटर ट्रुथ बताता है। वो बताता है कि जितने भी टेलीकास्ट वाले मीडिया वाले लोग हैं वो सब अफवाह बताते हैं, असली चीज को जानने के लिए व्लॉगर को जाना पड़ता है। इसी कारण मैं यहाँ पे माहौल देखने के लिए आया था। अब जो भी हो इन लोगों को यहाँ से जाना तो था ही। तो डिटेक्टिव सोचता है कि ज़ॉम्बी का ध्यान भटकाया जाए, इसी कारण वो कुछ बास्केट नीचे गिराता है। लेकिन जैसा कि मिस्टर ली ने बताया था कि ज़ॉम्बी के अंदर चेंजेस होते हैं, तो वैसा ही यहाँ ज़ॉम्बी के अंदर चेंजेस देखने के लिए मिलते हैं। ये ज़ॉम्बी साउंड सुन के अट्रैक्ट नहीं हो रहे थे और एक ही जगह पे खड़े थे। तभी हम देखते हैं कि जो पुलिस वाला भागा था असल के अंदर तो वो बहुत अच्छी चीज लेकर आया था। वो आगे जाके एक पूरी की पूरी बस को उठा के ले आया, जिसके बाद वो डिटेक्टिव को कहता है कि इसके ऊपर कूदो जल्दी से। डिटेक्टिव तो कूद जाता है लेकिन वो व्लॉगर नहीं कूद पाता क्योंकि उसके पैर पे लगी थी। अब वो पुलिस वाला जो गाड़ी चलाता है वो कहता है मैं यहाँ से भाग जाऊंगा नहीं तो कूद जल्दी। कैसे तैसे करके बेचारा व्लॉगर भी इस पे कूदता है और अब ये बस लेके निकल पड़ते हैं। बस के अंदर वो छोटे छोटे बच्चे भी थे। यहाँ पे एसओएस का साइन तो बन चुका था लेकिन किसी को उसका मतलब नहीं पता था। इसी कारण टेसु जब ओंजो से पूछता है कि इसका मतलब क्या है तो ओंजो कहती है कि इसका मतलब कुछ नहीं है, बस ये एक साइन है। तो टेसु कहता है कि तुम्हें कुछ नहीं पता, मैं किसी और से पूछ लूंगा। जैसे ही वो नामारा के पास जाता है तो ओंजो भड़क जाती है कि मैं क्या झूठ बोल रही हूँ, क्या मुझे कुछ पता नहीं है क्या?
देखते ही देखते अब यहाँ पे शाम होने लगी थी और ठंड भी बढ़ने लगी थी। इसी कारण ये लोग आग जलाने के बारे में सोचते हैं। बेचारे सारे के सारे लोग एक साथ मिलके मैन वर्सेस वाइल्ड का एक सीन करते हैं। ये लोग आग जलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन बहुत कोशिश के बाद में भी आग नहीं जलती। एक एक करके सब अपनी बारी आजमाते हैं। आखिर में नामारा आती है और एक लाइटर लेके आती है और नामारा कहती है कि मैं स्मोक करती थी और तुम ये लाइटर का यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे इतनी बड़ी बेवकूफी की बात थी कि बेचारे सब लोग मेहनत कर रहे थे तो नामारा को पहले ही दे देना चाहिए था लाइटर, लेकिन सभी को ये भी पता चलता है कि नामारा चेन स्मोकर भी है। इधर यहाँ डिटेक्टिव, पुलिस वाले, व्लॉगर और बच्चों को निकले हुए रात हो गई थी। यहाँ पे डिटेक्टिव पुलिस वाले को कहता है कि तू तो धोखेबाज निकला, तू तो हमको छोड़ के भाग गया था। तो पुलिस वाला कहता है कि मैं आपको छोड़ के कहाँ भागा था, मैं तो मदद लेने के लिए गया था और देखो मैं क्या लेकर आया, मैं बस लेकर आया। ये लोग आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी पुलिस वाला एक लड़की को उड़ा देता है। डिटेक्टिव कहता है कि ये क्या किया तूने, तूने एक लड़की को मार दिया, अब वो ज़ॉम्बी है या लड़की, जाके देखना पड़ेगा। डिटेक्टिव गाड़ी से नीचे उतरता है और आसपास में देखता है कि कौन कौन खड़ा है, कोई ज़ॉम्बी तो नहीं है। और उसके बाद लड़की के पास जाता है तो हमें पता चलता है ये लड़की और कोई नहीं बल्कि योंजे थी। लेकिन इतना बड़ा एक्सीडेंट होने के बावजूद भी उसे कुछ भी नहीं होता। सर फटने के बाद भी वो जिंदा थी। तभी एक साथ बहुत बड़ी मिलिट्री आ जाती है और इनके ऊपर शूट करने लग जाती है। डिटेक्टिव अपना बैच दिखाता है और बोलता है कि मैं पुलिस वाला हूँ, मुझे कुछ भी मत करो। उससे पहले वो यूंजे को बोल चुका था कि तुम हमारे साथ चलो। दूसरी तरफ अब आर्चरी रूम के अंदर मिजिन फालतू बैठे बैठे ये सोचती है कि उसे इस एथलीट गर्ल की हेल्प करनी चाहिए। इसी कारण वो यहाँ पे यही गेम सीखना शुरू कर देती है। बातों ही बातों में मिजिन इस एथलीट गर्ल को बोलती है कि तुम्हें तो अच्छे से कॉलेज के अंदर एडमिशन मिल जाएगा, जहाँ पे हमें पता चलता है कि इस एथलीट गर्ल के ऊपर कितना ज्यादा प्रेशर है। अगर ये नहीं जीत पाई या फिर नेशनल में इसका सिलेक्शन नहीं हुआ तो ये कभी कॉलेज में भी नहीं एंटर कर पाएगी। इसी के साथ हमें मिजिन के बारे में भी पता चलता है कि शायद उसने किसी न किसी का मर्डर किया है या फिर उसके ऊपर मर्डर का ब्लेम लगा हुआ है। इसी के साथ ये दोनों बहुत सारी बातें करती हैं और जितना ये आपस में झगड़ा करती थी उतना ही ये दोनों अब अच्छी दोस्त बन चुकी है और मिजिन अब फाइनली काफी इंटरेस्ट के साथ में एरो चलाना सीख लेती है। यहाँ सारे बच्चे टेरेस पे बैठे थे। अब इतने दिन हो गए थे, बोर होते होते ये और भी क्या करते, तो बैठ के गाना वगैरह गाने लगते हैं और आपस में ही एक दूसरे के साथ में खुश रहने लगते हैं। और उसके बाद में होता है कन्फेशन स्टार्ट कि कौन किसे पसंद करता है। सारे लोग कुछ न कुछ बोलने लगते हैं और इसी के साथ में अपनी लाइफ के बारे में भी बताने लगते हैं कि कौन इस टाइम तक कितना परेशान है। टेसू बताता है कि वो अपने दोस्त की एथलीट गर्ल यानी कि जो मिजन के साथ में है उसे बहुत पसंद करता है। इसी एथलीट गर्ल का भाई बोलता है कि मुझ पे तो किसी ने ध्यान ही नहीं दिया था, मेरी बहन एथलीट में थी और उसे सब नेशनल में लाने के लिए बहुत मेहनत करते थे। यहाँ सीन शिफ्ट होता है इंसू के ऊपर, जिसने इतना दरवाजे पे हाथ मारा था और उसका हाथ टूट गया था, लेकिन फिर भी ज़ॉम्बी होने के कारण उसका हाथ जुड़ जाता है। यहाँ हम उसी पिंक गर्ल को देखते हैं जो कि रूम के अंदर बंद थी। इतना सन्नाटा होने के बाद वो बाहर आती है। एक ज़ॉम्बी के पैर के नीचे पियानो आ रखा था और वो बार बार में बज रहा था। ये पिंक गर्ल उसके पैर के नीचे कुछ स्टिक डाल देती है ताकि यहाँ शोर और ज्यादा ना हो। तभी इसे एक कैमरा दिखाई देता है और एकदम से यहाँ दो तीन ज़ॉम्बी आते हैं और ये लड़की वापस से अपने कमरे में चली जाती है। ये लड़की यहाँ देखती है कि कैसे सभी लोगों ने मिलकर कैमरे में अपनी फैमिली के लिए कुछ चीजें रिकॉर्ड करी है और ये लड़की काफी ज्यादा इमोशनल हो जाती है और सबकी हेल्प करने के लिए निकल जाती है। आखिर इस लड़की का मन कैसे बदला ये हमें आगे पता चलेगा। ये कुछ खाने के पैकेट्स भर ही रही थी अपने साथ में और तभी इसे का वीडियो दिखाई देता है। सान अपने वीडियो में कहता है कि माँ, मेरा फ्रेंड मारा गया है, आप उसके घर पे जाके बता देना। हमें पता चलता है कि सान का फ्रेंड बहुत ज्यादा गरीब था, उसकी ग्रैंडमा के साथ वो रहा करता था और उनके फैमिली के पास सर्वाइव करने का और कोई ऑप्शन नहीं था। सान का फ्रेंड उसे कहा करता था कि वो उसी के रेस्टोरेंट में काम करेगा। देखते ही देखते पिंक गर्ल के सामने अब वही लड़का आ जाता है जिसके कारण वो ज़ॉम्बी बन गया था। अब इस पिंक गर्ल को ये भी चीजें याद आती है कि कैसे उसे सबने धुतकारा था, कैसे उसे सबने बहुत बुरी तरीके से डांटा था कि तूने हमारे फ्रेंड को ज़ॉम्बी बना दिया, तू एक कातिल है, तू यहाँ से चली जा। पिंक गर्ल गुस्से में आने के कारण वो खाना वापस से फेंक देती है। यहाँ टेरेस के ऊपर सीन शिफ्ट होता है जहाँ पे सभी लोग अपने मन की बात बता रहे थे। नमारा से पूछा जाता है कि तुमने स्मोक कब स्टार्ट किया, तो नमारा बताती है कि मैंने एट्थ क्लास से स्मोक स्टार्ट किया था क्योंकि उस टाइम पे मेरा कोई भी फ्रेंड नहीं हुआ करता था, कोई भी मुझसे बात नहीं किया करता था और मैं बहुत अकेली थी। तो ऑन्सो बताती है कि तुम्हें हमसे बात करना चाहिए था, लेकिन हम लोग तुम्हें बहुत प्राउड ही मानते थे, इसी कारण हम भी बात नहीं करते थे। यहाँ पे एक लड़का बोलता है कि मैं क्लास में हमेशा सेकंड आया करता था, इसी कारण मैं नमारा को बिल्कुल नहीं पसंद किया करता था क्योंकि मैं फर्स्ट नहीं आ पाता था, लेकिन जो भी हो नमारा के कारण, कॉम्पिटिशन के कारण मैं एटलीस्ट सेकंड तो आया करता था। यहाँ पे टेसू के पास बैठी हुई लड़की उसे मारने लगती है क्योंकि यहाँ हंसी मजाक चल रही थी कि कहीं वो लड़की टेसू को पसंद तो नहीं करती। जिसके बाद हमें कुछ पास्ट के सीन रिवील किए जाते हैं, यानी कि वही दिन जब वो पिंक गर्ल भागी थी और टीचर बचाने के लिए उसके पीछे पीछे भागी थी। ये दोनों ज़ॉम्बी से बचते हुए काफी आगे निकल आए थे और इनके पीछे वही लड़का था जो सान का फ्रेंड था और इस लड़की के कारण ज़ॉम्बी बना था। देखते ही देखते उसने टीचर को पकड़ लिया और इन्फेक्टेड भी कर दिया। कैसे तैसे करके टीचर उस ज़ॉम्बी को अपने से दूर करती है और पिंक गर्ल को अपने साथ लेके आती है और एक रूम के अंदर बंद कर देती है। वो बोलती है कि तुमने जो भी किया गलत किया, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। क्लासरूम में भी सारे बच्चे तुम्हें गलत मान रहे हैं, तुम्हें सिचुएशन समझनी चाहिए थी। इस लड़की को सारी सिचुएशन समझाने के कारण बेचारी टीचर भी इन्फेक्टेड हो जाती है और जाने से पहले बोलती है कि कुछ भी करना लेकिन उन लोगों की मदद जरूर करना, अगर तुम बच पाओ तो उन लोगों के साथ चली जाना और जिंदा रहना। जिसके बाद अब टीचर भी पूरी तरीके से ज़ॉम्बी बन चुकी थी और पिंक गर्ल अकेली रह गई थी। जैसे कि टीचर के आखिरी वर्ड थे कि उन लोगों की मदद जरूर करना, इसी कारण वापस से ये पिंक गर्ल पूरा बैग भरती है, खाना इकट्ठा करती है और रूम से बाहर निकलती है। इधर टेरेस के ऊपर फिर से एक लड़की बताती है कि मेरा तो एडमिशन किसी और स्कूल में होने वाला था, लेकिन ऑन्जो ने मुझे कहा कि इसी स्कूल में एडमिशन ले ले, अगर मैं आज किसी दूसरे स्कूल में होती तो शायद मैं सिचुएशन में कभी नहीं फंसती। यहाँ आप घूम फिर के सब लोग सान पे आ जाते हैं और उससे पूछते हैं कि आखिर तुम किसे पसंद करते हो। यहाँ सान भी बोलना स्टार्ट करता है कि मैं भी एक लड़की को बहुत पसंद करता हूँ, वो मुझे बहुत पसंद है और मैं उसके साथ में काफी टाइम से हूँ। यहाँ वापस से हम इस पिंक गर्ल को देखते हैं, लेकिन ये जैसे ही क्लासरूम से बाहर निकली तो इसका welcome करने के लिए इंसू खड़ा था। यहाँ पिंक गर्ल को लगता है कि शायद ये इन्फेक्टेड नहीं है, इसी कारण इतना नॉर्मल बिहेव कर रहा है। इंसू कहता है कि तुझे भूख लग रही है, इतना सारा खाना लेके जा कहाँ रही है, मुझे टेरेस पे जाना है। ये पिंक गर्ल बोलती है इंसू से कि तुम आखिर ऐसी बात क्यों कर रहे हो। इसी के साथ में इंसू इस पिंक गर्ल को पकड़ता है और सीधा गर्दन से उठाता है और उसके बाद में पूरी तरीके से उसे खा लेता है, उसकी पूरी गर्दन डैमेज कर देता है और बहुत सारा खून नीचे गिरने लग जाता है। बेचारी ये लड़की एंड के अंदर आके कुछ अच्छा भी करने लगी तो भी वो नहीं कर पाई और इंसू ने इस लड़की को भी मार दिया। वो बाहर निकलता है और टेरेस पे जाने के लिए एक पाइप से चढ़ना शुरू कर देता है। दूसरी तरफ टेरेस पे बैठे सान से जब सब लोग पूछ रहे थे तो ऑन्सो कहती है कि क्या मैंने उस लड़की को कभी देखा है, वो कौन है आखिर बताओ मुझे। आखिरकार सान काफी करेज इकट्ठा करके बोल देता है कि वो लड़की और कोई नहीं बल्कि तुम हो, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। बात को मजाक में उड़ा देती है और कहती है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, ये लड़का मजाक कर रहा है, कोई भी इस चीज पे ध्यान मत दो। ऑन्जो गुस्सा होके आगे चली जाती है। सुयोग यहाँ पे सान को कहता है कि जाके उससे बात कर। सान जब ऑन्जो से बात करने आता है तो ऑन्जो कहती है कि तुमने ये मेरे साथ अच्छा नहीं किया, मेरा कोई भी दोस्त नहीं था, मेरी बेस्ट फ्रेंड इसाक भी ज़ॉम्बी बन चुकी है और अब तुमने भी मेरे साथ यही किया, तुम मेरे साथ हमेशा से रहते थे, इसका मतलब ये थोड़ी ना कि तुम मुझे प्यार भी करने लगे हो। सान कहता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि अपोजिट में तुम भी मुझे पसंद करो। जो बात थी वो मैंने कह दी और अब मेरा मन भी हल्का हो चुका है। दूसरी तरफ इंसू भी अब टेरेस पे पूरी तरीके से चढ़ चुका था। यहाँ पे ऑन्जो सान को कहती है कि मुझे कुछ देर के लिए अकेला छोड़ दो। सान सभी के साथ जाके बैठ जाता है और ऑन्जो वहीं पे बैठ जाती है। इतनी ही देर में हम देखते हैं कि इंसू की एंट्री होती है और वो सबसे पहले ऑन्जो को देखता है। ऑन्जो सामने खड़ी थी तो इंसू सीधा एक धक्का देता है ऑन्जो को, तो ऑन्जो नीचे गिर जाती है और इंसू भागता हुआ आता है सान के पीछे। सान जैसे ही देखता है कि ऑन्जो को इंसू ने धक्का दिया है तो वो भी भागता हुआ आता है। यहाँ पे इंसू ने सान को पकड़ लिया था और सीधा उसकी आंख के ऊपर अटैक करने लगता है। इंसू बोलने लगता है कि तूने मेरी आंख फोड़ी थी ना, अब तेरी आंख तो मैं लेके ही रहूंगा। और इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में देखा था कि कैसे इंसू अब टेरेस पे पहुंच चुका था और सान उसके हाथ में था। वो चाहता था कि सान की आंख निकाल दे और उसे जान से मार दे। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर नाइन्थ की शुरुआत होती है। गाइस मुझे कुछ लोगों ने कहा था कि इस लड़के का नाम इंसू नहीं बल्कि गुएनाम है। गाइस जो हिंदी वर्जन है उसके अंदर इसका नाम गुएनाम ही है, लेकिन अगर आप कोरियन कास्टिंग देखेंगे तो उसमें इसका नाम इंसू है। तो गाइस इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर मैं इसे गुएनाम कहूँ या इंसू कहूँ। खैर बैक टू द स्टोरी, गुएनाम यहाँ पे सान को मारना चाहता था, लेकिन एक एक करके सारे दोस्त गुएनाम से फाइट करने लगते हैं। लेकिन गुएनाम में इतनी ज्यादा पावर्स आ चुकी थी ज़ॉम्बी होने के कारण कि वो सभी को दूर दूर तक फेंकने लगा था। हम देखते हैं कि नामारा भी अब ज़ॉम्बी के अंदर पूरी तरीके से बदल चुकी थी, लेकिन इस बार वो बुरी ज़ॉम्बी नहीं बल्कि अच्छी ज़ॉम्बी बनी हुई थी। वो अपने ही दोस्तों की मदद करती है और गुएनाम से खतरनाक वाली फाइट करती है। गुएनाम नामारा को समझाता है कि तुम हमारी जैसी हो, तुम्हें हम जैसी स्मेल आ रही है, तुम मेरे साथ मिल जाओ, हम पूरी स्कूल को खत्म कर देंगे। लेकिन नामारा गुएनाम की एक भी बात नहीं मानती और उससे फाइट करती जाती है। सुयोग यहाँ पे नामारा को पिटते हुए देखता है तो सुयोग भागता हुआ आता है और अब तो गुएनाम ने सुयोग को पकड़ लिया था। नामारा पीछे से आती है और नामारा गुएनाम को चार मंजिलों से नीचे फेंक देती है। इस टाइम पे तो सान और ऑन्जो को आपस में बात कर लेना चाहिए था, लेकिन ऑन्जो अभी भी बात नहीं करती। हम देखते हैं कि गुएनाम जो कि अब तक का सबसे खतरनाक ज़ॉम्बी है, जो कि इंसान में भी बदला हुआ है और अभी तक मरा भी नहीं है, उसकी हड्डियां टूटने के बावजूद भी वो आगे ही बढ़ता जा रहा था। सीन यहाँ पे क्वारंटाइन सेंटर में शिफ्ट होता है, जहाँ पर अभी तक ये पता नहीं लगा था कि आखिर इस वायरस का एंटीडोट क्या हो सकता है, क्योंकि कभी तो ये वायरस एक्टिव दिखाता है और कभी ये वायरस पूरी तरीके से बदल जाता है।
ये वायरस अभी तक की सदी में नहीं पाया गया है, यानी कि ये वायरस बनाया गया है। इसी कारण इस वायरस को पूरी तरीके से चेक किया जाएगा और उसके बाद इसका एंटीडोट निकाला जाएगा। तभी यहाँ पे हेड के पास में एक न्यूज आती है कि डिटेक्टिव यहाँ पे एंटीडोट के बारे में बता रहा है। तभी हम यहाँ डिटेक्टिव को देखते हैं जो कि सभी को बताना चाहता है कि कॉलेज के अंदर ही एंटीडोट पड़ा है साइंटिस्ट के लैपटॉप में। अब हेड ने यहाँ पे एक टीम को हाइसन स्कूल भेजने के बारे में कहा कि क्या ये न्यूज सच है कि हाइसन स्कूल से ही सारे बच्चे ज़ॉम्बी बने थे, और अगर यही बात सच है तो उस स्कूल में जाके वही लैपटॉप लेके आ जाओ। हम उसी लड़के को देखते हैं जिसने टेरेस पे खुद की जान बचाने के बारे में सोचा और बाकी सभी को ऐसे चिल्लाते हुए छोड़ दिया और अब उसके सामने यूंजे खड़ी थी। पहले तो लड़का मासूम बनने की कोशिश करता है कि उसने जैसा कुछ किया ही नहीं है। यूंजे कहती है कि मैं जब वहाँ चिल्ला रही थी तो तुमने मेरी जान तक नहीं बचाई। ये लड़का कहता है कि मुझे लगा तुम मारी जा चुकी हो। ये लड़की कहती है कि उसके बावजूद भी तुमने कुछ नहीं किया। यूंजे कहती है कि मुझे बहुत भूख लग रही है। ये लड़का अपना खाना ऑफर करता है, लेकिन यूंजे कहती है कि मेरी भूख इससे नहीं मिटेगी, मैं तो तुम्हें खाना चाहती हूँ। यहाँ सीन वापस से स्कूल पे शिफ्ट हो जाता है जहाँ टेरेस पे बच्चे बैठे थे और तभी इनमें से एक लड़की नामारा को देखते हुए कहती है कि क्या तुम सबने देखा था कि कैसे इसने गुएनाम से फाइट की थी, अगर ये पूरी तरीके से ज़ॉम्बी बन जाती है तो ये सबसे पहले हमारे ऊपर अटैक करेगी, क्या इसे हमारे साथ रहना चाहिए या फिर इसे निकाल देना चाहिए। जिसके बाद फाइनली अब नामारा बोलती है कि इतने साल हो गए, मैंने आज तक कोई दोस्त बनाए ही नहीं है, दोस्त कैसे होते हैं मुझे इस चीज के बारे में नहीं मालूम। अगर हम लोग जिंदा बच गए तो मैं यही चाहूंगी कि हम सब लोग एक साथ रहें और एक साथ फायर एक्टिविटीज भी करें। ये सब बात सुनने के बाद तो इस लड़की को भी बुरा लगता है और गिल्ट में आके वो नामारा से माफी मांगती है। नामारा यहाँ पे कहती है कि वो लोग आ रहे हैं। नामारा एक ज़ॉम्बी है जिसके पास में एक खास पावर है, धीरे से धीरे चीज को भी सुनने की। दूर से आते हुए हेलीकॉप्टर को अब सब देख चुके थे। सब बहुत खुश थे क्योंकि फाइनली इनको रेस्क्यू करने के लिए एक टीम आई थी, लेकिन असल के अंदर ये रेस्क्यूअर नहीं थे बल्कि इन्हीं के ऊपर बंदूक तान दी गई और इन्हें ज़ॉम्बी समझा गया। सभी को जमीन पे लटा दिया गया और उसके बाद में टेम्परेचर चेक किया गया। बच्चे यहाँ बार बार में बोल रहे थे कि हम ज़ॉम्बी नहीं है बल्कि इंसान है, हमें प्लीज यहाँ से ले जाओ। सबका टेम्परेचर नॉर्मल आता है लेकिन नामारा का टेम्परेचर लो था, इसी कारण उसे सिर्फ प्लास्टिक रैप कर दिया गया। सबको लगा कि उसे ठंड लग रही है। सारे बच्चे पूछते हैं रेस्क्यूअर से कि क्या आप हमें यहाँ से बचाने आए हैं, क्या आप लेने आए हैं, लेकिन कोई भी जवाब नहीं देता है क्योंकि ये लोग तो साइंस लैब से लैपटॉप लेने आए थे। वहीं दूसरी तरफ आर्चरी रूम के अंदर बैठे चारों लोग सोचते हैं कि अब तो हमें यहाँ से निकलना ही चाहिए, हेलीकॉप्टर हमें बचाने के लिए आए हैं। यहाँ ये सर्च टीम साइंस लैब के अंदर घुसती है, लेकिन एक के बाद एक ज़ॉम्बी अंदर आते ही जाते हैं। इन ज़ॉम्बी बने बच्चों को शूट कर दिया जाता है और वहीं पे मार दिया जाता है। यहाँ पे टेरेस वाले बच्चे अभी तक यही सोच रहे थे कि ये हमें बचाने नहीं आए हैं बल्कि कुछ न कुछ चीज ढूंढने आए हैं। फाइनली साइंस लैब के अंदर जाके एक सोल्जर को लैपटॉप मिल भी जाता है और कुछ ही देर के अंदर वो फाइल ट्रांसफर भी कर लेता है। कैप्टन के ऑर्डर के बाद में अब यहाँ से लैपटॉप मिल चुका था और इसी के साथ में बच्चों का रेस्क्यू होना भी स्टार्ट हो चुका था। सब बहुत खुश थे कि फाइनली वो अब इस झंझट से निकल जाएंगे, लेकिन तभी कैप्टन के पास एक न्यूज आती है और सब कहते हैं कि आपको ये न्यूज देखनी चाहिए। पता चलता है कि इस क्वारंटाइन सेंटर के अंदर एक ज़ॉम्बी आ चुकी है और ये और कोई नहीं बल्कि हाइसन स्कूल की एक लड़की है जिसे थोड़ी देर पहले ही रेस्क्यू करके लेके आया गया था। कैप्टन ये सारी चीज देखता है दस मिनट पहले का सीन कि कैसे इस हाइसन स्कूल की लड़की ने अपने ही स्कूल के लड़की को इंजर्ड कर दिया। ये सब चीजें देख के कैप्टन को समझ में आ चुका था कि ये वायरस किस तरीके का है, यानी कि इस वायरस से इन्फेक्टेड लोग कभी भी नहीं दिखेंगे कि वो ज़ॉम्बी है, बल्कि इनके अंदर सिर्फ कुछ टाइम के लिए वायरस एक्टिवेट रहता है। हाइसन स्कूल के अंदर जो बच्चे हैं जरूर वो भी इन्फेक्टेड हो सकते हैं और वो अगर इस क्वारंटाइन सेंटर के अंदर आ गए तो शायद चीजें कभी नॉर्मल नहीं होगी। इसी कारण ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन कैप्टन वहीं पे रुकवा देता है। बच्चों को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर उन्हें क्यों छोड़ा गया है, क्योंकि इन्हें तो कुछ पता ही नहीं था। जिस लड़की को ऊपर लेके गए थे उस लड़की को वापस से नीचे उतार दिया गया। सारे बच्चे जोर जोर से रोते हैं कि किसी को तो यहाँ से ले जाओ, सबको मत लेके जाओ, लेकिन कुछ लोगों को तो ले जाओ। लेकिन कैप्टन के अकॉर्डिंग तो इन सबको शूट कर देना चाहिए था। दूसरी तरफ जो सोल्जर इन बच्चों को रेस्क्यू करने के लिए पहुंचा था उसके हाथ भी बंधे हुए थे, क्योंकि वो अपनी आंखों के सामने इन बच्चों को नहीं लेके जा पा रहा था। इन सारे बच्चों की पूरी तरीके से होप टूट चुकी थी। यहाँ पे आर्चरी वाला मिशन ग्रुप भी जोर जोर से चिल्लाने लगता है, लेकिन ये हेलीकॉप्टर इनके लिए भी नहीं रुकता है। सभी की होप खत्म हो चुकी थी। सान इतने ज्यादा गुस्से में था कि उसने अपना हेल्पिंग साइन भी तोड़ दिया था और हर चीजें हटा दी थी गुस्से में आके। यहाँ हम देखते हैं कि क्वारंटाइन सेंटर के अंदर नामारा की मॉम यानी कि वही पॉलिटिशियन जो कि एमएलए है उसे बुलाया गया था। एमएलए पे ये एलिगेशन था कि उसने ऑन्जो के फादर जो कि फायर फाइटर है उन्हें भगाने में मदद की थी। ये पॉलिटिशियन कहती है कि कैमरा मेरी तरफ फोकस करो, और फिर वो सारा का सारा इल्जाम खुद के ऊपर ले लेती है कि हमारा एक फायर फाइटर जिसकी बेटी इस स्कूल के अंदर पढ़ती है वो अपनी बेटी को बचाना चाहता था और मैं चाहती थी कि वो अपनी बेटी को बचा ले, इसी कारण मैंने उस फायर फाइटर को जाने दिया। मैं जब तक जिंदा हूँ मैं लोगों के लिए सब कुछ करूंगी। पॉलिटिशियन के साथ वाले लोग भी पॉलिटिशियन को बोलते हैं कि आप मैम ये क्या बोल रही हैं, लेकिन उसके बावजूद भी पॉलिटिशियन ने सारा इल्जाम खुद के ऊपर ले लिया था। जिसके बाद हम सीधा अब ऑन्जो के फादर को देखते हैं जो कि धीरे धीरे करके आगे तो बढ़ रहे थे, लेकिन तभी उन्हें एक आदमी मिल जाता है जो कि मदद के लिए कहता है। उसकी वाइफ कार में थी, ऊपर से प्रेग्नेंट भी थी और ये दरवाजा खुल भी नहीं रहा था। ऑन्जो के फादर को अपनी बेटी को भी बचाना था, इसी कारण वो इस आदमी को अपनी गन और कुछ खाने पीने का सामान दे जाते हैं। लेकिन ये आदमी ऑन्जो के फादर के ऊपर ही गन तान देता है और कहता है कि आप यहाँ से नहीं जाएंगे। ऑन्जो के फादर बहुत समझाते हैं कि ये दरवाजा अटका हुआ है, कुछ ही टाइम में रेस्क्यूअर यहाँ पे पहुंच जाएंगे और आपकी मदद हो जाएगी, लेकिन ये आदमी नहीं मानता। यहाँ पे हम मिस्टर ली की एक बायोग्राफी देखते हैं जहाँ पे वो बताते हैं कि आज इतने दिन हो चुके हैं, आज मैं एक बाबा के पास में भी गया, लेकिन वो बाबा कहता है कि एक मंत्र पढ़ो और सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब बताओ क्या इस मंत्र से कोई ज़ॉम्बी इंसान में बदल सकता है? यानी कि अभी तक मिस्टर ली को कोई एंटीडोट नहीं मिला था। और ऑन्जो के फादर भी अपनी बेटी ऑन्जो को बचाने के लिए उस आदमी को ऐसे ही अकेला छोड़ के चले गए थे। यहाँ पे अब सारे साइंटिस्ट मिलके कैप्टन से बात करते हैं कि इस वायरस को पता लगाने का कोई तरीका नहीं है। नॉर्मल इंसान जिस तरीके से घूम रहा है ये ज़ॉम्बी भी इसी तरीके के हैं, यानी कि जब ये अग्रेसिव होते हैं तभी इनमें ज़ॉम्बी वाले सिम्टम्स दिखाई देते हैं। इसके अलावा ये बिल्कुल नॉर्मल रहते हैं, तो इन्हें पहचानने का कोई तरीका नहीं है। इसका मतलब है कि बाद में जिन जिन लोगों को रेस्क्यू किया गया है उन सबको बिल्कुल अलग क्वारंटाइन कर दिया जाए। हमें यहाँ पर यह भी पता चलता है कि पॉलिटिशियन ने जो भी कुछ बोला था वो बिल्कुल सरासर झूठ था, क्योंकि वो अगले आने वाले इलेक्शन के अंदर जीतना चाहती थी। यहाँ पर हम देखते हैं कि ऑन्जो के फादर के साथ में जो एक और फायर फाइटर था वो लड़ता है इस पॉलिटिशियन से कि आपने अच्छा नहीं किया, आप लोगों के सामने अच्छा बनना चाहती है क्या, ये सिचुएशन इस टाइम ऐसी है? लेकिन यहाँ पे पॉलिटिशियन के साथ वाले लोग इसी फायर फाइटर को डांटने लगते हैं कि यहाँ पे तुम्हारा कोई काम नहीं है, जो हमने किया है वो बिल्कुल ठीक किया है।
तभी यहाँ पे आर्मी वाले लोग आते हैं और इस पॉलिटिशियन को अपने साथ लेके जाने वाले थे और कहते हैं कि आप सब लोगों को दूसरे क्वारंटाइन में रखा जाएगा। लेकिन एमएलए के साथ वाले लोग बिल्कुल आगे खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि आपको हमारी डेड बॉडी के ऊपर से जाना पड़ेगा। अब ये सारे सोल्जर भला किसी की बात सुनने वाले थे क्या? इन सबको बुरी तरीके से पीट दिया जाता है और उसके बाद में ये लोग एमएलए को अपने ही साथ ले जाते हैं। दूसरी तरफ हम डिटेक्टिव और पुलिस वाले को भी देखते हैं। इन्होंने ही सारी इन्फॉर्मेशन दी थी, लेकिन इनके साथ में भी वही बर्ताव किया जा रहा था जो कि सबके साथ किया जा रहा था। सीन यहाँ पे हाइसन स्कूल के टेरेस पे शिफ्ट होता है, जहाँ पे जोर जोर से बिजलियां कड़क रही थी। इसी कारण नामारा की तबीयत खराब हो रही थी और उसके कानों में दर्द हो रहा था। देखते ही देखते यहाँ पे तेज बारिश शुरू हो जाती है। इस बारिश के कारण सब लोग खुश हो जाते हैं उस पानी को देखते हुए, लेकिन इसी बारिश में ये लोग काफी ज्यादा रोते भी हैं कि इनके पास कोई होप नहीं बची, इन्हें बचाने के लिए कोई नहीं आएगा। इन्होंने खुद को जिंदा रखने की बहुत कोशिश करी, लेकिन फिर भी इन्हें कोई नहीं बचा सका। आखिर में आके सान एक डिसीजन लेता है। यहाँ हम देखते हैं कि गुएनाम की भी हालत खराब हो रही थी क्योंकि वो भी ज़ॉम्बी था और उसके भी कानों में दर्द हो रहा था। यहाँ पे सान अपने सारे दोस्तों को कहता है कि यहाँ पे खड़े रह के उम्मीद करने से तो अच्छा है कि हम अपनी जान बचाते हुए मर जाएं। यहाँ हमें बचाने के लिए कोई नहीं आएगा, हमें स्कूल के नीचे उतरना पड़ेगा, ग्राउंड से होते हुए हम सीधा पहाड़ियों की तरफ चले जाएंगे। ऑन्जो भी इस बार कहती है कि उन पहाड़ियों पे जाने का रास्ता तो मुझे भी पता है, मैं अपने फादर के साथ वहाँ ट्रैकिंग करने के लिए गई थी, लेकिन ज़ॉम्बीज का खतरा तो अभी तक था। तो आपस में कोई बोलता है कि नामारा हमारे साथ है ना, वो सबसे फाइट कर लेगी। तो नामारा बोलती है कि इस टाइम तक मैं भी बहुत कमजोर हो चुकी हूँ और वैसे भी इस टाइम ज़ॉम्बी तुम लोगों की आवाज नहीं सुन पाएंगे, इंसानों और ज़ॉम्बी की स्मेल इस पानी के अंदर मिक्स हो जाएगी और बारिश इतनी तेज है कि वो तुम्हारे कदमों की आवाज भी नहीं सुन पाएंगे। तो अगर हम लोगों को निकलना है तो हम यहाँ से निकल सकते हैं। सभी हिम्मत करते हुए टेरेस का डोर ओपन करते हैं, नीचे उतरते हैं, जहाँ पे कटे फटे बहुत सारे ज़ॉम्बीज दिख रहे थे। यहाँ पे आर्चरी वाला मिजन का ग्रुप भी एक बॉक्स के अंदर छुप गया था और बारिश होने के कारण इनके भी आसपास कम ज़ॉम्बी थे, इसी कारण ये बाहर निकलते और आगे की तरफ पहाड़ी के पास जाने की कोशिश करते हैं। जिस टाइम ये पूरा ग्रुप आगे की तरफ बढ़ रहा था उसी टाइम इन्हें एक ज़ॉम्बी मिलता है, लेकिन फिर भी ये झाड़ियों में छुपते हुए आगे बढ़ते जाते हैं। सान कहता है कि अगर कोई भी मरेगा तो सबसे पहले उसके सामने मैं आऊंगा, तुम सब लोग भाग जाना और मैं सबको डिस्ट्रैक्ट कर लूंगा। ऑन्जो उस टाइम उसे मना करती है कि ऐसा कुछ भी नहीं करोगे तुम। कुछ दूर आगे जाने के बाद इनके सामने एक ट्रक था, कुछ लोग तो ट्रक के नीचे चले जाते हैं, लेकिन सान वहीं पे था और सान के सामने उसकी मॉम आती है और सान का नाम पुकारने लगती है। और इसी सस्पेंस के साथ ये एपिसोड गाइस यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे सान और इसके साथ में जितने भी स्कूल के फ्रेंड्स थे ये लोग भाग रहे थे, लेकिन अब सान के सामने उसकी मॉम खड़ी थी। और इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर टेंथ की शुरुआत होती है, जहाँ पे सान को एक तरफ दूर कर लिया जाता है और बाकी सारे दोस्त इस ज़ॉम्बी को दूर करने लगते हैं। किसी को भी ये बात नहीं पता थी कि ये सान की मॉम है, इसी कारण सभी लोग इस ज़ॉम्बी के ऊपर काफी जोर से अटैक करते हैं। यहाँ सान गुस्से में आता है और अपने ही दोस्तों को बुरी तरीके से मारता है। सबसे पहले तो टेसू पिटता है, लेकिन तभी वहाँ पे ऑन्जो आती है जो कि सान को वहाँ से दूर ले जाती है, जिसके बाद में सभी अपनी जान बचाते हुए बास्केटबॉल कोर्ट की तरफ जाने लगते हैं। सान की पूरी हिम्मत टूट चुकी थी क्योंकि पहले ही उसकी मॉम ज़ॉम्बी बन चुकी थी और ऊपर से इन्हीं लोगों के ऊपर अटैक कर रही थी। तो ये सीन सान के लिए बहुत ही ज्यादा बुरा था। सान को अपने फ्लैशबैक्स भी याद आने लगते हैं। इधर यहाँ पे एथलीट और मिशन का ग्रुप भी यहाँ से बाहर निकल चुका था। उन्हें लगता है कि ये जितने भी लोग भाग रहे हैं वो सारे ज़ॉम्बी है, इसी कारण ये भी उनका पीछा करने लगते हैं। एक ग्रुप आगे निकल चुका था, लेकिन पिंक स्वेटर वाली लड़की और उसी की फ्रेंड यहाँ पे अटक जाते हैं। ये पिंक स्वेटर वाली लड़की अपनी फ्रेंड से मदद मांगती है, लेकिन इस लड़की को दिख चुका था कि पीछे से ज़ॉम्बी आ रहे हैं, इसी कारण ये सेल्फिशनेस दिखाती है और अपनी फ्रेंड को वहीं छोड़ जाती है और वहाँ से अकेली भाग जाती है। तभी इनके ग्रुप का एक मेंबर और आता है और इसी की हेल्प करता है, लेकिन तब तक बहुत सारे ज़ॉम्बी यहाँ पे आ चुके थे और तभी इनकी जान बचाने के लिए यहाँ पे एथलीट पहुंच चुकी थी, जो कि अपने एरो से एक एक करके सबको मार देती है। आखिरकार फाइनली काफी एपिसोड्स बाद ये दोनों भाई बहन मिल चुके थे, जहाँ इस लड़के को अभी तक बिलीव नहीं होता कि इसकी बहन इसे बचाने के लिए आई है। एक प्रॉब्लम खत्म होके ये लोग बास्केटबॉल कोर्ट में पहुंचे ही थे कि तभी यहाँ पे नामारा बोलती है कि भागो यहाँ से, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी यहाँ से निकल जाओ। बिजली चमकती है और सभी लोग देखते हैं कि अंदर तो काफी सारे ज़ॉम्बी भरे हुए हैं। एथलीट को यहाँ एक रूम मिल जाता है और वो रूम ओपन करके सबको अंदर बुलाने लगती है, लेकिन मिजिन का जो फ्रेंड था जो कि काफी ज्यादा इंजर्ड हो रखा था उसे कोई पुल नहीं कर रहा था। मिजिन अकेली उसे पुल कर रही थी, इसी कारण ये लड़का सोचता है कि इसके कारण मिजिन की जान भी खतरे में पड़ जाएगी और उसे भी ज़ॉम्बी आके मार डालेंगे। इसी कारण वो ज़ॉम्बी के सामने गिर जाता है ताकि सारे ज़ॉम्बीज आके उसे खा ले और मिजिन अंदर चली जाए। अब यहाँ पे एक एक मेंबर वापस से गायब होते जा रहे थे। मिजिन का फ्रेंड यहाँ पे गिर गया। इसी के साथ में एथलीट ग्रुप के अंदर जो एक और लड़का था वो भी यहाँ पे अकेला छूट जाता है। सारे ग्रुप वाले एक साथ बैठे होते हैं, सभी डरे हुए थे, जिसके बाद में टेसू को पता चल चुका था कि वो सान की मॉम है और उसे ही टेसू ने बुरी तरीके से मारा था। टेसू यहाँ पे आके सान से माफी मांगता है कि उसे नहीं पता था कि वो उसकी मॉम है, लेकिन सान इस टाइम किसी की बात नहीं सुनता। ऑन्जो उसे अपने पास बुलाती है, जहाँ पे सान जोर जोर से रोने लगता है। वो लड़की जिसने खुद की ही फ्रेंड की मदद नहीं की थी वो आखिरकार ग्राउंड में अकेली खड़ी थी, उसकी मदद करने के लिए कोई भी नहीं था, जहाँ ज़ॉम्बी उसके ऊपर अटैक कर चुके थे और वो भी एक ज़ॉम्बी में बदल गई थी। सीन यहाँ पे कंट्रोल रूम में शिफ्ट होता है, जहाँ पे मिस्टर ली की वीडियो दिखाई जा रही थी। उनका जो आखिरी वीडियो था उसमें उन्होंने यही बताया है कि कोई एंटीडोट नहीं मिला है, अगर उपाय है तो सिर्फ और सिर्फ ज़ॉम्बीज को जलाने का उपाय है, इनका एक सेल भी नहीं बचना चाहिए। अगर लापरवाही की गई कि इसका कोई एंटीडोट बना लिया जाएगा तो ये सबसे बड़ी बेवकूफी होगी। सिर्फ एक ही उपाय है कि इन सारे के सारे ज़ॉम्बीज को जला दिया जाए। कैप्टन को अभी भी इस बात पे बिलीव नहीं होता है और वो अपने साइंटिस्ट को कहता है कि आप जल्द ही ये वायरस बनाइए ताकि पता कर सके कि मिस्टर ली ने जितनी भी बातें कही है वो सारी सच भी है या नहीं है। तभी यहाँ पे कैप्टन के पास एक न्यूज और आती है कि धीरे धीरे करके इनका मार्शल लॉ खत्म होने वाला है और इसी के साथ में बाउंड्रीज भी ओपन की जा रही है, यानी कि कहीं ना कहीं ये ज़ॉम्बी यहाँ से बाहर ना निकल जाए या फिर बाहर की पब्लिक इस सिटी में ना आ जाए। टाइम के साथ साथ ये वायरस बार बार में बदलता जा रहा था, इसी कारण कोई भी इस वायरस को डिटेक्ट नहीं कर पा रहा था। वहीं पे हम एमएलए को देखते हैं जिसे पूरा पूरा बिलीव था कि उसे तो अब पूरी की पूरी टीम लेने आएगी इस क्वारंटाइन सेंटर से बाहर निकालने के लिए, लेकिन ये चाल इस एमएलए के ऊपर खुद उल्टी पड़ गई।
एमएलए की टीम का एक मेंबर आता है, वो भी रेजिग्नेशन लेटर लेके और एमएलए को कहता है कि आपने जो वर्ड्स बोले थे और आपने जो अपना स्टेटमेंट दिया था उसके कारण सारा इल्जाम अब आप पे लग रहा है एक फायर फाइटर को भगाने के लिए। तो अगर आपको अपनी इज्जत प्यारी है तो आपको बस ये रेजिग्नेशन लेटर एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। एमएलए इस टाइम पे कुछ नहीं बोल पाती क्योंकि उसने सोचा था कि उसके साथ तो सब कुछ अच्छा होगा, लेकिन उसे ही टीम से बाहर निकाल दिया जाता है। यहाँ पे हम ओंजो के फादर को भी देखते हैं जो कि अब स्कूल में आगे बढ़ने के लिए कुछ कलरफुल लेस ले लेता है। अब अगली सुबह धीरे धीरे करके सब लोग उठ जाते हैं। पिछली रात काफी तेज बारिश हुई थी। यहाँ पे ओंजो और सान एक साथ में बैठे थे, जहाँ पे अब इन दोनों के बीच का झगड़ा कम होता जा रहा था और इसी के साथ में ये डिसाइड करते हैं कि यहाँ से बाहर निकल के हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे क्योंकि शायद अब इन दोनों के ही पेरेंट्स इनके साथ में नहीं है। यहाँ पे ओंजो के फादर पेड़ों के ऊपर निशान लगा रहे थे कि कहीं वो गलती से वापस से इसी जगह ना पहुंच जाए, लेकिन काफी दिनों से भूखे रहने के साथ में डिहाइड्रेशन भी उन्हें हो चुका था और इसी कारण वो चक्कर खा के वहीं गिर जाते हैं। यहाँ नामारा सबको बताती है कि ये जगह हमें जल्दी खाली करनी पड़ेगी, मुझे महसूस हो रहा है कि ज़ॉम्बीज हमें जल्द ही यहाँ पे ढूंढ लेंगे। यहाँ पे एथलीट का भाई उससे पूछता है कि दीदी आपका तो कोई टूर्नामेंट था ना, क्या आप नेशनल में सेलेक्ट हो चुकी हैं? अब जब सिचुएशन इतनी खराब हो चुकी थी तो यहाँ पे कौन सा नेशनल और कौन सा गेम देखना बाकी रह गया था। तो मिजन बात को संभालती है और खुद की फ्रेंड की बढ़ाई करते हुए बोलती है कि हाँ ये तो नेशनल में सेलेक्ट हो गई है, हालांकि एथलीट नेशनल में सेलेक्ट नहीं हुई थी। तो एथलीट का भाई बोलता है कि दीदी सच बताओ आप नेशनल के अंदर सेलेक्ट हो गई, यानी कि आप नेशनल खेलने के लिए जाएंगी, अब तो आपको कॉलेज में भी एडमिशन मिल जाएगा। तभी यहाँ पे टेसू पहुंचता है जो कि एथलीट को बोलता है कि मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ, मैं हमेशा से तुमको देखता था और साथ ही साथ अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करने के बारे में भी सोचता था। एथलीट कहती है तुम वही लड़की हो ना जो मेरे भाई को हमेशा साला साला कह के बुलाते हो। तो टेसू एकदम से हंसने लग जाता है। एथलीट अपना हाथ देती है खड़े होने के लिए तो टेसू को लगता है कि ये लड़की तो मेरी बात मान गई। तभी ये एथलीट खड़ी होती है और धमाधम करके टेसू को बहुत बुरी तरीके से मारती है कि साले तुझे शर्म नहीं आई मुझे ऐसी चीजें कहते हुए। तो टेसू कहता है कि मैं मरने से पहले बस यही आखिरी बात बोलना चाहता था, मुझे नहीं पता कि यहाँ पे कब ज़ॉम्बी आ जाएंगे और मैं कब ज़ॉम्बी बन जाऊंगा, तो इसीलिए यही रीजन था कि मैं तुम्हें ये बात बोलना चाहता था, तो आखिर मैंने गलती क्या की। इधर हम यहाँ पे गुएनाम को भी देखते हैं जिसकी पूरी बॉडी टूट चुकी थी, उसके बावजूद भी वो टेरेस पे आ चुका था सान को ढूंढने के लिए, उसे वहाँ पे कोई भी नहीं मिलता। अब यहाँ पे सुयो को एक आइडिया आता है, उसे यहाँ पे जितने भी ये बॉक्सेस दिखते हैं ये इन सबसे शील्ड बनाने के बारे में सोचते हैं और फिर इसकी मदद से बाहर निकलेंगे। लेकिन यहाँ पे मिजन और एक लड़की के बीच में बहस हो जाती है। लड़का बोलता है कि हम लोगों को शील्ड लंबी बनानी चाहिए, जबकि मिजन बोलती है कि इन बॉक्सेस को हमें ढकना चाहिए। इन दोनों में ही बहस काफी ज्यादा बढ़ जाती है और झगड़ा हो जाता है, जिसके बाद में इन लोगों को नामारा चुप कराती है। तो मिजन पूछती है कि आखिर तू कौन है। तब जाके नामारा बोलती है कि वो क्लास की प्रेसिडेंट है। हालांकि अगर वो किसी को इस टाइम पे बोल देती कि वो ज़ॉम्बी है तो वैसे ही सारे के सारे लोग डर जाते। जिसके बाद अब वोट होता है इस लड़के और मिजन के बीच में कि शील्ड को लंबा रखा जाए या फिर इसे बॉक्स की तरह बनाया जाए। सब लोग इसे लंबा रखने के बारे में सोचते हैं क्योंकि शायद ज़ॉम्बीज को चढ़ना नहीं आता है।
यहाँ दूसरी तरफ कैप्टन को अब साइंटिस्ट बताते हैं कि हमने जो वायरस बनाया है वो तकरीबन 19% तक मिस्टर ली के वायरस से मैच खाता है। इसका मतलब है कि पहली बात तो इसका कोई एंटीडोट नहीं निकलेगा, दूसरी बात ये है कि ये वायरस नया बनाया गया है। इसी के साथ में जिस इंसान को ये वायरस इंजेक्ट हो जाता है उस इंसान का दिल धड़कना बंद हो जाता है, यानी कि ये ज़ॉम्बी एक जिंदा लाश है। ये वायरस सीधा दिमाग के ऊपर अटैक करता है और उसके बाद में दिमाग से कंट्रोल हो रखे ज़ॉम्बी इधर उधर घूम रहे हैं। जो ज़ॉम्बी बन चुके हैं उनके अंदर तो पूरे पूरे सिम्टम्स हैं, लेकिन तभी वो कैप्टन यहाँ पे यूंजे को देखता है, क्योंकि यूंजे के अंदर ज़ॉम्बी वाले कोई भी सिम्टम नहीं थे। वो बिल्कुल नॉर्मल लड़की की तरह आई थी और ऊपर से उसका दिल भी धड़क रहा है, यानी कि इस वायरस की कई सारे फेसेस हैं। कैप्टन यहाँ पे मार्शल लॉ को बढ़ाने के लिए एक मीटिंग अरेंज करने के लिए बोलता है। यहाँ सारे बच्चे एक दूसरे को अच्छी तरीके से कवर कर लेते हैं ताकि अगर कोई ज़ॉम्बी बाइट भी करे तो ये इन्फेक्टेड ना हो। सान को यहाँ पे एक चॉकलेट बार मिलती है और वो सबको दिखा देता है, लेकिन वो चॉकलेट एक्सपायर हो रखी थी। लेकिन अब इस सिचुएशन में जब इनके साथ में काफी दिन निकल चुके हैं, इन्होंने कुछ खाया पिया नहीं है, तो ये एक्सपायरी चॉकलेट बार भी इन्हें बहुत अच्छी लग रही थी। इनमें से कुछ मेंबर इसे एक एक बाइट करके खाते हैं तो कुछ इसे आगे बढ़ा देते हैं। सान यहाँ पे ऑन्जो को हैंड ग्लव्स पहनाता है। सभी लोग वापस से हिम्मत करते हैं और उसके बाद दरवाजा खोल के बाहर निकल जाते हैं, लेकिन बाहर निकलते ही यहाँ पे काफी सारे ज़ॉम्बी आ जाते हैं। ये लोग इस बॉक्सेस का राउंड बना देते हैं और इसे फिर बांध भी देते हैं, लेकिन आगे इसे धक्का नहीं दे पाते क्योंकि काफी सारे ज़ॉम्बी इसके आसपास आ चुके थे। तो पहले ही तो इतने भारी बॉक्सेस और उसके बाद में इतने सारे ज़ॉम्बी, तो आखिर धक्का कैसे लग पाता। ज़ॉम्बी तो एक के बाद एक इनके ऊपर बुरी तरीके से अटैक कर रहे थे, ना तो अब ये पीछे भाग सकते थे ना ही ये आगे चला पा रहे थे, यानी कि ये सारे स्टूडेंट इस सिचुएशन में बहुत बुरी तरीके से फंस जाते हैं। इन्हीं में से वही लड़का जिसका मिजिन के साथ में झगड़ा हो रहा था, उस टाइम पे काफी सारे ज़ॉम्बी मिजिन को बाइट करने ही वाले थे कि तभी ये लड़का मिजिन को बचाने के चक्कर में ज़ॉम्बी को धक्का देता है और वही ज़ॉम्बी इस लड़के के हाथ पे काट लेता है। ये लड़का समझ चुका था कि अब इसके पास में बिल्कुल भी टाइम नहीं है और अगर ये अंदर रहा तो भी कोई फायदा नहीं होगा, इसी कारण ये सबको बिना गुड बाय किए ही वहां से बाहर निकल जाता है ताकि कई सारे ज़ॉम्बी उसके ऊपर आ जाए और ये लोग अपनी ट्रॉलीज को आगे निकाल पाए। वो लड़का बाहर कूदता है, काफी सारे ज़ॉम्बीज को अलग करता है और ट्रॉली को भी दूर तक खींचता है, लेकिन आखिर कब तक बच पाता। ये लड़का भी पूरी तरीके से ज़ॉम्बी में बदल जाता है और अब अपने ही दोस्तों पे अटैक करने लगता है, यानी कि एक मेंबर और कम हो गया। इधर कंट्रोल रूम के अंदर मीटिंग होती है कि धीरे धीरे करके ये लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं और कहीं ना कहीं बाहर की बाउंड्री से लोग भी यहाँ पे आने वाले हैं, तो या तो मार्शल लॉ बढ़ाया जाए ताकि बाहर की सिटी का कोई इंसान यहाँ ना आ सके और यहाँ का कोई ज़ॉम्बी बाहर ना जा सके। लेकिन आखिर ये बात कैप्टन को पता कैसे चली, क्योंकि कैप्टन का एक और कलीग था जो कि दूसरी गवर्नमेंट के कंट्रोल रूम के अंदर बैठा था, इसी कारण कैप्टन को ये सारी बातें पता चली थी। कैप्टन के पास अब कोई ऑप्शन नहीं था, इसी कारण वो कहता है कि वो हाइसन स्कूल के ऊपर एक न्यूक्लियर बॉम्ब गिराएगा। कुछ सोल्जर मना करते हैं कि यहाँ पे अभी रेस्क्यू करना बाकी है, लेकिन कैप्टन के पास कोई ऑप्शन नहीं था क्योंकि कुछ लोगों के अंदर तो सिम्टम्स दिखाई ही नहीं दे रहे थे। अगर उन्हें रेस्क्यू कर लिया गया और वो बाद में जाके ज़ॉम्बी बन गए तो पूरी की पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। इसी के कारण जिन लोगों की जान बच रही है उससे ज्यादा इन लोगों को खत्म करना जरूरी है। ये लोग हाइसन स्कूल पे न्यूक्लियर बॉम्ब गिराने वाले थे। इतनी ही देर में योंजे, जो कि पूरी तरीके से ज़ॉम्बी नहीं बनी थी बल्कि इंसान थी, वो खुद को फ्री कर लेती है, बाहर आती है और उसके बाद में लिखती है कि इसे भूख लग रही है, यानी कि योंजे जो कि आधी ज़ॉम्बी और आधी इंसान है, बहुत ज्यादा डेंजरस है। इधर यहाँ पे ऑन्जो के फादर भी स्कूल के अंदर एंटर कर चुके थे, लेकिन इनके पीछे भी कुछ ज़ॉम्बी लग चुके थे। ये सीढ़ियों से नीचे गिरते हैं, जिसके बाद का सीन कट हो जाता है। सुयोग और ऑन्जो दोनों मिलकर दरवाजे को खोलने की कोशिश कर रहे थे और बाकी सभी इन ट्रॉली को पकड़ के खड़े थे। काफी देर हो जाती है, लेकिन फिर भी दरवाजा खुलता नहीं है क्योंकि दरवाजा दूसरी तरफ से बंद था। यह आवाजें तो अब गोयनाम भी सुन चुका था और वो भी इन लोगों को स्मेल करते हुए आगे की तरफ बढ़ रहा था। नामारा ने भी अपना पूरा दम लगा के ये ट्रॉलीज बिल्कुल पास पास कर दी ताकि ज़ॉम्बी अंदर ना आ सके। आखिर के अंदर ऑन्जो जोर से दरवाजे पे धक्का देती है और दरवाजा खुल जाता है, लेकिन दरवाजे के बाहर गोयनाम नहीं बल्कि उसके खुद के फादर खड़े थे। ऑन्जो भाग के अपने फादर को गले से लगा लेती है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। All of us are dead के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि ऑन्जो अपने फादर को देखते ही उनसे गले से लग जाती है और उसके बाद में सारे बच्चे रूम से बाहर निकल आते हैं। यहाँ पे गोयनाम अभी तक सबको ढूंढ रहा था और वो स्मेल करता हुआ उसी रूम में पहुंच गया जहाँ पे एथलीट के साथ उसका एक फ्रेंड और था। ये भी इस टाइम तक ज़ॉम्बी नहीं बना था और खुद की जान बचाने के लिए एक जगह पे रुका हुआ था। इस लड़के को लगता है कि गोयनाम ज़ॉम्बी नहीं है और वो गोयनाम को कहता है कि तुम यहीं रुक जाओ, बाहर मत जाओ, नहीं तो तुम भी ज़ॉम्बी बन जाओगे। अब इस लड़के को क्या पता था कि गोयनाम तो पहले से ही ज़ॉम्बी है। गोयनाम पूछता है कि बताओ सान कहाँ पर है। ये लड़का सान के बारे में नहीं जानता था क्योंकि इतना बड़ा ग्रुप था। गोयनाम इस लड़के को कहता है कि यहाँ से भाग जा, नहीं तो मैं तुझे मार डालूंगा। लड़के को समझ में आ चुका था कि गोयनाम जरूर ज़ॉम्बी है, इसी कारण वो सान के बारे में कुछ नहीं बताता और वहाँ से भागने लगता है। लेकिन तभी गोयनाम आता है और बोलता है कि क्या तुझे भूख लग रही है, और उसके बाद में खुद ही इस लड़के को इन्फेक्टेड कर देता है और फिर से फेंक के कहता है कि भाग जाए यहाँ से। यहाँ पे ऑन्जो के फादर बाकी सारे बच्चों को कहते हैं कि यहाँ से पीछे जाने का रास्ता है, पहाड़ी पे से होते हुए हम शहर में पहुंच जाएंगे, जितना जल्दी हो सके यहाँ से निकल जाओ। लेकिन फिर से ये बच्चे भागते हुए कोर्ट के अंदर पहुंच जाते हैं। इन लोगों ने दरवाजा तो बंद कर ही लिया था, लेकिन कुछ ही देर के अंदर यहाँ पे ज़ॉम्बी उन दरवाजे को तोड़ते हुए आगे की तरफ आते जाते हैं। ऑन्जो के फादर एक फ्लैश लाइट जलाते हैं अपने बैग के अंदर से और उसे सभी ज़ॉम्बी को दिखाते हैं। ज़ॉम्बी अट्रैक्ट होते हैं और उनकी तरफ भागने लगते हैं। ऑन्जो के फादर बच्चों को बोलते हैं कि निकलो यहाँ से, मैं पीछे से देख लूंगा। अब ऑन्जो के फादर ने अपनी बेटी और उसके साथ सारे दोस्तों को बचाने के लिए खुद की जान खतरे में डाल दी। वो बाहर जाने से पहले पूरा दरवाजा बंद कर लेते हैं और खुद को अंदर ही रख देते हैं। ऑन्जो अपने फादर का हाथ देखती है जहाँ पे उसके फादर का हाथ इन्फेक्टेड हो रखा था, इसी कारण ऑन्जो के फादर बाहर भी नहीं गए थे। वो बार बार में ज़ॉम्बीज को अपनी तरफ करते हैं और फ्लेयर गन फेंकते जाते हैं। ये सीन गाइस बहुत ही ज्यादा इमोशनल था, जहाँ पे ऑन्जो अपने फादर को देखते हुए भी वहाँ उन्हें बाहर नहीं निकाल पाई। सुयोग और सान आके ऑन्जो को अपने साथ ले जाते हैं और आखिर में तो अब सारे ज़ॉम्बी ने मिलकर ऑन्जो के फादर को भी नहीं छोड़ा था। ये सभी लोग मिलके उस कंस्ट्रक्शन वाली बिल्डिंग में चले जाते हैं जो कि हमने स्टार्टिंग में देखी थी। लेकिन नामरा वहीं पे रुक जाती है और बोलती है कि ये जगह भी सेफ नहीं है, यहाँ पे भी आसपास बहुत सारे ज़ॉम्बी है। ज़ॉम्बी से बचते हुए ये लोग फर्स्ट सेकंड फ्लोर पे पहुंच जाते हैं और उसके बाद में इन्हें एक विंडो दिखाई देती है। धीरे धीरे करके सारे के सारे विंडो से बाहर निकल जाते हैं और फिर से छुप के बैठ जाते हैं। नामरा सबको कहती है कि बिल्कुल धीरे बात करो, ये हमें सुन सकते हैं। ऑन्जो तो जस्ट अभी अभी अपने फादर को मरते हुए देख के आ रही थी, इसी कारण वो रो रही थी और एथलीट ने उसका मुंह पकड़ रखा था, जिसके बाद सान उसके पास आके बैठ जाता है। यहाँ पे हम मिस्टर ली की बायोग्राफी देखते हैं, जहाँ पे वो कहते हैं कि ये वायरस इतना ज्यादा खराब है कि इसने इंसानों को मार दिया है। मरे हुए इंसानों के लिए तो सबको ये सेटिस्फेक्शन हो जाती है कि वो इंसान इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन बदले हुए इंसानों का क्या किया जा सकता है। उसका मीनिंग था कि जो लोग एक दूसरे को जानते थे, ज़ॉम्बी बनने के बाद अब वो पूरी तरीके से जानवर में बदल चुके थे। ऑन्जो के फादर और सान की मॉम जो कि सालों से एक दूसरे के नेबर रहा करते थे, वो भी ज़ॉम्बी बनने के बाद बस इधर उधर घूम ही रहे थे। यहाँ पे गुएनाम सबको स्मेल करता हुआ उसी जगह पे पहुंच जाता है जहाँ से ऑन्जो के फादर ने इन्हें रूम से बाहर निकाला था, जिसके बाद हम गुएनाम को देखते हैं और ये उस लड़के के फिर से पास आता जाता है। इस लड़के में अभी भी बहुत ज्यादा जान बची थी और ये ज़ॉम्बी नहीं बना था। गुएनाम को मारने के लिए वो एक तीर उठाता है और उसके गर्दन में मारता है, लेकिन गुएनाम जब अब तक नहीं मरा तो वो इस तीर से क्या मरता। लेकिन ये लड़का पूरी तरीके से ज़ॉम्बी बन चुका था। अब यहाँ पे सारे बैठे थे, किसी को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये लोग आखिर यहाँ से निकल जाए या फिर यहीं पे बैठे रहे, वेट करे या फिर रेस्क्यूअर इन्हें बचा लेंगे। तब यहाँ पे एथलीट और मिजिन खड़े होते हैं और वो कहते हैं कि हम सीनियर है तो आगे की जिम्मेदारी भी हम ही लेंगे। हम दोनों अलग अलग डायरेक्शन के अंदर जाते हैं और देख के आते हैं कि यहाँ से निकलने का क्या रास्ता हो सकता है। यहाँ पे सान ऑन्जो के पास बैठा था और उसे बस सिंपैथी देता जा रहा था कि जो भी होगा अब ठीक ही होगा। सान के सामने उसकी मॉम ज़ॉम्बी बन गई और वहीं पे ऑन्जो के सामने उसके फादर ज़ॉम्बी बन गए। इन दोनों की लाइफ में कुछ भी नहीं बचा, लेकिन फिर भी सान और ऑन्जो भी एक दूसरे के सपोर्ट में थे और इन दोनों को अपनी पुरानी पुरानी बातें याद आती है कि कैसे सान हमेशा से ही ऑन्जो को पसंद करता था। यहाँ हम गुएनाम को देखते हैं जो कि अब स्मेल करता हुआ उस रूम में पहुंच गया था जहाँ से ऑन्जो के फादर ने सभी को यहाँ से बाहर निकाल दिया था। यहाँ पे गुएनाम को इन्हीं के ग्रुप का एक फ्रेंड दिखाई देता है और गुएनाम बोलता है कि ये भी ज़ॉम्बी बन गया और उसी को एक किक मार के वहाँ से बाहर निकल जाता है। लेकिन बाहर जाते ही उसे पहाड़ी का रास्ता मिल जाता है। यहाँ पे कंट्रोल रूम में कैप्टन ने एक एक्सपेरिमेंट किया जहाँ पे दो ज़ॉम्बी रखे हुए थे। वहाँ पे इन्होंने साउंड फ्रीक्वेंसी काफी तेज कर दी थी। इस बात से पता चलता है कि ज़ॉम्बी साउंड को बर्दाश्त नहीं कर सकते और उसी की तरफ अट्रैक्ट होते जाते हैं। यानी कि अगर सारे ज़ॉम्बीज को एक तरफ इकट्ठा करना है तो शहर के अंदर साउंड फ्रीक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी। इसी के लिए चार जगहें चुनी गई, एक हाइसन फ्यूचर कॉलेज, एक हाइसन स्कूल, एक चौराहा और इसी के साथ में एक ग्राउंड। हम देखते हैं कि यहाँ पे नामरा की तबीयत काफी ज्यादा खराब होने लग जाती है। वो ज़ॉम्बी वायरस से इन्फेक्टेड थी, कहीं ना कहीं वो ठीक भी थी, लेकिन ये वायरस अब उसके ऊपर हावी होने लग रहा था। उसकी बॉडी उसे अंदर से बार बार कह रही थी कि जो भी उसके आसपास है उसे खा लो। नामरा इस बात से इतनी ज्यादा अफेक्टेड हो गई थी कि वो सुयोग को काटने ही वाली थी कि तभी वो खुद को कंट्रोल कर लेती है और वो खुद को ही बाइट कर लेती है, जिसके बाद में उसके हाथ में से ब्लड निकलने लग जाता है। सुयोग उसे कहता है कि शांत हो जाओ, तुम बिल्कुल ठीक हो, अगली बार अगर तुम्हारा ऐसा मन करे तो तुम मुझे काट लेना, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन इस टाइम तक नामरा की तबीयत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी। इसी कारण सुयोग उसकी एक आंख पे पट्टी बांध देता है। यहाँ पे एथलीट और मिजिन जब वापस आते हैं तो बताते हैं कि हमें इधर उधर जाने का कोई रास्ता नहीं मिला है। एक रास्ता स्कूल की तरफ है तो दूसरे रास्ते के नीचे बड़े बड़े सरिये लगे हुए हैं। तब यहाँ पे सान कहता है कि कोई भी एक जना टेरेस पे चला जाएगा और वो शोर करके सारे ज़ॉम्बी को अपनी तरफ दिखाएगा, बाकी सभी लोग रास्ता साफ होने के बाद में पहाड़ी की तरफ निकल जाएंगे। लेकिन ऑन्जो और बाकी सारे लोग मिलके कहते हैं कि अब अपनी कोई भी जान वेस्ट नहीं करेगा, किसी को भी किसी की जान बचाने के लिए अपने आप की कुर्बानी नहीं देनी है। तभी यहाँ पे नामरा को आवाज आती है कि ध्यान से सुनो, हेलीकॉप्टर्स आ रहे हैं और वो कुछ बोल रहे हैं। नामरा ध्यान से सुनती है और तब उसे पता चलता है कि पूरे शहर को खाली करवाया जा रहा है, ये लोग जल्द ही बॉम्ब गिराने वाले हैं और इनकी स्कूल पे भी बॉम्ब गिराया जाएगा, तो जितना जल्दी हो सके किसी सेफ जगह पे छुप जाओ। अब तो ये बच्चे और ज्यादा डर जाते हैं क्योंकि ना तो इन्हें कोई रेस्क्यू करने के लिए आया था और ना ही ये लोग अब कहीं यहाँ से बाहर निकल सकते थे। ऊपर से बॉम्ब कब गिरने वाला है इन्हें ये तक भी नहीं पता था। सारे ड्रोन्स को निकाल दिया गया था और ड्रोन्स को अलग अलग जगह पे एक्टिवेट कर दिया गया था साउंड फ्रीक्वेंसी ऑन करके। जहाँ जहाँ ज़ॉम्बी थे वो साउंड को सुन के एक जगह इकट्ठे होने लग रहे थे। अब इन लोगों को यहाँ से बाहर तो निकलना ही था और तभी इन लोगों को आवाज आती है गुएनाम की, चोंग सान। सान का फिर से दिमाग खराब हो जाता है कि गुएनाम अभी तक मरा क्यों नहीं है, उसे इतनी बार मारा जा चुका है। और तभी प्लास्टिक कर्टन हटाते हुए यहाँ से गुएनाम की एंट्री होती है। वो पहले सान को मारता है। सुयोग जब लड़ने के लिए आता है आगे तो गुएनाम उसे धक्का दे देता है। अब हमें सीन दिखाया जाता है पहले एपिसोड से लेके अब तक के एपिसोड में जितने भी स्टूडेंट्स थे और इसी के साथ में जितने भी अलग अलग कैरेक्टर्स दिखाए गए थे उनका बहुत ही शानदार ज़ॉम्बी वाला मेकअप करके उन्हें भगाया जा रहा था। गाइस सीरियसली अगर पैसा लगा है तो सिर्फ और सिर्फ इस सीन के अंदर लगा है, क्योंकि इतनी सारी पब्लिक एक साथ मेकअप करके एक जगह पे इकट्ठा करना बहुत बड़ी बात होती है। अब यहाँ पे बाकी सारे लोग तो सुयोग को ऊपर उठा रहे थे, वहीं पे सान की फाइट गोयनाम से हो रही थी। पहले ही ये बहुत पतली जगह थी जहाँ पे सान उससे फाइट नहीं कर पा रहा था। देखते ही देखते गोयनाम ने अपना बदला पूरा किया और सान को उसने बाइट कर लिया, यानी कि उस ज़ॉम्बी ने सान को भी इन्फेक्टेड कर दिया। अब तक गाइस ये किसी ने भी नहीं सोचा था कि जो इस पूरी सीरीज को लीड कर रहा है वो भी क्या ज़ॉम्बी बन जाएगा। जिसके बाद में सान ने गुस्से में आके गोयनाम को और धक्का दिया और वो वहाँ से नीचे गिर गया। यहाँ अब धीरे धीरे करके बॉम्ब गिराए जाने वाले थे। अब जब सान इन्फेक्टेड हो चुका था तो उसके पास में ऑन्जो भागती हुई आती है और कहती है कि तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, हम सब यहाँ से निकल जाएंगे। लेकिन सान और बाकी सभी अच्छी तरीके से जानते थे कि अगर कोई भी इन्फेक्टेड हो गया तो उसे बचाया नहीं जा सकता था। नामरा सिर्फ एक ऐसी लड़की थी जो इतने दिनों बाद तक में भी ज़ॉम्बी नहीं बनी थी। जाने से पहले सान अपना नेम बैच ऑन्सो को दे देता है और कहता है कि मैं मरने के बाद में भी तुम्हें हमेशा याद करूंगा। और गाइज ये इस सीरीज का वन ऑफ इमोशनल सीन में से एक था जहाँ पे ऑन्जो के हाथ में सान का नेम बैच था। ऑन्जो के पास घूम फिर के बस एक सान ही बचा था और वो भी अब ज़ॉम्बी में बदल चुका था। सान यहाँ पे जाने से पहले ऑन्जो को गले लगाता है काफी जोर से और उसे गुड बाय करता है। और अब सान चाहता था कि अगर वो ज़ॉम्बी बन चुका है तो वो बाकी सबकी जान जरूर बचाएगा। वो वहाँ से भागता है और सारे ज़ॉम्बी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और अपनी तरफ अट्रैक्ट करके उन्हें ऊपर की तरफ टेरेस पे लेके जाता है। यहाँ बाकी सब निकलते जाते हैं और रास्ता साफ देख के आगे बढ़ने लगते हैं। अब जब साउंड फ्रीक्वेंसी काफी तेज थी तो नामरा को भी प्रॉब्लम होने लग रही थी। इसी के साथ में गुएनाम भी अपने कान बंद कर रहा था। सान ने एक बहुत ही शानदार वाला ट्रैप बनाया था। वो सबको टेरेस पे ले आया और उसके बाद में लिफ्ट वाले स्पेस पे जंप कर गया। वो खुद तो शांति से खड़ा था और जो भी ज़ॉम्बी उसको पकड़ने वाले थे वो धम धम करके काफी सारी मंजिलों से नीचे गिरते जा रहे थे। गोएनाम ने अभी तक सान का पीछा नहीं छोड़ा था। यहाँ पे बाकी सारे लोग पहाड़ी की तरफ निकल चुके थे। गोएनाम सान को कहता है कि मुझे तुझे मारते हुए मजा नहीं आया था, तो बदला तो मैं तुझसे पूरा लूंगा। सान अपने हाथ में मिट्टी उठा लेता है और सोचता है कि वो इसे भी खड्डे में गिरा देगा, लेकिन गोएनाम जितना खराब ज़ॉम्बी अब तक किसी ने नहीं देखा था। वो सान के मारने से भी बच जाता है और आंखों में धूल गिरने के बाद में भी नीचे नहीं गिरता। और उसके बाद में सान और गोएनाम की बहुत शानदार वाली फाइट होती है जहाँ पे गोएनाम अपना बदला निकालता है और सान की आंख फोड़ देता है। इस बार सान की मदद करने के लिए कोई भी नहीं था। सान जिंदा था और सोचिए उसे कितना ज्यादा दर्द हो रहा होगा। वो फिर भी अपनी खुद की जान बचाता हुआ आगे बढ़ता है और गोएनाम को भी खड्डे की तरफ लेके जा रहा था। अब यहाँ पे उन चारों जगहों पे जहाँ ज़ॉम्बीज को इकट्ठा किया गया था वहाँ ब्लास्ट करवा दिया गया था। देखते ही देखते हर बिल्डिंग ब्लास्ट होने लगती है और पूरी की पूरी जगह ब्लास्ट हो जाती है। स्कूल के भी हर दरवाजे टूटते जा रहे थे, सारी विंडोज टूट चुकी थी। यहाँ पे सान को गोएनाम को लेके जंप नहीं करना चाहिए था, बल्कि सिर्फ गोएनाम को ही धक्का दे देना चाहिए था। लेकिन सान यहाँ पे गोएनाम को जिंदा नहीं देखना चाहता था, इसी कारण सान उसे पकड़ता है और अपने साथ में ही जंप करवा देता है। लेकिन यहाँ से निकलने वाली आग इन दोनों को ही जला देती है। इधर जो बच्चे पहाड़ी की तरफ भाग रहे थे उनको भी बहुत बुरी तरीके से झटका लगता है। यहाँ पे अब जब मिशन पूरा हो चुका था तो कैप्टन अपने जूनियर को कहता है कि कल रेस्क्यू मिशन ऑन कर देना, जो जो लोग बचे हैं उन्हें रेस्क्यू करके ले आना और अब आगे का मिशन तुम ही लीड करोगे। ये जूनियर बोलता है कि लेकिन सर आप कहाँ जा रहे हैं? तो कैप्टन बोलता है कि मैं बहुत ज्यादा थक गया हूँ, मैं सोने जा रहा हूँ। कैप्टन यहाँ पे एमएलए के पास आता है और उसे बोलता है कि हमने शहर को बचाने के लिए शहर पे बम गिराए हैं, जब आप यहाँ से बाहर निकल जाए तो लोगों की फैमिलियों को सांत्वना देना और सिर्फ आप ही ऐसा काम कर सकती है। ये बातें सुन के एमएलए को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि तुमने किसी के लिए कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा, जो लोग बच सकते थे उन्हें भी नहीं बचाया। लेकिन कैप्टन के पास कोई ऑप्शन नहीं था ये काम करने के अलावा। यहाँ से ये बात एमएलए ने भी सुनी, इसी के साथ में डिटेक्टिव और उनके साथ वाले लोगों ने भी सुन ली कि पूरे शहर को बर्बाद कर दिया गया है। कैप्टन यहाँ से खुद के रूम के अंदर पहुंचता है। वो वहाँ पे खुद की ऑफिशियल ड्रेस पहनता है और एक कन्फेशन सुनाता है कि हाइसन शहर से इन ज़ॉम्बी को बाहर नहीं निकाला जाना था और हाइसन शहर से ये वायरस कहीं और न जाए, इसी कारण इन्हें ये इतना बड़ा फैसला लेना पड़ा। अगर ये ब्लास्ट किए गए हैं तो इस सब की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ कैप्टन की होगी। ये सारी बातें बोल के कैप्टन एक वीडियो रिकॉर्ड कर लेता है, जहाँ पे हमें एक सीन ये दिखाया जाता है कि कैप्टन मिस्टर ली की वीडियो देख रहा था। मिस्टर ली बोलता है कि अगर सबको बचना है तो इस वायरस को जड़ से खत्म करना पड़ेगा और मिस्टर ली अपनी ही वाइफ और अपने बेटे के ऊपर पेट्रोल छिड़क देता है और उन्हें जलाने ही वाला था, लेकिन फिर भी एक बाप होने के कारण वो ऐसा नहीं कर पाता है और उन्हें नहीं जलाता है। यही बात कैप्टन वीडियो में बोलता है कि मिस्टर ली एक बाप था, इसी कारण वो अपने फैमिली को नहीं जला पाया, लेकिन उसे तो पूरे शहर के बारे में सोचना था। वीडियो खत्म होने के बाद कैप्टन अपने घर पे फोन करता है, अपनी वाइफ से बात करता है और अपने बच्चों के लिए पूछता है। कॉल खत्म होने के बाद वो अपने हाथ में एक गन ले लेता है। कैप्टन को ये गिल्ट था कि शायद अगर सब लोग मरे हैं तो इन सब का जिम्मेदार कैप्टन ही है और वो इतनी बड़ी जिम्मेदारी खुद के ऊपर ले रहा था और इस गिल्ट को लेके जीने से अच्छा था कि कैप्टन खुद ही मर जाए। कैप्टन एक गन निकालता और अपने चिन पे रखता और उसके बाद ट्रिगर दबा देता है, यानी कि कैप्टन ने अपनी जान दे दी थी। हम देखते हैं कि हाइसन सिटी पूरी तरीके से जल चुकी थी, यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा था। पूरे शहर के अंदर सिर्फ और सिर्फ राख थी। और हम आखिर के अंदर वो सीन देखते हैं जहाँ पे सान ने उन सारे ज़ॉम्बीज को नीचे गिराया था। कई सारे ज़ॉम्बी यहाँ पे जल के मर चुके थे। इसी के साथ में हम सान का हाथ देखते हैं और ऑन्जो का नीम बैच देखते हैं। तो आखिर के अंदर ये ऑन्जो का नीम बैच जला क्यों नहीं और सान का भी हाथ सलामत कैसे है? ये तो एक बहुत बड़े सस्पेंस के साथ एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है।
वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, अभी जो सीरीज कंटिन्यू चल रही है वो series all of us are dead की सीरीज है, जिसकी अब तक 12 पार्ट है और इसमें से 11 पार्ट अब तक मेरे चैनल पे एक्सप्लेन होकर अपलोड हो चुके हैं। जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से इसके लास्ट एपिसोड के आखिर में पूछा था कि इस सीरीज के एंड के बाद गाइस हम लोगों को कौन सी सीरीज एक्सप्लेन करनी चाहिए थी। अभी तक भी हमारे पास कमेंट्स आते जा रहे हैं, लेकिन हम लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि हमें कौन सी सीरीज एक्सप्लेन करनी चाहिए। तो गाइज अगर आप सभी लोग इस सीरीज को देख रहे हैं तो comment सेक्शन में अपनी फेवरेट सीरीज जरूर बताइएगा कि आपको हॉरर सीरीज पसंद है या फिर हॉलीवुड या फिर आप लोग बॉलीवुड लवर हैं। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं आप सभी लोगों को all of us are dead के लास्ट एपिसोड में ले चलती हूँ, जहाँ पे बहुत सारे सस्पेंस है और एक शानदार इमोशनल एक्शन सीक्वेंस का एपिसोड है। एपिसोड की शुरुआत उसी जगह से होती है जहाँ हर तरफ राख ही राख थी। लिफ्ट का वो बेसमेंट जहाँ पे कई सारे ज़ॉम्बी जले हुए गिरे हुए थे, वहाँ पे अभी भी हमें एक होप थी कि काश यहाँ पे सान जिंदा हो। क्वारंटाइन सेंटर में बैठा हुआ हर एक इंसान अपनी फैमिली को बैठ के रो रहा था, क्योंकि क्वारंटाइन सेंटर में जितने भी लोग थे वो जिंदा थे, लेकिन हाइसन सिटी के अंदर एक भी इंसान नहीं बचा था, सभी लोग मारे गए थे। यहाँ पे एमएलए के पास में जो रेजिग्नेशन लेटर था उन्होंने भी वो फाड़ दिया था, यानी कि अभी भी एमएलए पॉलिटिक्स में जाने के लिए बिल्कुल रेडी थी। यहाँ पे सीन पहाड़ी पे शिफ्ट होता है जहाँ पे बच्चे अभी भी बचे हुए थे, यानी कि वो ज्यादा इंजर्ड नहीं हुए थे, लेकिन टेसू के पैर के अंदर काफी ज्यादा चोट लगी थी और वो चल नहीं पा रहा था। वो अपने आंखों के सामने अपनी स्कूल को जलते हुए देख रहे थे। अगली सुबह सभी लोग उठते हैं और अब ये लोग आगे बढ़ने के बारे में सोचते हैं, लेकिन ओंजो किसी को भी आगे नहीं जाने देती और वो कहती है कि तुम्हें जाना है तो तुम लोग जाओ, मैं एक बार वापस से स्कूल जाऊंगी। ओंजो के मन में अभी भी था कि शायद सान जिंदा बच गया होगा। सुयोग ओंजो का पीछा करता है और सुयोग का पीछा नामरा करती है, यानी कि ये तीनों स्कूल की तरफ जाते हैं। नामरा उसी जगह पे खड़ी थी, यानी कि कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में, और स्मेल करके बताती है कि एक भी ज़ॉम्बी या एक भी इंसान यहाँ पे जिंदा नहीं बचा है। यहाँ पे उसे किसी की भी आहट महसूस नहीं हो रही है। वहीं पे ओंजो रोती हुई जोर जोर से सान को बुलाती है कि तुम एटलीस्ट एक बार तो मेरी बात मान लेते, हमारे साथ चलते, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया है। और उसके बाद में सुयोग और नामरा उसे शांत करते हैं और अपने साथ में वापस ले जाते हैं। अब ये लोग अपने आगे का सफर तय करते हैं। वहीं पे दूसरी तरफ सोल्जर की आर्मी हर घर में जा रही थी और वहाँ पे स्टिकर्स लगा रही थी कि कौन सी जगह सेफ है और कौन सी जगह अनसेफ है। नामरा को लगता है कि रेस्क्यू मिशन उसी के कारण फेल हुआ होगा, क्योंकि जब ये रेस्क्यू टीम आई थी तो उसी का टेम्परेचर अलग था, यानी कि वो भी एक ज़ॉम्बी थी और बाकी सब भी ज़ॉम्बी बन जाएंगे। स्कूल के अंदर इतने ज्यादा ज़ॉम्बी थे कि इन्हें स्कूल उड़ानी पड़ी, यानी कि नामरा को लगता है कि ये सारी गलती उसी के कारण हुई है। ओंजो उसे मना करती है और कहती है कि तुम हमारी बेस्ट फ्रेंड हो और तुम्हारे कारण कुछ भी नहीं हुआ है। नामरा को आज भी वही चीज याद है कि कैसे नामरा पहली बार अपनी लाइफ में बॉनफायर के आसपास बैठी थी और उसके पास उसकी रियल फ्रेंड्स बैठे थे। अगर ये लोग आगे बच भी जाते हैं या रेस्क्यू हो भी जाते हैं तो वो ये चीज जरूर करना चाहेगी। आगे जाके ये लोग जंगल में भटक जाते हैं और ये लोग गोल गोल घूम के एक ही जगह पे पहुंच रहे थे। तभी आगे जाके एथलीट को एक रिबन दिखाई देता है और मिजिन बोलने लगती है कि उस इंसान का भला हो जिसने यहाँ पर रिबन लगाए हैं। असल के अंदर ये और कोई नहीं बल्कि ओंजो के फादर थे। कुछ दूर आगे जाने के बाद ओंजो को अपने फादर की टॉर्च दिखाई देती है जिसपे उनका नाम था। ऑन्जो अपने फादर की टॉर्च लेके काफी ज्यादा रोने लगती है क्योंकि एक आखिरी निशानी बची थी उसके फादर की। यहाँ पे सर्च टीम मिस्टर ली के घर तक पहुंच जाती है, जहाँ पे अब तक मिस्टर ली की वाइफ और उनका बेटा बंधा हुआ था। सर्च टीम इन दोनों को देख के बताती है कि भूख के कारण ये लोग जल्द ही मरने वाले हैं, लेकिन इनका हेड बोलता है कि इन लोगों को हमारे साथ ले चलो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आखिर इस आदमी ने ऐसा क्यों कहा, ये तो हमें नेक्स्ट सीजन में पता चल पाएगा। कहीं ये इन ज़ॉम्बी का कोई गलत इस्तेमाल तो नहीं करेंगे या फिर इस वायरस का एंटीडोट बनाने की कोशिश करेंगे, इसका कोई अंदाजा नहीं है। ये सारे बच्चे अब शहर तक पहुंच चुके थे, जहाँ पे हर जगह ब्लास्ट होने के बाद सिर्फ और सिर्फ धुआं ही धुआं था। नामरा को ये जगह सेफ नहीं लग रही थी। सभी लोगों को तो ये जगह सेफ लग रही थी क्योंकि कहीं भी कांच नहीं टूटा था, नहीं खून खराबा था। लेकिन नामरा कहती है कि मुझे आवाज आ रही है, ज़ॉम्बीज का काउंट बढ़ता जा रहा है और वो सब यहीं आते जा रहे हैं, यानी कि ब्लास्ट करने के बावजूद भी ज़ॉम्बी खत्म नहीं हुए थे। देखते ही देखते ये लोग अपनी जान बचाते हैं, गलियों में भागने लगते हैं, लेकिन आखिरकार एक जगह जाके गिर जाते हैं क्योंकि टेसू के पैर में लगी हुई थी। टेसू आगे जाने से मना कर देता है क्योंकि उसे पता था कि वो पहले इंजर्ड है, उसके कारण बाकी लोग भी मारे जाएंगे। वो कहता है कि मैं इन ज़ॉम्बीज को रोक लूंगा, तुम भागो यहाँ से। लेकिन टेसू के साथ में अब सुयोग और बाकी एथलीट वगैरह भी रुक जाते हैं और ज़ॉम्बी से लड़ने के लिए हाथ में अलग अलग चीजें उठा लेते हैं। अब यहाँ पे पूरी ज़ॉम्बी टीम पहुंच चुकी थी जो कि इनके ऊपर अटैक करने लगती है। सभी अपनी पूरी हिम्मत के साथ में इन ज़ॉम्बीज से लड़ते जाते हैं और इन्हें मारते जाते हैं। सब एक दूसरे की हेल्प कर रहे थे और ज़ॉम्बीज को हटाते जा रहे थे। लेकिन आखिर के अंदर एथलीट के ऊपर एक ज़ॉम्बी कूदने ही वाला था कि तभी एथलीट का भाई उसके पास आ जाता है और अपनी बहन की जान बचाने के लिए खुद एक ज़ॉम्बी से इन्फेक्टेड हो जाता है। सभी लोग मिलकर उस ज़ॉम्बी को हटाते हैं, लेकिन काफी देर बाद जाके वो ज़ॉम्बी हटता है। तब तक एथलीट का भाई पूरी तरीके से इन्फेक्टेड हो चुका था। सारे लोग मिलके वापस से एक मेंबर खो चुके थे। एथलीट अपने भाई को अपनी आंखों के सामने नहीं मार सकती थी और ये लड़का ज़ॉम्बी बनने के बाद अपनी ही बहन के ऊपर अटैक करता है। कोई और मारता उससे पहले ही नामरा आती है और सीधी उसकी गर्दन तोड़ देती है। नामरा ने जो किया था वो सही किया था क्योंकि था तो वो एक ज़ॉम्बी, लेकिन बाकियों की नजर से वो सभी का एक बेस्ट फ्रेंड था और एथलीट का भाई था। अब फिर से सब इकट्ठे होकर आगे बढ़ने लगते हैं। नामरा सबसे पीछे थी। उसकी बॉडी के अंदर ये ज़ॉम्बी वायरस इतना ज्यादा इन्फेक्टेड और इतना ज्यादा एक्टिव हो चुका था कि वो खुद को रोक नहीं पा रही थी। वो अपने ही ग्रुप को खाने के लिए पागल हुई जा रही थी। वो अपनी ग्रुप को नहीं मारना चाहती थी, इसी कारण एक दीवार की तरफ चली जाती है और खुद ही के हाथ को काटने लगती है और सर फोड़ने लगती है जोर जोर से। वो समझ चुकी थी कि अब उसको अपने दोस्तों के पास नहीं रहना चाहिए था। सुयोग पीछे देखता है और उसे नामरा नहीं मिलती, इसी कारण वो उसे ढूंढने के लिए भागता है। पीछे पीछे ऑन्जो भी भागती है। काफी हॉरिबल सीन दिखाया जाता है जहाँ पे नामरा एक ज़ॉम्बी को पकड़ के उसे ही खा रही थी क्योंकि उसे बहुत ज्यादा भूख लगती है। यहाँ पे सुयोग और ऑन्जो उसे अपनी तरफ बुलाते हैं। नामरा चिल्लाती है और कहती है कि चले जाओ यहाँ से, तुम लोग मेरे साथ सेफ नहीं हो। आखिर में होता भी यही है, नामरा सीधा आती है और ऑन्जो के ऊपर अटैक कर देती है। सुयोग नामरा को नहीं मार सकता था, इसी कारण बस वो खड़े खड़े देख रहा था कि हो क्या रहा है। लेकिन आखिर में नामरा को होश आ जाता है और वो ऑन्जो को नहीं खाती। ऑन्जो भी रेडी थी कि अपनी फ्रेंड को वो अपनी बॉडी दे दे और कहती है कि तुम मुझे काट लेती, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। नामरा वहां से रोती हुई उठती है और वहां से अपने दोस्तों को छोड़ के अकेले ही चली जाती है। यहाँ से सुयोग और ऑन्जो को भी लगता है कि यहाँ रहना सेफ नहीं है। ये अपने दोस्तों के साथ में आगे बढ़ते जाते हैं और वहाँ पे नामरा भी अकेले ही चली जाती है।
इन सभी लोगों को एक रेल पटरी मिल चुकी थी, लेकिन इन लोगों के सामने खड़ी थी पूरी आर्मी टीम, जहाँ पे अपने आप को सरेंडर कर देते हैं। सारी सर्च टीम आके इन्हें चेक करती है और अब इन्हें रेस्क्यू कर लिया जाता है। अगला सीन सीधा क्वारंटाइन सेंटर का था, यानी कि आखिरकार बारह एपिसोड बाद ये लोग रेस्क्यू हो चुके थे। कई हफ्तों बाद में ना इन्होंने कुछ खाया था ना कुछ पिया था और ज़ॉम्बी से बस लड़ते हुए जा रहे थे। यहाँ पे ऑन्जो के फादर के साथ जो एक फायर फाइटर था वो ऑन्जो को देख लेता है और बताता है कि तुम्हारे फादर तुम्हें ढूंढने के लिए हाइसन स्कूल गए थे, लेकिन ऑन्जो की लटकी हुई शक्ल देख के वो समझ जाते हैं कि ऑन्जो के फादर भी नहीं बचे। यहाँ पे अब इन सभी को इंटेरोगेशन रूम में बिठा दिया जाता है और मिस्टर ली के बारे में पूछा जाता है, लेकिन कोई भी मेंबर इनके साथ एडजस्ट नहीं करता है क्योंकि यही वो आर्मी टीम थी जो कि इन्हें स्कूल की छत पे ऐसे ही छोड़ के चली गई थी ज़ॉम्बियों के बीच में। तो ये बच्चे कहाँ से इनके साथ में एडजस्ट करते, कोई भी मिस्टर ली के बारे में कुछ नहीं बताता और बस आर्मी को गुस्से में देख रहे थे। जिसके बाद सीन शिफ्ट हो जाता है टोटल तीन महीने बाद में। क्वारंटाइन सेंटर पे इतने सारे लोग थे जो कि बचे हुए थे, यहाँ पे कोई भी ज़ॉम्बी नहीं था। सभी अपने लोग जो कि छूट चुके थे उन्हें याद करके उनके नाम की चिट बांध चुके थे। माहौल अब धीरे धीरे करके ठीक होता जा रहा था। दूसरे सिटीज में ज़ॉम्बी नहीं थे और हाइसन सिटी का मार्शल लॉ भी हटाया जाने वाला था। यहाँ लोग खुली धूप के अंदर बाहर निकल चुके थे, सर्दी का मौसम आ चुका था। जो फ्रेंड्स थे वो एक एक करके एक दूसरे से अलग हो चुके थे। हम ऑन्जो को देखते हैं जो कि रात के अंधेरे में एक दीवार को पार करती हुई दूसरी तरफ चली जाती है। ये काफी सस्पेंस वाला सीन था जहाँ पे हम ऑन्जो को देखते हैं। उसने एक पेड़ पे अपने जितने भी क्लोजेस्ट वन थे जो उसके सामने ही ज़ॉम्बी बन चुके थे उनके नाम की चिट बांध रखी थी। वो उन सभी को याद करती है और उनके आगे खाने का बहुत सारा सामान रखती है। यहाँ पे ऑन्जो सिर्फ सान को नहीं बल्कि हर एक मेंबर को याद करती है और उन सब में से ज्यादा वो सान को याद कर रही थी। जाने से पहले ऑन्जो को एक अलग ही चीज दिखाई देती है, उसे आग जलती हुई दिखाई देती है, वो भी उसी की स्कूल की छत के ऊपर। ऑन्जो को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर ये क्या चीज है। क्वारंटाइन सेंटर में हमें मिशन दिखाई देती है जो कि अपने आसपास कार्डबोर्ड लगा के घूम रही थी कि उसे बस कॉलेज के अंदर एडमिशन मिल जाए। ऑन्जो यहाँ पे हर कैंप के अंदर सुयोग को ढूंढती है। सुयोग और ऑन्जो को भी मिले हुए काफी महीने हो गए थे। सुयोग ऑन्जो को कहता है कि तुम कहाँ चली गई थी, तुम कहाँ रहती हो, तुम मुझे मिलती तक नहीं थी। ऑन्जो कहती है कि मैं बस खुद को संभाल रही थी, लेकिन मुझे तुम्हें बहुत इंपॉर्टेंट बात बतानी है। मैं यहाँ से बाहर गई थी लेकिन वहाँ मुझे स्कूल की छत पे आग जलती हुई दिखाई दी। हो सकता है कि ये मेरा वहम हो, लेकिन मैं इतनी भी पागल नहीं हूँ कि मुझे अपनी स्कूल की छत नहीं दिखाई दे। मैं आज रात को वहाँ जा रही हूँ, लेकिन ये बात तुम किसी से भी मत कहना। यहाँ पे सुयोग ऑन्जो को सपोर्ट करता है लेकिन उसकी बात नहीं मानता, क्योंकि ऑन्जो जब रात में आती है तो यहाँ पे अकेला सुयोग नहीं था बल्कि पूरी की पूरी टीम थी जो कि रेस्क्यू हो चुकी थी। सब एक दूसरे को कहते हैं कि हम तुम्हें ऑन्जो अकेला नहीं जाने देंगे, अकेले रहकर भी क्या जिंदगी है, हमारा फैमिली मेंबर तो कोई बचा नहीं है, तो इससे अच्छा होगा कि हम उसी स्कूल में जाके देखें कि हमारा कौन सा मेंबर जिंदा है। सभी लोग पहले तो उस ट्री के नीचे जाते हैं जहाँ पे उन सारे दोस्तों की याद में सारी चिट्स लगी हुई थी। सभी अपने पास में रखा हुआ खाने का पैकेट इस पेड़ के नीचे रख देते हैं। टेसू के पास में वो खाली रैपर चॉकलेट बार का था जो कि सान को बास्केटबॉल कोर्ट में मिला था। वो उसे ऐसे ही नहीं फेंक सकता था, इसी कारण वो उसे यादगिरी के तौर पर नीचे रख देता है। एथलीट को अब सामने स्कूल पे जलती हुई आग दिखाई देती है। आप सबने बिलीव कर लिया था कि ये चीज सच है, यानी ऑन्जो सच बोल रही थी। सभी लोग पहले कंस्ट्रक्शन वाली बिल्डिंग में पहुंचते हैं क्योंकि वो पास में थी। यहाँ पे उन्हें सब कुछ जला हुआ मिलता है, कोई भी चीज सही सलामत नहीं थी। और उसके बाद ये लोग स्कूल की तरफ जाने लगते हैं। स्कूल पूरी तरीके से तबाह हो चुका था, हर एक कमरा जल चुका था, कुछ कुछ तो ज़ॉम्बी की जली हुई बॉडीज भी यहाँ पे पड़ी थी। वही सारा मंजर इनकी आंखों के सामने आने लगता है कि कैसे इन्होंने यहाँ पे एक एक दिन काटा था भागते हुए। ये लोग जब टेरेस पे पहुंचते हैं तो डरे हुए भी थे कि इन्हें कौन मिलेगा, और आखिरकार इन्हें यहाँ पे जलती हुई लकड़ियां मिलती है जो कि बिल्कुल फ्रेश आग जलाई हुई थी, यानी कि ये आग कोई पुरानी नहीं थी। सब अपना अपना ओपिनियन देने लगते हैं कि कोई रेस्क्यू टीम आई होगी या फिर कोई यहाँ पे नई स्कूल बनाना चाह रहा होगा या फिर यहाँ पे कोई व्लॉगर आया होगा। लेकिन ऑन्जो का कहना था कि ये बॉनफायर नामरा नहीं किया होगा। जाने से पहले उसका मन यही था कि वो बस बॉनफायर के आसपास अपने दोस्तों के पास बैठे, कोई भी ये बात नहीं मानता कि नामरा जिंदा होगी। तभी नामरा पीछे खड़ी थी। सभी लोग डर जाते हैं और एकदम शॉक हो जाते कि आखिर नामरा जिंदा कैसे बची, और जिंदा बची भी है तो वो इतनी ठीक हालत में कैसे है। नामरा कहती है कि आखिर तुम लोग मुझे ढूंढते हुए आ ही गए, मुझे बहुत खुशी हुई तुम लोगों से मिलके, तुम लोग आखिर कैसे हो। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो नामरा से क्या बात करे। ऑन्जो कहती है कि तुम हमारे साथ वापस चलो, तुम ठीक हो, तुम ज़ॉम्बी नहीं हो बल्कि तुम इंसान हो। नामरा कहती है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती, मैं यहाँ पे बहुत खुश हूँ, मेरे जैसे यहाँ पे और भी बहुत लोग हैं। ये लाइन कहते ही तो गाइज यहाँ पे बहुत बड़ा प्लॉट रिवील हो जाता है, यानी कि नामरा के साथ में और लोग भी हैं और ये फर्स्ट सीजन नहीं बल्कि सेकंड सीजन तक भी स्टोरी जाएगी। ऑन्जो नामरा को अपने साथ चलने के लिए कहती है, लेकिन नामरा कहती है कि देखो वो सब लोग आ रहे हैं, किसी को भी कोई आवाज नहीं आती है। लेकिन नामरा के पास पहले से ही स्पेशल पावर थी सुनने की ही, और वो साइड में देखती हुई आगे बढ़ती है और सीधा स्कूल के इतने बड़े टेरेस से जंप लगा देती है। सभी शौक से देखते ही रहते हैं कि पहली बात तो इसने जंप लगा दी और नीचे भी इन्हें कुछ ना कुछ दिखाई देता है। और इसी के साथ guys all of us are dead का लास्ट एपिसोड इसी सस्पेंस के साथ खत्म हो जाता है। तो जैसा कि नामरा ने कहा था कि उसके साथ और भी लोग यहाँ पे रह रहे हैं, तो क्या वो सारे लोग ज़ॉम्बी बने हुए हैं या फिर वो इंसान की तरह रह रहे हैं अपनी वायरस को कंट्रोल करते हुए? क्या सान बचा हुआ होगा या फिर वो जल गया होगा? क्या गुएनाम जो कि अब तक का सबसे खराब ज़ॉम्बी था वो भी बच गया होगा या फिर मर गया होगा? इन सारे सवालों के जवाब और इतने बड़े सस्पेंस के साथ डायरेक्टर ने ये फर्स्ट सीजन यहीं पे खत्म कर दिया है और इतने सारे सवालों के जवाब तो इन्हें देने ही पड़ेंगे, इसलिए सेकंड सीजन जरूर रिलीज होगा। जब ये सीजन सितंबर के अंदर आएगा तो गाइस जितना जल्दी हो सकेगा मैं आप सभी लोगों के लिए ये सीजन एक्सप्लेन करूंगी। जाने से पहले बस यही पूछना चाहूंगी कि आप सभी लोगों को ये एपिसोड कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा, और अगली सीरीज हम लोग कौन सी एक्सप्लेन करें उसका आंसर भी आपको comment सेक्शन में लिखना है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली सीरीज में, तब तक के लिए टाटा।